हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? हेल्दी हो, फिट हो? Very good. कोविड नाइन्टीन में आ, आप जो है सभी अपना पूरा ख्याल रख रहे हो, ठीक है? तो बिल्कुल अपना ख्याल रखना और मेरे साथ लेक्चर करके पढ़ाई भी करना है आपको, ठीक है? और हमें May21 या नवंबर 21 आपका जो भी अटेम्प्ट होगा वो अच्छे से पास होके, क्लियर होके पहली अटेम्प्ट में हमें सीए भी बन जाना है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, तो दोस्तों आ, ये हमारा CA final regular in depth course का पहला सेशन है। आ, ये सेशन जो है हम Custom से स्टार्ट करेंगे, आगे आगे मैं आपको बताऊंगा। ये एक छोटा सा वीडियो मैं पहले रिकॉर्ड करके अटैच कर रहा हूँ और बाद में मैंने लाइव स्ट्रीम ली है यूट्यूब पे, वो कंटिन्यू करूँगा। सो दोस्तों आ, ये जो लेक्चर है रिगार्डिंग टू इनडायरेक्ट टैक्सेशन, तो इनडायरेक्ट टैक्सेशन के बारे में आपको पता है? अच्छा चलो मेरे बारे में पता है, मेरे बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। Myself CA Vishal Bhattad, faculty of indirect taxes, Pune, from V Smart Academy. V Smart Academy का नाम तो आपने सुना ही होगा। सो, दोस्तों आ, मैं इनडायरेक्ट टैक्सेशन ये सब्जेक्ट पुणे में पढ़ा रहा हूँ और लास्ट 15 इयर्स से, यानी 2005 से, ऐसा कहो 2004 एंडिंग से और 2005 से अभी तक लगभग 15-16 इयर्स हो चुके हैं मैंने यही सब्जेक्ट पढ़ाया है। मेरी प्रैक्टिस कहो तो यही सब्जेक्ट में हुई है। आ, दूसरी बात, ऐसा समझो कि अभी भी यही सब्जेक्ट में पढ़ाता हूँ, प्रैक्टिस करता हूँ। एक तरह से मैं कहना चाहता हूँ मेरा लंच ब्रेकफास्ट सभी कुछ ये सब्जेक्ट में है, ठीक है, इनडायरेक्ट टैक्सेशन। यहाँ पूना, नागपुर, बहुत सी जगह लाइव क्लासेस लिए मैंने, दिल्ली, पूना, नागपुर, हैदराबाद, और ये सभी लाइव क्लासेस, वर्चुअल क्लासेस और सब मिला के लास्ट 15 इयर्स में मैंने मोर देन 1 लाख स्टूडेंट्स पढ़ाए हैं यहाँ पे, in revision classes, fast track classes, virtual classes and then live classes. So student की मैं गिनती नहीं रखता हूँ, जो भी है जस्ट आपको एक जनरल जानकारी दे रहा हूँ। और वी स्मार्ट एकेडमी से बहुत सारे रैंकर्स भी आए हमारे, जिन्होंने IDT का कोर्स यहाँ से लिया है। वैसे दोस्तों मैं जहाँ तक रैंकर्स का क्रेडिट नहीं लेता हूँ, क्योंकि मैं ये स्ट्रांगली मानता हूँ कि आप की ही पढ़ाई आपको आगे बढ़ा सकती है। हम तो क्या है, हम तो सिर्फ आपको डायरेक्शन देते हैं कैसा पढ़ना है और सब्जेक्ट को इजी करके देते हैं। सबसे बेस्ट टीचर आप खुद के खुद ही हो, यानी आप अगर अपने आप को आईने में देख लो तो आप ही अपने सबसे बेस्ट टीचर हो। हाँ, थोड़ा बहुत डायरेक्शंस आपको कि कैसे पढ़ना चाहिए, सब्जेक्ट को इजी हम कैसे करके दे, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है दोस्तों। ठीक है, तो मैं तो ये चाहूँगा कि इनडायरेक्ट टैक्सेशन आपका बहुत अच्छा सब्जेक्ट हो और आपकी छोटी सी इन्वेस्टमेंट आपको बहुत बड़ा रिटर्न दे। और बिल्कुल जीएसटी में आप जो फीस दे रहे हो और ये सब्जेक्ट को समझ रहे हो, Custom में तो ठीक है कम हमारा काम होता है, लेकिन जीएसटी में आप जो फीस दे रहे हो तो ये आपकी छोटी सी इन्वेस्टमेंट है और ये छोटी सी इन्वेस्टमेंट का रिटर्न आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो आपने की छोटी सी इन्वेस्टमेंट है, रिटर्न बहुत है, तो डरिएगा मत। डेफिनेटली बेटा, इतने साल का एक्सपीरियंस है और बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे से पढ़े हैं और आपने सीनियर से गाइडेंस लिया होगा। तो यस, पिछले 15-16 साल में हमने बहुत लाइव क्लासेस में हमने बहुत एंजॉय किया। और मैं मेरे बारे में एक बात बता दूं तो मैंने पंद्रह यानी कोविड नाइन्टीन के पहले, यानी पंद्रह मार्च 2020 के पहले मैंने जब भी पढ़ा है लाइव क्लासेस में पढ़ा, कभी स्टूडियो रिकॉर्डिंग मैंने रेगुलर क्लास के लिए नहीं की थी। और यस, लाइव क्लासेस में मेरा नेचर ऐसा है कि आपके जो रिएक्शन है और आपका जो फेस होता है वो मैं रीड करता हूँ और उसके बेस पे मेरा एक्सप्लेनेशन होता है, मेरी एनर्जी उसके बेस पे होती है। लेकिन बेटा अभी कोविड नाइन्टीन चालू है तो स्टूडियो रिकॉर्डिंग के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो मैंने लास्ट जो मई बैच था वो मई मई बैच ब्लेंडेड रिकॉर्डिंग में दिया, क्योंकि लाइव बैच हो नहीं पाया तो हमने स्टूडियो रिकॉर्डिंग दिया। लेकिन ये जो बैच है मैं आपके लिए जो है पूरा रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पहले तीन लेक्चर्स मेरे यूट्यूब पे आएंगे, मैंने आपको कहा, और बाकी मैं स्टूडियो रिकॉर्डिंग करूँगा और स्टूडियो रिकॉर्डिंग में मैं यहाँ रिकॉर्ड करके अपलोड करूँगा। और स्टूडियो रिकॉर्डिंग मेरे लिए बड़ा चैलेंजिंग है क्योंकि स्टूडेंट सामने नहीं है। चलो आप लाइव स्ट्रीम में आओगे तो लाइव स्ट्रीम में मैं आपके साथ बातचीत तो करूँगा, अभी बहुत से स्टूडेंट ज्वाइन हो रहे हैं तो लाइव स्ट्रीम में मैं आपसे बातचीत तो करूँगा, थोड़ा लाइव फीलिंग भी आएगा। लेकिन बेटा हो सकता है छोटी बहुत बड़ी गलती हो जाए बोलते बोलते, क्योंकि स्टूडेंट नहीं है और हमें पूरा एक्सप्लेनेशन देता है, सामने कैमरा है, और मेरे लिए ये पिछले तीन चार महीने से नया एक्सपीरियंस है, तो आज छोटी बड़ी गलती हो तो बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी बातें होगी, तो आप भी इसको इग्नोर कर दीजिएगा कि होती रहती है। सो, दोस्तों <clears throat> जहाँ तक मैं अपनी जर्नी बताऊँ तो मैंने यहाँ पे लॉ सब्जेक्ट में बहुत अच्छा स्कोर रखा, अबो 75 मार्क्स मेरे को, यानी अबो 80 मार्क्स मेरे को IDT में थे, 81 मार्क्स थे मेरे को लॉ, लॉ में 74 मार्क्स थे, इन, इनकम टैक्स में डीटी में मेरे को 78 मार्क्स थे। तो लॉ सब्जेक्ट मेरा बहुत अच्छा है, लॉ मज़ा भी आता है, एक एक वर्ड को इंटरप्रिट करना, तोड़ना फोड़ना बहुत मज़ा है, मज़ा आता है बेटा। तो आपको वही सिखाऊँगा मैं यहाँ पे कि किस तरह से लॉ को इंटरप्रिट किया जाता है, किस तरह से इसको देखा जाता है। तो डेफिनेटली उसका हम डिस्कशन यहाँ पे करेंगे दोस्तों। तो इनडायरेक्ट टैक्सेस में एक आपने सीए इंटर लेवल पे किया है इनडायरेक्ट टैक्सेशन, यस और नो? सीए इंटर लेवल पे या आईपीसी लेवल पे आपने किसी स्टूडेंट ने यहाँ पे मैं देख रहा हूँ किसी ने एक्साइज किया, वैट किया या सर्विस टैक्स किया है, आ, और किसी ने जीएसटी भी किया है। तो बेटा आप जो किया वो सब भूल जाना, यहाँ जो है मैं जिस तरह से पढ़ाऊँगा ओके वो आपको याद रखना है और बिल्कुल आपको पहले कुछ भी पढ़ के नहीं आना है। मेरे पढ़ाने के बाद आपको जो पढ़ना है पढ़ लेना। मैं अपने नोट्स के बारे में, अपने अमेंडमेंट्स के बारे में, क्योंकि यहाँ बहुत से स्टूडेंट मुझे May21 के लिए या नवंबर 21 के लिए दोनों के लिए देख रहे हैं, तो उनको अमेंडमेंट्स कैसे रहेगी, नंबर ऑफ लेक्चर्स कितना कैसे रहेगा, मार्क्स एलोकेशन कैसे रहेगा, ये सब आपको मैं डिटेल में बताऊंगा। जैसे इनडायरेक्ट टैक्सेस में तीन सब्जेक्ट है, जीएसटी, कस्टम्स एंड यहाँ पे एफटीपी। जीएसटी 75 मार्क्स के लिए होता है, कस्टम्स 20 मार्क्स के लिए होता है और यहाँ पे फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 5 मार्क्स के लिए होती है। तो ये तीन मेजर सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट है जिसमें से मेजर सब्जेक्ट हमारा जीएसटी है जो 75 मार्क्स का होता है दोस्तों। तो आ, चलिए हम हमारा डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आ, थोड़ी बात, थोड़ी बात मेरे बारे में बताना हो गया, आपके बारे में बताना हो गया। हाँ, अगर किसी को मेरा लेक्चर स्लो लगता है, और मैं थोड़ा स्लो पढ़ाता भी हूँ क्योंकि हर स्टूडेंट का अलग-अलग नेचर होता है बेटा, किसी को स्पीड में समझ में नहीं आता है, किसी को बहुत स्लो में चाहिए, जिसकी पढ़ाने अपने पढ़ने की तरीका अलग-अलग होता है। तो मेरा स्पीड बनाने का, स्पीड बढ़ाने का ऑप्शन आपके पास ऑलवेज है। आप 0.15 की स्पीड में कंफर्टेबली देख सकते हो। मैं खुद कह रहा हूँ, मैं स्लो, स्लो फास्ट पढ़ाने से अच्छा जो मेरी नॉर्मल स्पीड है वो नॉर्मल स्पीड किसी को स्लो लगती है, मेरी नॉर्मल स्पीड है तो वो नॉर्मल स्पीड में पढ़ा होगा, लेकिन किसी को स्लो लगता है तो वो 1.25 के स्पीड में वो देख सकता है, ऑलवेज उसके पास ऑप्शन है। और जिसका अटेम्प्ट नवंबर 21 है बेटा, वो भी स्टूडेंट्स ये लेक्चर्स देख सकते हैं, बाय कर सकते हैं, डरने की कोई बात नहीं है। ओके, अमेंडमेंट्स आपको बाद में मिल जाएगी और आगे मैंने थोड़ा अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया है दोस्तों। आई होप, uh, ये कोविड नाइन्टीन जो है वो जल्द से जल्द निकल जाए, अच्छे दिन जल्द से जल्द आए और हम भी हमारे पढ़ाई को लगे और ये टेंशन जल्द से जल्द निकल जाए। सो, दोस्तों <clears throat> चलिए बिना आपका टाइम मैं ज़्यादा लिए हमारा सेशन हम स्टार्ट करते हैं।
यस, मुझ पे कॉन्फिडेंस रखना बेटा, बहुत अच्छा हम डिस्कशन करेंगे आज। ओके, मोर देन 1 लाख स्टूडेंट्स ने ओके यहाँ पे कॉन्फिडेंस रखा है और बहुत से स्टूडेंट्स को बेनिफिट मिला है। बहुत से स्टूडेंट में इनडायरेक्ट टैक्सेस में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर की है, आपने सीनियर से देखा होगा। इसलिए फर्स्ट सेशन क्या है, थोड़ा मैं भी यहाँ पे थोड़ा बहुत लिटिल बिट ओके यहाँ पे टेंशन में रहता हूँ, सीरियस रहता हूँ और उसके सामने कैमरा है। धीरे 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 मैं भी आपके साथ फ्री होते जाऊँगा, रूबरू होते जाऊँगा और हमारा डिस्कशन चलते जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप जो भी डिसीजन लेना, 2-3 लेक्चर्स के बाद ही, देखने के बाद ही आपने डिसीजन लेना, रियली आप एंजॉय करोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा discussion on indirect taxation. Indirect taxes. So दोस्तों, आ, वैसे आपने आईपीसी लेवल में इनडायरेक्ट टैक्सेस पढ़ा है और इंटर में अगर आप आए होगे तो आपने शायद हो सकता है कि जीएसटी भी पढ़ा हो 2017 में। तो मैं आपसे आंसर चाहूँगा, जो भी स्टूडेंट्स कनेक्टेड है, तो आ, आपने क्या पढ़ा है, एक्साइज, वैट, कस्टम्स या फिर क्या जीएसटी पढ़ा हुआ है? फटाफट आंसर दीजिए, मैं आपका वेट कर रहा हूँ आंसर का। अब आपने जब भी सीए इंटर में या आईपीसी में एक्साइज पढ़ा होगा, वैट पढ़ा होगा, या फिर आपने थोड़ा बहुत Custom पढ़ा होगा, या हाँ वैट एंड एक्साइज या कस्टम्स, ओके संदीप, श्रेया, तो आपने ये सब कंसेप्ट पढ़े होंगे, लेकिन जीएसटी आपके लिए बिल्कुल नया है। ऑफिस में आपने थोड़ा बहुत प्रैक्टिस किया हुआ है, ठीक है, लेकिन ठीक है, ऑफिस में आपने G S T R 1 या G S T R three B या G S T R 9, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं पढ़ा हुआ है। अगर थोड़ा बहुत आपने प्रैक्टिस भी किया होगा और जितना बॉस बताते हैं जीएसटी से रिलेटेड उतना कंसेप्ट आपने पढ़ा होगा। तो चलो कोई बात नहीं बेटा, जिसने जीएसटी पढ़ा है सीए इंटर लेवल पे या आईपीसी लेवल पे, तो मैं कहना चाहूँगा कि 2 साल में तो बहुत सारी अमेंडमेंट्स हो गई होगी। और यहाँ पे जिसने एक्साइज पढ़ा है, वैट पढ़ा है या कस्टम्स, वो जो और सीएसटी, ऐसे छोटे छोटे टॉपिक्स थे सीए इंटर लेवल पे या आईपीसी लेवल पे, तो बेटा वो तो पूरा ही चेंज हो गया है और जीएसटी एक नया लॉ है और डेफिनेटली जीएसटी में आप बहुत एंजॉय करोगे। जीएसटी के साथ साथ इनडायरेक्ट टैक्सेस में एट CA Final लेवल हमें Custom भी पढ़ना है और कस्टम्स यहाँ पे डिटेल में पढ़ना है। तो मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि यहाँ कितने टॉपिक CA Final लेवल पे हमें इनडायरेक्ट टैक्सेस के पढ़ने हैं। तो यहाँ जितने भी स्टूडेंट्स मेरे से कनेक्टेड है, बताइए May21 किसका अटेम्प्ट है, फटाफट बताइए कितने May21 सभी स्टूडेंट्स का मैं इन्वॉल्वमेंट चाहूँगा यहाँ, सो दैट लेक्चर थोड़ा इंटरेक्टिव, क्योंकि मैं जानबूझकर यूट्यूब लाइव पे आया हूँ और ये फ्रेश रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। बाद में तो ठीक है स्टूडियो में रिकॉर्ड करके आपको दूंगा ही, लेकिन यहाँ मैं चाहता हूँ कि पहले जो 3 लेक्चर्स है मैं आपके साथ डिस्कशन करके यहाँ रिकॉर्ड करूँ, सो दैट लेक्चर इंटरेक्टिव हो और यहाँ जो है आ, मज़ा भी आए डिस्कशन करते वक्त।
चलो, बहुत सारे स्टूडेंट्स जुड़े हैं और उन्होंने कहा है कि उनका May21 अटेम्प्ट है, एज वेल एज, uh, कोई स्टूडेंट है जो नवंबर 21 का है? अच्छा, संदीप, राजशेखर, चलो नवंबर tw-, uh, 21 का अटेम्प्ट है, कुछ स्टूडेंट्स का है, वे-, विराल, तो आपका नवंबर 21 है। चलो कोई बात नहीं, मैं May21 और नवंबर 21, अ, दोनों के लिए थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि हमारा, अ, डिस-, सिलेबस कंटेंट और हमारा स-, सभी डिस्कशन किस तरह से रहेगा। जैसे बेटा इनडायरेक्ट टैक्सेस, इनडायरेक्ट टैक्सेस में यहाँ पे मैं बात करूँ तो, अ, यस, कितने एक्ट्स होते हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। उसके बाद में, अ, मार्क्स अलोकेशन कैसे होता है इसके बारे में हम बात करेंगे, कितने टोटल एक्ट हो गए, मार्क्स अलोकेशन कैसे होगा, जैसे वेटेज ऑफ मार्क्स को कैसे होगा, आपको नोट्स कैसे अवेलेबल होगी। ये फर्स्ट लेक्चर में मैं पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ, यानी बाद में कोई आपके क्वेश्चंस ना हो और व्हाट्सएप के कमेंट्स में अननेसेसरी क्वेश्चंस आप नहीं पूछोगे, ठीक है। तो और ये भी क-, यूट्यूब के कमेंट में भी बेटा जो सब्जेक्ट से रिलेटेड है वही क्वेश्चन पूछो। आ, उसके बाद में नोट्स, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि आपको अमेंडमेंट्स कैसे अवेलेबल होगी और ये हमारे लेक्चर में अमेंडमेंट्स कैसे कवर होगी, कंप्लीटली अमेंडमेंट है क्या। डीटी और IDT में मोस्टली आपका ये कंसर्न होता है और स्पेशली अबाउट द अमेंडमेंट्स। और नेक्स्ट बेटा यहाँ पे ये जो है मार्क्स हो गया, नोट्स हो गया, अ-, अमेंडमेंट्स हो गया और कुछ बातें जहाँ तक, अ, सब्जेक्ट से रिलेटेड जो है, अ, अगर डिस्कशन में कुछ मुझे याद आया तो वो भी आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं एक्ट। बेटा जीएसटी में, सॉरी इनडायरेक्ट टैक्सेस में पहला एक्ट जो है वो यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज एक्ट 2017। ओके, गुड्स एंड सर्विसेज एक्ट 2017। तो ये गुड्स एंड सर्विसेज एक्ट 2017 हमें पढ़ना है। अब आपको ये बता दूं, चलो फटाफट बताइए, मैं आपका, अ, आंसर चाहूँगा। आपको पता है कितने जीएसटी लॉ है इंडिया में? आप कमेंट देते जाइएगा, मैं देखते जाऊंगा कितने जीएसटी लॉ है इंडिया में, आपको कुछ पता है? यस यस बेटा, अगर हम देखें जीएसटी लॉ में तो पहला जो है यहाँ पे, यस आयुष करेक्ट, ओके। तो हम पहली बात करें तो सीजीएसटी, सीजीएसटी एक्ट 2017, उसके बाद में सेकंड एसजीएसटी, एसजीएसटी एक्ट 2017, और थर्ड आईजीएसटी एक्ट, आईजीएसटी एक्ट 2017। एंड फोर्थ बेटा ओके जीएसटी कंपेंसेशन, CGST, SGST, IGST। SGST के साथ साथ यूटीजीएसटी भी चलता है, यूजीएसटी, यूटीजीएसटी एक्ट 2017। तो एसजीएसटी और यूटीजीएसटी जो है मैं साथ साथ में लूंगा। उसके बाद में आईजीएसटी एक्ट 2017 और GST compen GST compensation to state, compensation to state cess act 2017। ठीक है, तो बेटा टोटल वैसे कहा जाए तो टोटल पांच है। अगर यूटीजीएसटी को हम कवर करें तो यूटीजीएसटी भी एक सेपरेट एक्ट है फॉर यूनियन टेरिटरी, तो वैसे देखा जाए तो टोटल पांच है, पर मेजरली हम इसमें सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी और GST compensation cess okay to state act, इतने एक्ट जीएसटी में कवर होते हैं। लेकिन मैं आपको कह दूं हमारे सिलेबस में यहाँ पे हमें जो दो ही एक्ट डिटेल में पढ़ना है और वो है सीजीएसटी एक्ट और आईजीएसटी एक्ट। ये दो ही एक्ट CA Final लेवल पे हमें डिटेल में पढ़ना है। सीए में अगर आप CA Final लेवल पे हो या सीएस प्रोफेशनल लेवल पे हो तो उन्होंने कुछ पाँच छः पाँच छः पेजेस के एसजीएसटी एक्ट और यहाँ पे जीएसटी कंपेंसेशन सेस एक्ट इसके बारे में जस्ट जानकारी दी है। पर आपको फ्रैंकली बताओ तो अगर आप सीजीएसटी एक्ट अच्छे से पढ़ लो तो आप सीजीएसटी और आईजीएसटी, तो आप ये दोनों एक्ट एग्जैक्टली सेम है, ओनली एक सेंट्रल लेवल पे और एक स्टेट और यूनियन टेरिटरी लेवल पे है। तो अगर सीजीएसटी लॉ आप अच्छे से समझ लो तो बाकी सब एक्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आते हैं। पर CA Final लेवल पे बेटा यहाँ पे दो ही एक्ट है, सीजीएसटी और आईजीएसटी, हमको ये सिलेबस में पढ़ना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में नेक्स्ट जो है बेटा सेकंड, अगर हम सेकंड की बात करें तो कस्टम्स एक्ट, यहाँ पे कस्टम्स एक्ट 1962, ठीक है। तो यहाँ सॉरी बेटा, कस्टम्स एक्ट एक्ट 1962, तो ये कस्टम्स एक्ट 1962 ये रिलेटेड टू इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, यानी अगर आप गुड्स इंपोर्ट करते हो या आप गुड्स एक्सपोर्ट करते हो तो उससे रिलेटेड Custom ड्यूटी लगती है और वो हमें पढ़ना है कस्टम्स एक्ट में। नाउ नेक्स्ट थर्ड बेटा यहाँ पे जो Custom एक्ट का ही पार्ट है जिसको हम कहते हैं foreign trade policy, FTP, foreign trade policy. So custom act 1962 ये हमें पढ़ना है। सेकंड फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, तो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जैसे अब जस्ट बहुत सी बार गुड्स जब इंपोर्ट होते हैं या एक्सपोर्ट होते हैं तो गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है रिलेटेड टू इंपोर्ट एक्सपोर्ट, तो वो उसकी detail information foreign trade policy में दी गई है। लेकिन आपको ये कह दूं कि CA Final लेवल पे हमको जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी रखी गई है बेटा, तो ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी बहुत लिमिटेड एक्सटेंट पे रखी गई है, यानी मुश्किल से 40-50 पेज जो है कि वो हमारे सिलेबस में दिया है। वैसे डिटेल में तो बहुत बहुत बड़ी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है, अराउंड 1000 पेजेस जो है ओनली फॉरेन ट्रेड पॉलिसी पे है। लेकिन बेटा मैं आपको कह दूँ तो हमें इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, हमको 40-50 पेज जस्ट ऊपर ऊपर की इंफॉर्मेशन जो हमारे सिलेबस में रखी है कि मोस्टली फॉरेन स्कीम्स क्या होती है, एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम क्या होती है, कौन से गुड्स विदाउट रिस्ट्रिक्शंस अलाउड है एक्सेट्रा। तो थर्ड जो हमें पढ़ना है वो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो हमारे Custom एक्ट का ही पार्ट है। आई रिपीट, जो हमारे Custom एक्ट का ही पार्ट है। तो बेटा यहाँ पे जीएसटी जो है हमारा मेन पोर्शन रहेगा, ध्यान से सुनिएगा, जीएसटी जो है मेन पोर्शन रहेगा, हमारा मेजर एक्ट रहेगा जो हमें इनडायरेक्ट टैक्सेस में CA Final लेवल पे पढ़ना है। उसके बाद में अगर हम बात करें बेटा तो कस्टम्स, हम कस्टम्स की यहाँ पे आ, कस्टम्स एक्ट 1962 यहाँ हमें CA Final लेवल पे ये जो आपने इंटर में पढ़ा था, इंटर से ज़्यादा सिलेबस रखा हुआ है, तो थोड़ा डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। कुछ सिलेबस पिछले साल आ, हमारे आईसीएआई ने एक्सक्लूड किया, उसके बारे में तो हम बात करेंगे हाँ, लेकिन हमें ये जो कस्टम्स एक्ट 1962 है, ओके, यहाँ बेटा डिटेल में पढ़ना है, वो इंटर लेवल पे जितना पढ़ा वो अब भूल जाओ। और आपको किस बात का अब याद होगा, अब दो साल ढाई साल बाद आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस था इतना ही याद होगा, इससे ज़्यादा तो आपको और कुछ याद नहीं होगा। तो कस्टम्स एक्ट 1962 जो है अब हमें डिटेल में पढ़ना है। नेक्स्ट बेटा फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, तो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी कुछ समरी हमें सिलेबस में रखी है 40-50 पेजेस की, तो हमें यहाँ पे ये समरी पढ़ना है। तो चलो ये तीन एक्ट है, GST, customs and foreign trade policy. और जीएसटी में दो मेजर एक्ट जो हमें डिटेल में पढ़ना है वो सीजीएसटी और आईजीएसटी। सेकंड अगर हम बात करें वेटेज ऑफ मार्क्स की एट CA Final लेवल के, तो मार्क्स एलोकेशन कैसा दिया हुआ है, ध्यान से सुनना। तो यहाँ बेटा मार्क्स एलोकेशन इस तरह से है कि जीएसटी को उन्होंने यहाँ 70 मार्क्स रखे, जीएसटी को 70 मार्क्स रखे। अगर आपके पास नोटबुक होगी और आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो, ठीक है। तो जीएसटी को यहाँ पे उन्होंने 70 मार्क्स रखे हैं, कस्टम्स को यहाँ उन्होंने 20 मार्क्स रखे हैं, 20 मार्क्स रखे हैं, और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को यहाँ पे बेटा 5 मार्क्स रखे हैं। टोटल अगर देखा जाए तो यहाँ 100 मार्क्स का सिलेबस उन्होंने कवर किया है, ठीक है। बेटा क्लियर आ रहा है आवाज, ऑडिबल है? कुछ मैसेज आ रहे हैं कि मैं क्लियरली ऑडिबल नहीं हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पे टोटल बेटा 100 मार्क्स का सिलेबस ये तीन एक्ट रखा गया है। एक बार फिर से बता दूं, जीएसटी 70 मार्क्स का है, कस्टम्स यहाँ 20 मार्क्स का है और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो है वो 5 मार्क्स के लिए यहाँ पे है बेटा। तो टोटल 100 मार्क्स का सिलेबस इस तरह से आपको रखा गया है। नो डाउट जीएसटी तो मेजर है और आपको जीएसटी बेटा हम ओके जीएसटी ऐसा पढ़ेंगे कि आप रियली एंजॉय करोगे और आप अपने बॉस को भी बताओगे कि सर ये ऐसा है। ओके, मैं एश्योर करता हूँ कि जीएसटी हम बहुत डीप में जाएंगे। Custom 20 मार्क्स के लिए नो डाउट सिलेबस ज़्यादा है, पर 20 मार्क्स के लिए पिछले साल इंस्टीट्यूट ने जो है कुछ टॉपिक एक्सक्लूड करे हैं, तो जितने टॉपिक्स हमारे सिलेबस में उसमें हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। और नेक्स्ट हम बेटा फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, तो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 5 मार्क्स का जो समरी डिस्कशन है वो हम यहाँ पे करेंगे। ठीक है, अब यहाँ नोट्स की अगर हम बात करें, ओके आई रिपीट, नोट्स की अगर बात करें तो आपको नोट्स कैसे मिलने वाली है regarding to GST, next customs और फिर फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। तो पहला होता है हमारा रेगुलर मॉडल। रेगुलर मॉडल अगर बेटा हम रेगुलर मॉडल की बात करें तो यहाँ पे आईसीएआई का जो मटेरियल है, आपके सवाल होते हैं कि सर आईसीएआई का मटेरियल हमने पढ़ना चाहिए क्या या नहीं पढ़ना चाहिए, तो मैं आपको ये कहूँगा बेटा आईसीएआई का जो मटेरियल है ओके उसके बेस पर ही हमने मॉडल बनाया है। ओके सॉरी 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 जीएसटी यहाँ पे 75 मार्क्स, ओके ये एक एक मिस्टेक होगी बेटा, जीएसटी 75 मार्क्स का, Custom 20 मार्क्स का और उसके बाद में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो है ओके ये 5 मार्क्स के लिए यहाँ पे फॉरेन ट्रेड पॉलिसी दी जाएगी। अब मैं आपको ऐसा टोटल 100 मार्क्स का होता है। अब नोट्स की अगर हम बात करें बेटा तो नोट्स यहाँ पे रेगुलर मॉड्यूल, तो रेगुलर मॉड्यूल जो नोट्स में आपको मिलेंगे तो रेगुलर मॉड्यूल टोटल आपको 3 मॉड्यूल्स मिलेंगे जीएसटी के। अब आईसीएआई का मटेरियल आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, मेरे रेगुलर मॉडल में यहाँ पे मैंने कंप्लीट आईसीएआई का मटेरियल कवर कर लिया है। तो आ, अगर आप मेरा रेगुलर मॉडल पढ़ोगे तो दैट्स इनफ। ओके, तो बहुत डिटेल में विद पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन मैं आपको बताऊंगा, तो आ, वो डिटेल में हम यहाँ पे रेगुलर मॉडल जो है ओके आ, उसका डिटेल एनालिसिस के साथ दिया गया है। नेक्स्ट बेटा यहाँ पे होता है क्वेश्चनर, नेक्स्ट होता है क्वेश्चनर नोट्स में। ठीक है, अब बेटा ये क्वेश्चन क्या, जैसे हम जब डिस्कशन करेंगे तो मॉड्यूल में इटसेल्फ क्वेश्चन दिए है, मतलब हर कंसेप्ट के पीछे एक दो क्वेश्चंस दिए गए हैं। लेकिन नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात आती है बेटा क्वेश्चनर की। तो ये जो क्वेश्चनर है ये एडिशनल प्रैक्टिस के लिए है। ये क्वेश्चनर में मैंने यहाँ पे ओके लगभग 1500 questions on GST and customs cover किए हैं, जिसमें ऑल पास एग्जामिनेशन क्वेश्चंस, उसके बाद में आरटीपी के क्वेश्चन, CA, CMA, CS सब के क्वेश्चंस, उसके बाद में सीबीआईसी का जो यहाँ पे फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है, मैंने भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें बनाए गए, प्लस एमसीक्यू। तो ये जो क्वेश्चनर्स है और एमसीक्यू इसमें दिए, एक तरह का ये स्कैनर है बेटा। तो यहाँ एडिशनल प्रैक्टिस के लिए बहुत सी बार स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि सर आपने क्लास में तो एक बार हमें पढ़ा दिया, ओके, साथ साथ में एडिशनल प्रैक्टिस के लिए हमें क्या क्वेश्चन आंसर बुक मिलेगी? तो डेफिनेटली बेटा उसके लिए क्वेश्चन बनाया है। जैसा इंस्टीट्यूट का प्रैक्टिस मैनुअल होता है ना बेटा, वैसे ही हमने क्वेश्चन बनाया है। तो यहाँ इनफ प्रैक्टिस आपकी हो जाती है। 1500 क्वेश्चंस मैंने प्रैक्टिकल्स, थ्योरेटिकल सब ये क्वेश्चनर में लिए, प्लस अराउंड 1000 एमसीक्यूज मैंने यहाँ पे इसमें लिए हैं। तो रेगुलर मॉडल में हमारे लगभग 200-300 क्वेश्चंस पे तो प्रैक्टिस हो ही जाती है, प्लस ये एडिशनल प्रैक्टिस के लिए है बेटा। तो यहाँ पे क्वेश्चन के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमने डिस्कस करना चाहिए, हम रेगुलर कोर्स पढ़ते वक्त तो हम ये डिस्कस करते ही है, लेकिन आपके सेल्फ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दिया जाता है। लगभग 3 क्वेश्चनर्स आपको जो मिलते हैं जीएसटी के मिलते हैं, ओके, जिसमें फिर से कह दूं यहाँ ये हमारी यूएसपी है बेटा। सबसे पहले 2017 में पहला क्वेश्चनर मैंने यहाँ पे इशू किया था, जिसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस मैंने कवर किए थे। तो यहाँ क्वेश्चनर्स आपको एक तरह का स्कैनर होता है जो आपके प्रैक्टिस के लिए होता है, जिसके मेरे सेपरेट यूट्यूब पे वीडियोस भी आते हैं कि बहुत सी बार जब स्टूडेंट सेल्फ प्रैक्टिस करता है ना तो उसको ये प्रॉब्लम जाता है कि यार मेरा इंटरप्रिटेशन थोड़ा अलग हो रहा है, आपका इंटरप्रिटेशन अलग हो रहा है। तो ऐसे केस में यहाँ पे आ, उसको थोड़ा असिस्टेंस चाहिए कि सर क्या इंटरप्रिटेशन ले रहे हैं, सर ने इस तरह से क्यों सॉल्व किया। तो वो सिचुएशन में बेटा यहाँ पे इसके सेपरेट वीडियोस भी मेरे यूट्यूब पे आते हैं, तो अगर आप वो देख लो जब सेल्फ प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपके डाउट्स बहुत सारे क्लियर हो जाते हैं। उसके बाद में आता है बेटा चार्ट्स, उसके बाद में आता है चार्ट्स। यहाँ पे ये wall charts for quick revision. चलो आपने क्लास कर लिया, क्लास के बाद आपने दोस्तों क्या है यहाँ पे उसके ऊपर रिवीजन भी कर लिया रेगुलर बुक में, फिर आपने क्वेश्चन आंसर भी पढ़ लिए आ, कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं और हमने आंसर्स कैसे देने चाहिए, और उसके लिए आपने सेल्फ प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस मैनुअल भी सॉल्व कर लिया। लेकिन बहुत ज़्यादा क्रुशियल होता है एग्जाम का एक डेढ़ महीना, जब हमारा क्विक रिवीजन के लिए मटेरियल मिल जाए तो वो क्विक रिवीजन के लिए होते हैं बेटा चार्ट्स, और ये चार्ट्स आपको बहुत हेल्प करते हैं। जैसा मैंने आपको ये बताया कि जो नोट्स है, ये नोट्स यहाँ पे 3 मॉड्यूल में आपको मिलेंगे। तो नोट्स के बारे में जस्ट आपको बता दूं, तो बेटा ये जो नोट्स है यहाँ देखिएगा, ये जो नोट्स है ये जीएसटी की नोट्स है, कवर पेज आपको चेंज करके मिलेगा क्योंकि ये तो पुराना मई बैच का है और आप नवंबर बैच का नया नोट्स जो, सॉरी May21 बैच का जो नया नोट्स है, ओके May21 बैच के हिसाब से कवर पेज चेंज हो जाएगा। लेकिन एक बात बता दो बेटा, ये नोट्स में ओके पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन में, यानी भाई नोट्स का स्पेशल फीचर क्या है, मैं इनडायरेक्ट टैक्स में आपको क्या दे रहा हूँ, तो बेटा कंप्लीट यहाँ पे कलर नोट्स आती है। कलर नोट्स में पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन में आपको यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। और मैं ये बहुत मानता हूँ कि आप जब पढ़ते हो ना तो नोट्स के साथ साथ अगर आप पिक्चर्स भी दिए हैं और वो पिक्चर के बेसिस पे हमारा डिस्कशन चल रहा है तो डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प होता है, डेफिनेटली आपको हेल्प होता है। तो ऐसे सिचुएशन में था पिक्टोरियल प्रेजेंटेशंस भी आपको मिलता है। उसके बाद में साइड में मैंने स्टूडेंट नोट्स भी दिया हुआ है, तो साइड में स्टूडेंट नोट्स में आप लिख सकते हो। तो ये स्टूडेंट नोट्स में कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है हमारे, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आप कवर कर सकते हो। तो ये बेटा ऐसे तीन मॉड्यूल्स आपको आते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चनर अगर आप देखोगे बेटा तो क्वेश्चनर यहाँ पे दिया हुआ है। ऐसे तीन मॉडल में जीएसटी का क्वेश्चनर बनाया हुआ है। ओके, ये भी कंप्लीट कलर प्रेजेंटेशन में, ओके शायद आपको नहीं दिखेगा, लेकिन कंप्लीटली कलर प्रेजेंटेशन में सब इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स होते हैं या इंपॉर्टेंट कोई पैराग्राफ होता है तो उसको बोल्ड कलर किया हुआ है, तो आपको पढ़ने ने, पढ़ने में भी आसानी जाती है बेटा। तो यहाँ पे क्वेश्चनर्स। अब सेकंड होता है बेटा wall charts. Okay, wall charts का अगर मैं आपको बताऊँ बेटा वॉल चार्ट्स, तो यहाँ किस तरह के वॉल चार्ट्स होते हैं, जस्ट एग्जाम्पल बता रहा हूं मैं यहाँ पे। ये बेटा जैसे ये होता है एक ऐसा कंप्लीट चार्ट, यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूं, जैसे आप ये देखोगे तो ये कंप्लीट चार्ट होता है। और ऐसे ये चार्ट में मैं कोशिश ये करता हूं कि आपके मैक्सिमम चैप्टर्स ये चार्ट में कवर हो जाए। जैसे अगर मैं जीएसटी का ये बताऊं तो सप्लाई का पूरा कंसेप्ट यहाँ चार्ट में, फिर उससे लिंक इंटरस्टेट इंट्रास्टेट सप्लाई क्या होता है, उसके बाद में टाइम ऑफ सप्लाई क्या है, भाई अगर सप्लाई हो जाता है तो कौन से टाइम पे टैक्स पे करना पड़ता है, कौन टैक्स देता है। तो ये एक चार्ट में लगभग सिक्स चैप्टर्स कवर किए हुए हैं। तो ये चार्ट रिवीजन में आ, हम क्या देखते हैं कि भाई चैप्टर पढ़ लिया, रेगुलर नोट से हमने चैप्टर पढ़ लिया, चलो उसके क्वेश्चन आंसर भी देख लिए, लेकिन पूरा जीएसटी लॉ कैसे कनेक्ट होता है, ओके हर हर चैप्टर एक में से कैसे लिंक है और पूरा complete law in a single view हमने कैसे देखना चाहिए। तो ये बेटा यहाँ पे स्टूडेंट्स को इतना हेल्पफुल होता है कि एग्जाम के पहले अगर वो ये रिवाइज कर ले और साथ साथ में क्वेश्चन आंसर पढ़ ले तो डेफिनेटली वो अच्छा स्कोर कर सकता है और एक उसका कॉन्फिडेंस ही अलग होता है दोस्तों। तो ये चार्ट्स जो है ओके ये बनाए गए हैं 2005 में मैंने जब पढ़ाना चालू किया, ओके तो ये चार्ट्स में स्टूडेंट से यहाँ पे स्टूडेंट से करवाता था, लिखवाता था, बनाने लगाता था। तो यहाँ बेटा स्टार्ट, स्टार्ट ही ये वॉल चार्ट मैंने किया हुआ है, हर स्टूडेंट्स यहाँ पे लिखता है। आजकल तो आप सभी सब्जेक्ट्स में देखते हो, लेकिन इसका फायदा ही बहुत होता है। इसलिए मैं आपको ये कहूँगा कि जब रेगुलर क्लास में मैं पढ़ाऊंगा तो आपके साथ ये कंप्लीट चार्ट ओके मैं बनाऊंगा और आपने बाय हैंड खुद बनाना है। आई रिपीट, ये बाय हैंड खुद बनाना है बेटा ये चार्ट। तो इसका ये फायदा हो जाएगा कि आप जब बनाओगे, प्रिंटेड तो मैं दूंगा ही, लेकिन बेटा आप जब बनाओगे ना तो उस वो खुद ने बनाया हुआ चार्ट और उसमें लिंक किए हुए हर कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आते हैं। और मैं आपको बार-बार कहूँगा कि चार्ट बनाना है, ठीक है बेटा। अब तो आप क्या है वर्चुअल में मुझे देख रहे हो, स्पीड बढ़ा के आप देख रहे हो, ठीक, ये सब बातें सब ठीक है, लेकिन अगर आप मेरे साथ डेली बेसिस पे पढ़ोगे ना तो वो मज़ा ही अलग आएगा। और आप मेरे साथ अगर ये चार्ट्स ड्रॉ करोगे ना तो सब्जेक्ट का जो कॉन्फिडेंस है आपका डेफिनेटली बूस्ट होगा बेटा, और आप इजीली मोर देन 70 मार्क्स ये IDT में कवर कर सकते हो। तो ये चार्ट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। यस, मैं अपने डिस्कशन पे आता हूँ, हमारे डिस्कशन पे। हाँ, तो ये जो है जीएसटी के टोटल आपको 3 चार्ट्स आएंगे। आ, जो क्विक चार्ट रिवीजन है, वॉल चार्ट, 3 चार्ट्स यहाँ पे जीएसटी के आएंगे। उसके बाद में कस्टम्स, Custom, Custom 20 मार्क्स का होता है बेटा। मैंने आपको कहा जैसे जीएसटी 75 मार्क्स का है और Custom 20 और एफटीपी 5 मार्क्स का है, हमने करेक्ट कर लिया। तो यहाँ पे अगर हम बात कस्टम्स की करें तो Custom में बेटा आ, यहाँ पे आपको रेगुलर मॉड्यूल मिलेगा और ये रेगुलर मॉड्यूल आपका जो रेगुलर मैट होगा, ओके, ये एक मॉड्यूल मिलेगा। उसके बाद में क्वेश्चन है, अगर हम क्वेश्चनर की बात करें तो ये भी आपको जो है एक क्वेश्चनर रहेगा और सिंगल चार्ट। पूरा Custom मैंने एक चार्ट में कवर किया है। यस, पूरा Custom बेटा मैंने एक चार्ट में कवर किया है। तो यहाँ ओके रेगुलर मॉड्यूल, क्वेश्चनर, चार्ट्स और यहाँ एफटीपी, एफटीपी जो मैंने कवर किया है बेटा, ये क, मैंने Custom में ही कवर कर लिया है। मतलब कस्टम्स और एफटीपी मिला के आपको एक मॉड्यूल में कवर हो जाता है। एफटीपी जो 40 पेजेस है तो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी भी आपको Custom मॉड्यूल में मिल जाएगा। आ, मैंने सभी पास एग्जामिनेशन क्वेश्चन पिछले 10 एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन Custom में पूछे हैं वो क्वेश्चनर में लिए। रेगुलर मॉड्यूल में तो हम क्वेश्चन आंसर का डिस्कशन करते ही है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर होते हैं, साथ साथ में क्वेश्चनर में एडिशनल प्रैक्टिस के लिए भी मैंने यहाँ पे कवर किया है। नेक्स्ट बेटा अमेंडमेंट्स, और मैं एक चीज ऐड कर देता हूँ और वो है number of lectures. Number of lectures पे भी हम बात करेंगे कि कितने नंबर ऑफ लेक्चर्स यहाँ पे आपको अवेलेबल किए जाएंगे। तो अगर हम बात अमेंडमेंट्स की करें, देखिए अगर हम बात अमेंडमेंट्स की करें तो यहाँ पे बेटा अमेंडमेंट्स एक्चुअली क्या होती है। ओके, अमेंडमेंट्स, यहाँ पे अमेंडमेंट्स होती है एक्ट में, यानी एक्ट की कुछ प्रोविजंस चेंज कर दी, एक्ट की कुछ प्रोविजन चेंज कर दी या ऐड कर दिया या उसमें से रिमूव कर दिया, या फिर ऐसा हो सकता है कि आ, यहाँ पे कुछ प्रोविजोज ऐड कर दी, एक्सप्लेनेशंस ऐड कर दिए, तो अमेंडमेंट्स होती है एक्ट में। दूसरा बेटा यहाँ पे रूल्स में, ओके, एक्ट से रिलेटेड रूल्स होते हैं। थर्ड यहाँ पे अगर हम देखें तो नोटिफिकेशंस, नोटिफिकेशंस में अमेंडमेंट्स होती है। उसके बाद में सर्कुलर्स, ओके, सर्कुलर्स में अमेंडमेंट किया जाता है, यहाँ पे सर्कुलर्स में अमेंडमेंट किया जाता है। तो एक्ट है, रूल्स है, नोटिफिकेशंस है और सर्कुलर्स है। तो बेटा मोस्टली जीएसटी में अगर देखें तो हर अटेम्प्ट में सबसे ज्यादा जो चेंजेस होते हैं वो है नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स में। तो अब आपका एक सवाल होगा क्या कि सर ये बताइए कि यहाँ पे एक्ट, रूल्स, नोटिफिकेशंस और सर्कुलर, तो ये इसमें एक्चुअली होता है क्या, एक्ट क्या होते हैं, रूल्स क्या होते हैं, नोटिफिकेशंस और सर्कुलर क्या होते हैं। थोड़ा मैं स्लो ले रहा हूँ, मैं आपको बता दूं थोड़ा स्लो ले रहा हूँ पहला लेक्चर, बाद में तो स्टूडेंट जो है वो 1.5, 1.25 की स्पीड में देख लेते हैं मुझे, लेकिन मैं ये स्पेशली इसलिए स्लो ले रहा हूँ बेटा कि आप पूरा अच्छे से समझ लो, हमारा स्टार्ट है। ओके, पहले एक दो लेक्चर्स आप अच्छे से देखो, ओके, और फिर एक प्रॉपर डिसीजन लो कि आपको किस तरह से इसको कंटिन्यू करना है। डेफिनेटली बेटा मैं लगभग यहाँ से पंद्रह साल, यहाँ पे पंद्रह साल से पढ़ा रहा हूँ और मैं पंद्रह साल से एक ही सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ, इनडायरेक्ट टैक्सेशन। मेरा पढ़ाना, ओके, मेरा प्रैक्टिस एज वेल एज मेरा खाना पीना एक ही सब्जेक्ट में है और वह है इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो बिल्कुल आपने आ, यहाँ सोचना मत, आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया जाएगा। आ, थोड़ा कुछ स्टूडेंट का कंसर्न ये आ सकता है पहला लेक्चर देखने के बाद कि सर आपकी जो स्पीड है थोड़ा स्लो लग रहा है, तो डोंट वरी फॉर दैट. धीरे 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 जैसे जैसे आपके दिमाग में फिट होते जाएगा वैसे वैसे जो है ओके यहाँ पे आ, स्पीड जो है बढ़ते जाएगी। और डेफिनेटली बेटा आ, जब पौधा छोटा होता है तो उसको आराम से संभालना पड़ता है, जैसे जैसे बड़ा होता है उसकी स्ट्रेंथ बढ़ती जाती है। तो आज तो आपका पहला लेक्चर है, आगे आगे देखिए होता है क्या, ठीक है। तो यहाँ पे और एक बात और बता दूं, स्टूडियो रिकॉर्डिंग है, स्टूडेंट मेरे सामने नहीं है। जनरली मैंने पिछले 15-16 साल जब भी पढ़ाया तो स्टूडेंट के एक्सप्रेशन से मेरा एक्सप्लेनेशन होता था, यानी उनके एक्सप्रेशन से मैं समझ जाता था कि चलो ये एक्सप्लेनेशन को ऐसा बदलते हैं। लेकिन आज कैमरा मेरा स्टूडेंट है, आप मुझे देख रहे हो वीडियो क्लासेस में, इट्स ओके। थोड़ा बहुत बोलते बोलते अगर आ, मेरी गलती हो जाए तो लीव इट, क्योंकि आ, मैं जो है कैमरा कॉन्शियस हो गया हूँ, तो लीव इट। आज तक जितनी भी रिकॉर्डिंग मैंने जो की है बेटा, यहाँ पे लाइव रिकॉर्डिंग की है, बट आई होप अभी जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। यस, क्लियर? ओके। तो यहाँ अगर हम बात करें बेटा एक्ट, एक्ट ये होता है जो पार्लियामेंट में पास होता है, ये बेसिक डॉक्यूमेंट है कोई भी लॉ का जो पार्लियामेंट में मेजर पॉलिसी डिसाइड होती है एक्ट में। रूल्स में जो है बेटा यहाँ पे थ्रू रेगुले रूल्स जो है एक प्रोसीजर होती है, और रूल्स जो है आ, कि जैसे यहाँ पे सीजीएसटी एक्ट बन गया। एक जोक आपको बताता हूँ क्या, कि जब पहली बार, अब मैं इसको जोक ही कहूँगा, पहली बार जब मैं सीजीएसटी एक्ट पढ़ रहा था तो सीजीएसटी एक्ट में लगभग 174 सेक्शंस अप्रोक्सीमेटली है। ओके, थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो सकते हैं, अप्रोक्सीमेटली मैं 174 सेक्शन पढ़ रहा हूँ। तो उसमें ओके लगभग 160 टाइम्स हर सेक्शन में कहा है in such manner as prescribe, in such a manner as prescribe. जब एक्ट में ये वर्ड होता है ना, in such a manner as prescribe, मतलब as per rules, I repeat as per rules होता है। तो सी मैं जब पढ़ रहा था फर्स्ट टाइम सीजीएसटी एक्ट, जिस उसका जब बेसिक डॉक्यूमेंट आया, तो मैं ये सोच रहा था एक्ट कम और रूल्स में ज़्यादा पावर दी है। हाँ, मैं आपको ये आगे समझाऊंगा कि रूल्स जो है, ओके रूल्स कौन बनाता है, ओके मोस्टली ये जो है for proper implementation of act होता है, प्रोसीजरल पार्ट होता है। तो एक्ट बहुत नया है जीएसटी लॉ, तो मैक्सिमम इसके ऑपरेशन रूल्स के थ्रू कवर किए गए हैं। तो हम आगे देखेंगे कि यहाँ ओके रूल्स कैसे बनते हैं, क्या है। एक बार एक्ट चालू होने दो, फिर धीरे धीरे देखो क्या मजा आता है। ये तो बेसिक इंट्रोडक्शन है जो आपको दे रहा हूँ। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा अगर हम बात करें सर्कुलर, सर्कुलर या प्रेस रिलीज कहो तो सर्कुलर होते हैं क्लैरिफिकेशन, एग्जिस्टिंग लॉ के क्लैरिफिकेशन। ओके, यहाँ पे बहुत सी बार जो लॉ है उसके इंटरप्रिटेशन अलग अलग हो जाते हैं, और जब उसके इंटरप्रिटेशन अलग अलग हो जाते हैं तो राइट इंटरप्रिटेशन क्या है, तो CBIC, central board of indirect tax and customs, ये उस पर क्लैरिफिकेशन देता है कि देखो लॉ इस तरह से है या रूल्स इस तरह से, और आपको ये प्रॉपर इंटरप्रिटेशन लेना है, अपने हिसाब से कुछ भी इंटरप्रिटेशन नहीं लेना है। तो उसके लिए सर्कुलर्स डायरेक्शंस आते हैं, प्रेस रिलीज आती है। हाँ, ट्विटर का भी बड़ा इंपॉर्टेंस है, सीबीआईसी बहुत सी चीजें ट्विटर से भी क्लियर करता है। तो बेटा मैक्सिमम पिछले तीन साल में अगर जीएसटी में कहीं अमेंडमेंट्स आई होगी तो नोटिफिकेशंस और सर्कुलर में ही आई है। ठीक है, एक्ट हाँ बहुत सी जगह चेंज हुआ पर सब्सटेंशियली चेंज नहीं हो जाता है। हाँ, रूल्स में भी 2018-19 में बहुत सारे चेंजेस आए थे। 2020 में तो आपको कहो, आप लक समझो आपका कि आपको चेंजेस जो है बहुत कम हुए हैं। 2020 कोविड 19 की देन है कि पहला ऐसा साल रहा कि जहां जो है अमेंडमेंट कम से कम है। उसके बाद में यहाँ पे मैं आपको कहूँगा कि जैसे एक्ट, तो जब भी मैं अमेंडमेंट्स की बात कहता हूँ ना बेटा, तो ये मत समझ जाना कि पूरा एक्ट ही बदल गया, पूरा लॉ ही बदल गया, ऐसा मत समझना। तो यहाँ पे बेटा नोटिफिकेशंस या सर्कुलर्स ये जो नए नए आते हैं जो एग्जिस्टिंग लॉ को ही यहाँ पे प्रोसीजर के फॉर्म में या फिर क्लैरिफिकेशंस जो है यहाँ पे सर्कुलर के थ्रू दिए जाते हैं, तो एग्जिस्टिंग लॉ को ही वो एक्सप्लेन करते हैं। तो ये आ, बहुत से स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर नहीं ओके अमेंडमेंट हो गई मतलब पूरा लॉ ही बदल गया, ऐसा नहीं है। तो मैं थोड़ा इसके बारे में बात करूंगा। अगर आपका मई 21 अटेम्प्ट है, मैं आपका ध्यान लाना चाहूंगा, मई 21 अटेम्प्ट है, अरे आप सब सुन रहे हो ना ध्यान से, सोए तो नहीं? ओके जोर से कहो हाँ, जोर से बोलो जय माता दी। सुन रहे हो ना आप? यस, सभी यस कहो। अरे सोए तो नहीं ना आप? चलो बेटा, तो अगर हम बात करें यहाँ पे तो एक्ट, अगर आपका अटेम्प्ट मई 21 में है तो मई 21 में जहां तक देखा जाए तो आपको जो अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल है वो अमेंडमेंट्स कट ऑफ डेट होती है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2020। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2020 ये आपकी कट ऑफ डेट होती है। अब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2020 तक की सभी अमेंडमेंट्स आपको कवर होती है। जैस, जैसा ये फर्स्ट लेक्चर जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज जो है यहाँ पाँच अक्टूबर है समझ लो, तो ये पाँच अक्टूबर को ये पहला लेक्चर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अब 25 डेज और बाकी है कि अभी जो भी अमेंडमेंट्स अगले 25 डेज 26 डेज में आएगी वो सभी आपको अप्लीकेबल होगी। फिर एक सवाल आता है कि सर फिर आप जब क्लास आज से स्टार्ट कर रहे हो और मई 21 के हिसाब से सभी अमेंडमेंट्स कवर कर रहे हो तो सर ये आने वाली 25 26 डेज में जो अमेंडमेंट्स होगी वो आप कैसे कवर करोगे? ये बिल्कुल आपका सवाल होगा कि वो आप कैसे कवर करोगे। तो बेटा ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे हम स्टार्ट कर रहे हैं कस्टम्स में, इसलिए मैं जानबूझ के कह रहा हूँ कि हम स्टार्ट कर रहे हैं Custom से। Custom से स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे हम चालू करेंगे जीएसटी। Custom में जो भी अमेंडमेंट्स होनी थी वो फाइनेंस एक्ट 2019 या फाइनेंस एक्ट 2020, तो इन दोनों एक्ट से ही अमेंडमेंट होनी थी और वो सभी अमेंडमेंट मैं कवर कर चुका हूँ, नोट्स बन चुकी है, प्रिंट आ चुका है, तो अब इसमें कोई अमेंडमेंट्स नहीं होनी है, इसलिए हम स्टार्ट करेंगे Custom से। इवन दो मैं जीएसटी की बात कर रहा हूँ पर स्टार्ट हम Custom से करेंगे और लगभग ट्वेंटी फिफ्थ के आसपास हम स्टार्ट करेंगे जीएसटी से। ट्वेंटी फिफ्थ तक का सिचुएशन क्लियर हो जाती है कि आपको क्या अप्लीकेबल है और आपको क्या अप्लीकेबल नहीं है, तो तब तक की सभी अमेंडमेंट्स मैं कवर कर लूंगा जीएसटी में। So don't worry for that. May 21 attempt के लिए जो है यहाँ पे, आई रिपीट, मई 21 अटेम्प्ट के लिए जो है बेटा यहाँ जो भी अमेंडमेंट्स होगी वो मैं सब कुछ हमारे रेगुलर क्लास में ही कवर कर लूंगा, आपको अलग से कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। अब जो स्टूडेंट्स का अटेम्प्ट नवंबर 21 में है, ओके, तो ये जो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक की अमेंडमेंट्स है ये वो स्टूडेंट्स के जिनका अटेम्प्ट मई 21 में है।
May21 में है बेटा। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे, अगर आपका अटेम्प्ट नवंबर 21 में है तो आपकी कट ऑफ डेट होती है अमेंडमेंट्स की, और वो है बेटा यहाँ पे थर्टीएथ अप्रैल, वह है यहाँ पे थर्टीएथ अप्रैल आपकी कट ऑफ डेट होगी जिसका नवंबर 21 में अटेम्प्ट है। तो अब मैं उन स्टूडेंट्स की बात करूंगा कि यहाँ पे नवंबर 21 में जिसका अटेम्प्ट है, आपकी कट ऑफ डेट थर्टीएथ अप्रैल तक की है, और ये कोर्स में जो है मैं थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2020 तक की अमेंडमेंट सब कवर करूंगा, लेकिन आपको थर्टीएथ अप्रैल 2021 तक की अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल होगी। अब आपका सवाल होगा कि सर ये अमेंडमेंट्स हम कैसे करेंगे आगे। सो दोस्तों ये जो अमेंडमेंट्स है अब आपको सेपरेटली करनी पड़ेगी। अब दूसरा सवाल आपका होगा, ओके, ये सवाल होगा कि सर ये कितनी सारी अमेंडमेंट्स होगी, तो वो तो मैं भी नहीं बता सकता कि कितनी सारी अमेंडमेंट्स होती है। लेकिन अब मैं आपको एक बात कह दूं, ऐसा कभी नहीं होता है कि पूरा एक्ट ही बदल गया। हाँ, नोटिफिकेशन ऐड हुए, सर्कुलर ऐड हुए, वो बात अलग है, पर पूरा एक्ट ही बदल गया ऐसा कभी नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, तो फिर मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि यहाँ अमेंडमेंट्स जो है वो 10 टू 15% सोच के चलो कि 10 से 15% अमेंडमेंट्स होगी, कोई नोटिफिकेशंस आएंगे, सर्कुलर्स आएंगे। मैं पिछले 15 साल से पढ़ा रहा हूँ, मोर देन 50-60 पेजेस की अमेंडमेंट्स कभी नहीं रही। ओके, कभी तो 5 पेजेस की अमेंडमेंट, कभी 25, कभी 40, पर मैक्सिमम 50 पेजेस की अमेंडमेंट, उससे ज़्यादा कभी अमेंडमेंट्स नहीं रही। लेकिन नवंबर 21 स्टूडेंट्स को अगर बैच करना है तो बिल्कुल कर सकते हैं ये बैच। ओके, ये बैच डेफिनेटली उनको हेल्प करेगी और उनका जो प्लानिंग है कि भाई एग्जाम के 6-7 महीने पहले खत्म हो जाना चाहिए, तो डेफिनेटली ये उनको हेल्प करेगा। 10-15% अमेंडमेंट्स बाद में कवर हो जाती है। और एक बात कहूँ आपको कि अगर आपने एग्जिस्टिंग लॉ पढ़ लिया ना तो अमेंडमेंट्स क्या है वो बहुत अच्छे से समझ में आती है। क्यों? क्योंकि जब मैं अमेंडमेंट्स पढ़ाता हूँ तो पूरी उसकी हिस्ट्री बताता हूँ आपको कि भाई एग्जिस्टिंग लॉ में क्या प्रॉब्लम थे और ये अमेंडमेंट क्यों की गई। तो इससे क्या हो जाता है, आपको एग्जिस्टिंग लॉ पता है और अमेंडमेंट्स क्यों की गई उसकी पूरी हिस्ट्री आपके पास है, तो आपको डेफिनेटली मैं आपको कहूँगा आप तो लकी हो, आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया कि भाई यहाँ ऐसा क्यों हुआ और दिमाग में फिट हो जाता है आपके। So don't worry for that. जिसका अटेम्प्ट नवंबर यहाँ पे 21 है वो भी ले सकते हैं, उनकी अमेंडमेंट्स यानी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से लेके, यानी मैं कहूँगा फर्स्ट नवंबर से लेके तो थर्टीएथ अप्रैल तक की अमेंडमेंट्स आपकी बाद में कवर हो जाएगी। नेक्स्ट सवाल आपका क्या होगा कि सर जो नवंबर 21 के लिए है कि हमें अमेंडमेंट्स कब मिलती है, तो एग्जाम के 2 महीने पहले, आई रिपीट, एग्जाम के 2 महीने पहले जब आरटीपी आती है तो आरटीपी और स्टैट्यूटरी अपडेट्स आने के बाद विद इन 7 डेज मेरे लेक्चर अपलोड हो जाते हैं अमेंडमेंट्स के लिए, तो तब आप अमेंडमेंट्स कर सकते हो।
ये हमने बात किया regarding to amendments. For customs exactly same, मैं कोई अलग से नहीं बताऊंगा। जहां तक Custom की बात है बेटा, तो कस्टम्स में भी अमेंडमेंट का cut off date for May 21 जो है वो 31 अक्टूबर 2020 होता है और नवंबर के लिए यहाँ पे 30 अप्रैल 2021 रहेगा। तो अमेंडमेंट्स में वही एक्ट, रूल्स, नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स ये कस्टम्स में आते हैं। लेकिन मैं आपको कह दूं 20 मार्क के लिए पिछले डेढ़ साल से जो हमारे आईसीएआई ने सिलेबस रखा है वो बहुत लिमिटेड रखा हुआ है, इसलिए आपको जो है सर्कुलर्स और नोटिफिकेशन पे क्वेश्चंस बहुत रेयर होते हैं। यानी कोई सिग्निफिकेंट सर्कुलर और नोटिफिकेशन आ गया कस्टम्स में तो ही उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, अदरवाइज मोस्टली यहाँ डिस्कशन एक्ट के बेस पे होता है। और कस्टम्स लॉ बहुत प्रिसाइज है, बहुत प्रिसाइज है, क्योंकि बेटा Custom लॉ में हमारा Custom लॉ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे है, तो मैक्सिमम प्रोविजन सेक्शन में ही कवर्ड है। नोटिफिकेशन और सर्कुलर्स जो है वो टोटली प्रोसीजर ओरिएंटेड होता है और हमारे इतना सिलेबस में कवर नहीं होता है। कोई सिग्निफिकेंट नोटिफिकेशन और सर्कुलर होगा तो वो तो मैं ऑलरेडी कवर कर ही रहा हूँ, और अगर कुछ होगा तो डेफिनेटली टाइम टू टाइम मेरे लेक्चर्स आते ही है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें बेटा तो foreign trade policy. Foreign trade policy जो है कि ये पाँच साल की पॉलिसी आती है। जैसे अभी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो है 2015-2020 की चालू है और आगे फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो है यहाँ 2021 से यहाँ 2020 से 2025 तक की एक्सपेक्टेड थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन के वजह से ये जो 2015 और 2020 की फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है, ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी उन्होंने एक साल के लिए पोस्टपोन कर दी है, मतलब 2021 तक ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो है या लागू होगी। तो मई अटेम्प्ट के लिए वही फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है जो यहाँ मई 20 या नवंबर 20 अटेम्प्ट के लिए एफटीपी था, वही मई 21 के लिए रहेगा। नवंबर 21 के लिए भी यही फॉरेन ट्रेड पॉलिसी रहेगी, क्योंकि बेटा ये जो है एक साल के लिए कंप्लीटली पोस्टपोन कर दी है, तो आपको ये कंटिन्यू रहेगी। पांच साल की फॉरेन ट्रेड पॉलिसी होती है। अब मेन पार्ट पे आता हूँ बेटा, और वह है नंबर ऑफ लेक्चर्स। यहाँ पे तो नंबर ऑफ लेक्चर्स यहाँ अगर हम बात करें तो जीएसटी के टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स हमारे होते हैं अराउंड 45 लेक्चर्स, अराउंड 44 टू 45 लेक्चर्स। ओके, तो हमारे जीएसटी के होते हैं। उसके बाद में कस्टम्स के नंबर ऑफ लेक्चर्स जो है यहाँ अगर हम देखें तो ये होते हैं 15 टू 16 लेक्चर्स, 15 टू 16 लेक्चर्स। और foreign trade policy, foreign trade policy के नंबर ऑफ लेक्चर्स होते हैं 2 लेक्चर्स, टू लेक्चर्स। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो लगभग यहाँ 60 to 62 lectures approximately 60 to 62 lectures में हमारा पूरा सिलेबस कवर हो जाता है, जिसमें पूरा एक्ट का discussion, analysis, practical oriented approach, बहुत सी बार हम कॉमन पोर्टल भी यूज करेंगे आपको पूरा प्रोसीजर बताने के लिए। ओके, उसके बाद में जैसा रजिस्ट्रेशन चैप्टर हुआ, उसके बाद में यहाँ G S T R three B वगैरह जो फॉर्म है, वैसे ऑफिस में आपने काम तो किया होगा, ओके, लेकिन डेफिनेटली वो हम पूरा डिस्कशन तो करते ही है, क्वेश्चन आंसर पे डिस्कशन होता है, हम बहुत से कंसेप्ट पे हम रेगुलर क्लास में चार्ट्स ड्रॉ करते हैं, तो रेगुलर इन डेप्थ कोर्स में ये सब चीज़ें कवर की जाती है। और दूसरी बात बेटा फ्रिक्वेंट रिवीजन, ओके, तो हर कंसेप्ट हर लेक्चर में जब हम स्टार्ट करते हैं तो कंटिन्यूस फ्रिक्वेंट रिवीजन में उसको लेते हैं। तो यहाँ इतने टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स होते हैं। तो आई होप आपको जहाँ तक है marks allocation, GST 75 marks, custom 20 marks, foreign trade policy 5 marks, okay, notes के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। तो आपको अगर मैं कह दूं तो आपको जब किट आएगी तो नोट्स तो है टोटल रेगुलर मॉड्यूल 3 + 1, यानी टोटल रेगुलर मॉड्यूल 4 मॉड्यूल्स आएंगे, टोटल 4 क्वेश्चनर्स आएंगे और एज वेल एज आपको टोटल 4 चार्ट्स आएंगे बेटा, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको ये कह दूं यहाँ पे कि सभी शिपमेंट एक साथ नहीं आएगी। ओके, अभी आपकी फर्स्ट शिपमेंट जो है Custom के साथ आएगी, क्योंकि जीएसटी के अमेंडमेंट्स अब अगले 25 दिन में क्या होती है वो भी मुझे इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। तो जीएसटी के अमेंडमेंट्स उतने इनकॉर्पोरेट करके आपको जीएसटी का शिपमेंट मॉड्यूल वाइज आपको अकॉर्डिंगली आएगा। तो टोटल अराउंड आपको 2 टू 3 शिपमेंट्स आएंगे, जिसमें आपके सभी मॉडल्स ओके जीएसटी के, कस्टम्स के एज वेल एज यहाँ पे चार्ट्स इसमें क्वेश्चनर्स उसमें कवर किए जाएंगे। तो बेटा जैसे मैंने कहा हम स्टार्ट करेंगे Custom से, आई रिपीट हम स्टार्ट करेंगे Custom से। अब एक बात आपको कह दूं, जहां तक मेरी बात है बेटा, पिछले 15-16 साल से मैं ओनली इनडायरेक्ट टैक्सेशन ये सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ। पहले एक्साइज, कस्टम्स, सर्विस टैक्स पढ़ाया और अभी 2017 के बाद जीएसटी और कस्टम्स। तो यहाँ पे आ, हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ जहाँ तक है कि मैं जब पढ़ाते वक्त पहले एक दो लेक्चर की स्पीड कम लगे, वो मैं जानबूझ के कम रखता हूँ, क्योंकि ये सब्जेक्ट टोटली आपके लिए नया है, आपने सिर्फ ऑफिस में लिमिटेड वर्क किया हुआ है। ओके, कस्टम्स की टर्मिनोलॉजी बहुत सी नहीं है और सीए इंटर लेवल पे तो आपने बहुत सारा ऑप्शन छोड़ा है। छोड़ा है क्या आपने ऑप्शन यहाँ पे? यस, इनडायरेक्ट टैक्सेस में बहुत से टॉपिक ऑप्शन में छोड़े हैं क्या आपने? नालायक को हाँ बोलिएगा।
ऑप्शन में छोड़े? चलो श्रेया, नहीं ऑप्शन में नहीं छोड़े। चलो ये नालायक को मैं प्यार से कहता हूँ, इसको सीरियस मत लेना। अच्छा कोई मिल गया, मिल गया, कोई मिल गया यहाँ पे कि जिसने ऑप्शन में छोड़ा हुआ है। कुणाल बेटा अब ऑप्शन में मत छोड़ना, CA Final लेवल पे है, ठीक है। तो आपने Custom शायद ही आपको याद होगा, जैसे बिल ऑफ एंट्री वगैरह जो है थोड़ा बहुत ये वर्ड्स याद आ रहे होंगे, लेकिन आपको डिटेल में बाकी तो मुझे नहीं लगता कि पूरा Custom जो आपने पढ़ा होगा, तो जितना भी पढ़ा होगा सीए इंटर लेवल पे वो याद होगा। तो चलिए, तो अब यहाँ पे ये रहा रिगार्डिंग टू हमारा बेसिक स्ट्रक्चर कैसा रहेगा। तो बेटा हम स्टार्ट करेंगे Custom से, उसके बाद में नेक्स्ट जो है हमारा रहेगा जीएसटी और बाद में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। अगर कोई स्टूडेंट को मेरा लेक्चर स्लो लग रहा है तो उसके लिए ऑलवेज ऑप्शन होता है 1.25। और बहुत से स्टूडेंट कहते हैं कि भाई 1.25 के ऑप्शन में विशाल सर के लेक्चर देख लो, दैट्स इनफ, ओके हो जाता है, अच्छे से समझ में आ जाता है। बेटा 1.5 क्या, मेरी स्पीड तो 2 की है, मैं आपको 2 के स्पीड से सिखा दूं, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं स्लो चलता हूँ क्योंकि स्टूडेंट्स अप अपने हिसाब से पढ़ते हैं। कोई स्टूडेंट्स को स्लो चाहिए, कोई स्टूडेंट को फास्ट चाहिए, तो स्पीड बनाना, स्पीड बढ़ाना आपके पास कभी भी ऑप्शन रहेगा बेटा। जहाँ तक एक क्वेश्चन आया कि सर व्यूज़ कितने होते हैं, व्यूज़ 1.5 होते हैं बेटा हार्दिक, 1.5 व्यूज़ आपको दिए जाते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करेंगे हमारा डिस्कशन ऑन कस्टम्स एक्ट 1962। लगभग ये 15-16 दिन चलेगा। अगर मैं संडे छोड़ दूं, संडे जो है यहाँ मैं जनरली छुट्टी लेता हूँ, नहीं तो बात बेटा तलाक पे आ जाती है, डिवोर्स पे आ जाती है बात, तो लगभग छुट्टी लेता हूँ। आप पहले 3 लेक्चर जैसे मैंने कहा यूट्यूब लाइव पे आप मेरे साथ कर सकते हो, और इसके बाद के जो लेक्चर्स है बेटा, तो इसके बाद के लेक्चर स्टूडियो रिकॉर्डिंग मिलेगी। हाँ, स्टूडियो रिकॉर्डिंग में आपको एक बात बता दूँ, अगर मेरा टी शर्ट चेंज हो गया, मेरा यहाँ पे हुलिया चेंज हो गया, तो ओके अननेसेसरी बेटा उसको सीरियस मत ले लेना, क्योंकि स्टूडियो रिकॉर्डिंग आप लाइव हो इसलिए मैं यहाँ पे 3.5 घंटा बैठा हूँ, अदरवाइज स्टूडियो में तो 1 घंटा होने के बाद ऐसा लगता है कि यार बस अब थोड़ी बहुत देर बात करेंगे, क्योंकि स्टूडेंट ही सामने नहीं है। तो स्टूडियो रिकॉर्डिंग में ऐसा दिन में सुबह करता हूँ, दोपहर को करता हूँ, शाम को करता हूँ, एक साथ तीन साढ़े तीन घंटे नहीं बैठता हूँ। तो हो सकता है कि मेरा ओके यहाँ पे दाढ़ी वाड़ी निकाल दूँ, हुलिया कटिंग वटिंग करवा लूँ, यार बहुत दिन से कटिंग नहीं करवाई मैंने, ठीक है, या फिर टी शर्ट चेंज कर दूँ, तो उसको ज़्यादा सीरियसली मत लेना, लेकिन कंसेप्ट में आपको बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है बेटा। ओके, यहाँ विशाल भट्टड़ आपको कह रहा है कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगे, मैं एश्योर करता हूं आपको। तो ये था रिगार्डिंग टू बेसिक डिस्कशन। तो चलिए पहला एक्ट हम स्टार्ट करेंगे कस्टम्स एक्ट 1962।
ठीक है, अ, चलो आप भी आंसर दे रहे हो, आप भी हंसी मजाक कर रहे हो, मैं भी आपके साथ फ्री होते जा रहा हूँ। पहले पंद्रह मिनट तो मैं भी टेंशन में था क्योंकि ना आप सामने हो, आप मुझे वर्चुअल में देख रहे हो। हाँ, हेमंत ने बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा। हेमंत ने ये क्वेश्चन पूछा यहाँ पे कि सर ये प्रैक्टिकल है या थ्योरेटिकल। इसके ऊपर हम बात करेंगे। पेपर स्ट्रक्चर, चलो अब बात निकली है तो दूर तक लग जाएगी। पेपर स्ट्रक्चर में भी हम बात कर लेते हैं। Custom एक्ट स्टार्ट करने के पहले आपका पेपर स्ट्रक्चर कैसा होगा मैं बताने वाला था ये, लेकिन चलो सबसे अब बात निकली है तो दूर तक लग जाएगी। IDT paper analysis, paper analysis ऐसा है बेटा कि जो हंड्रेड मार्क का क्वेश्चन आता है इसमें थर्टी मार्क्स के एमसीक्यू होते हैं और बाकी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं जिसमें थ्योरी और प्रैक्टिकल क्वेश्चन होते हैं। तो हेमंत मैं ले रहा हूँ, ठीक है। तो फिर से कहता हूँ, एक बड़ा अच्छा गजल थी, बात निकली है तो दूर तलक जाएगी। तो बेटा यहाँ पे थर्टी मार्क्स का जो है एमसीक्यू होता है। पहले दो एग्जाम में जो एमसीक्यू पूछे गए वो तो स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे गए सिंगल लाइन में, लेकिन इस बार की आरटीपी जो नवंबर ट्वेंटी एग्जामिनेशन की है, इस बार की आरटीपी में एमसीक्यू केस स्टडी बेस दिए हैं। जैसे मैं अगर आरटीपी लूँ नवंबर की तो आप देखो तो नवंबर की आरटीपी में जस्ट तो आपको बता रहा हूँ, समझेगा कुछ नहीं आपको, मुझे पता है। ओके, अभी आप IDT में बिल्कुल ओके ऐसा अंगूठा छापो, और मैं कह देता हूँ पहले कुछ भी नहीं पढ़ना, मेरे पढ़ाने के बाद आपको क्या पढ़ना है और कितना research करना है और बड़ी बड़ी बुक क्या पढ़ना है पढ़ लेना, पर पहले कुछ भी नहीं पढ़ना, मुझे ब्लैंक माइंड चाहिए। ओके, क्यों? क्योंकि बेटा कहो क्या, कोरे कागज पे अच्छे से लिखा जाता है, तो आपका दिमाग ना मुझे कोरा चाहिए, मैं उसके ऊपर लिखूंगा, बाद में आपको क्या पढ़ना है पढ़िएगा, ठीक है। तो आपको कह दूं जैसे एमसीक्यू क्वेश्चन, एमसीक्यू क्वेश्चन जो है, जैसे आपको थोड़ा बताना चाहता हूं कि एमसीक्यू क्वेश्चन भी कौन से लेवल पे आते हैं। जैसे ये जो है ना पूरी केस स्टडी है, ये केस स्टडी ली है कि ये, और ये केस स्टडी का मैं आपको बता दूं तीन चार चैप्टर के कंसेप्ट उन्होंने एक साथ डाले हुए हैं ये केस स्टडी में। तो ये केस स्टडी लिया है और ये केस स्टडी में फिर एमसीक्यू बना है। जैसे आपने कभी देखा होगा एट नाइन टेन के जो इंग्लिश के पेपर होते थे, पहले पैराग्राफ होते थे फिर क्वेश्चन पूछे जाते थे, और आप क्या करते थे वो वर्ड्स मैच करके वहां का पैराग्राफ जो है नीचे आंसर भी लिख दिया, हो गया आपका आंसर। आप क्या, मैं भी ऐसे ही करता था। तो अब ऐसे सिचुएशन में यहाँ ऐसा मत करना, CA Final लेवल पे ऐसा नहीं है कि बस ओके मैच कर लिया और आपने लिख दिया, ऐसा मत करना। थैंक यू आयुष, आयुष कह रहा है सर मस्त लग रहे हो, थैंक यू। तो अब ऐसे केस में आपको एक बात बता दूं कि आ, हाँ, अब ये जैसा केस स्टडी दिया है और ये केस स्टडी पे एमसीक्यू बना है, तो इस बार जो आरटीपी दी है और लास्ट मई अटेम्प्ट की भी जो आरटीपी थी, ये नवंबर अटेम्प्ट की आरटीपी है, May21 की तो ऑब्वियसली नहीं आएगी बेटा, नालायक को कोई क्वेश्चन मत पूछना उसके ऊपर, ठीक है। May21 की आरटीपी आएगी फरवरी में। तो यहाँ पे मैं आपको कह दूं कि ये पूरी केस स्टडी है और ये केस स्टडी का खास बात मैं बता देता हूँ कि यहाँ ये जो केस स्टडी है इसमें 3-4 चैप्टर के एक साथ क्वेश्चंस मिला के एमसीक्यू बना है, यानी आपके कंसेप्चुअल क्लैरिटी देखा है। तो ये CA Final को आपने इंटर जैसा या फाउंडेशन जैसा तो बिल्कुल मत समझना। अब आपकी मैच्योरिटी लेवल ट्रिमेंडस बहुत अच्छी चाहिए और नो डाउट आपने सब क्लासेस कर लिए होंगे, आपने लॉ का कर लिया होगा, एफएम का कर लिया होगा, अकाउंट का कर लिया होगा, तो आपको समझ में आ गया होगा CA Final CA Final होता है, ठीक है। तो ऐसा, ऐसा नहीं लल्लू वगैरह की जो फाउंडेशन हो गया टिक कर दिया, सीपीटी टिक कर दिया हो गया, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको कहूँ, अब ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन का आंसर अराइव कैसे होता है, तो ये क्वेश्चन का आंसर जब मैं स्टूडेंट को यहाँ समझा रहा था, ये क्वेश्चन का आंसर के लिए बेटा ये टेबल मैंने बनाया है और ये टेबल का पूरा कंसेप्ट, यानी दो टेबल बने हैं और दो टेबल से जो आंसर आया है, ये आंसर आपको यहाँ ये 9880, यानी ये 9880 का मैंने पूरा एक्सप्लेन करके देखो 9880 उसका आंसर आएगा और वो आंसर मैंने यहाँ दिया है और आपको वो आंसर लिखना है। एग्जाम में लिखना तो आपको बस उतना ही है कि भाई डी क्लॉज 9880, सो डी क्लॉज आपको, जस्ट मिनट बेटा, कुछ स्टूडेंट परेशान कर रहे हैं, इनको मैं थोड़ा अभी रेगुलर क्लास से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछो, बाकी मैं दूसरे क्वेश्चन देने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तो, तो यहाँ ये सब आपको कैलकुलेटर पे करना पड़ता है और ये कैलकुलेटर पे जैसा ये सब जो है मैंने एक्सप्लेन करने के लिए आपको सब बताया, लेकिन आपको ओके पूरे कंसेप्ट को अप्लाई करके कैलकुलेटर पे जो है कैलकुलेटर पे इसका आंसर निकालना पड़ता है और आपको आंसर इतना डिटेल में देने की जरूरत नहीं है, आपको तो क्या है सिर्फ आंसर में डी नाइन एट एट जीरो लिखना है। लेकिन एमसीक्यू ये मत समझना लाइक सीपीटी कि भाई फटाफट आपने टिक कर दिया हो गया। एमसीक्यू भी का आंसर देने के लिए आपको कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग डिटेल में होना बहुत जरूरी है। अगर आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होगी तो ही एमसीक्यू आसान होगे और तो ही आप 30 मार्क्स अच्छे से स्कोर कर पाओगे। और मैं आपको कह दूं, जिसने एमसीक्यू में आउट ऑफ 30 अगर यहाँ 20-25 स्कोर कर लिया वो अबव 70 चले गया। मैं लिख कर देता हूं कि अबव 70 चले गया। तो आपको यहाँ पे नो डाउट यहाँ एमसीक्यू का प्रिपरेशन बहुत अच्छा करना है और मैं बताऊंगा कि आपको वो कैसे करना है पढ़ते पढ़ते। सो डोंट वरी, एग्जाम तक आपका साथ दूंगा। अभी तक जिसका अटेम्प्ट अभी बेटा नवंबर में है, मैं अभी तक उनका साथ दे रहा हूँ। आरटीपी, चार्ट रिवीजन, आप मैसेज देख ही रहे हो, चार्ट रिवीजन दो, उसके बाद में समरी रिवीजन दो, तो आपको मैं कंटिन्यूस गाइड तो करते ही रहूंगा, ओके लाइव आते रहूंगा।
तो जीएसटी एमसीक्यू में लगभग 23 मार्क्स का पूछते हैं और Custom 7 मार्क्स का पूछते हैं, क्योंकि जीएसटी का 75 मार्क्स का वेटेज है, तो 30 मार्क्स के एमसीक्यू आते हैं आउट ऑफ 100 मार्क्स। और ये 30 मार्क्स के एमसीक्यू जो है बेटा, इसमें से 75% यानी आपको 23 मार्क्स का एमसीक्यू पूछा जाता है जीएसटी पे, और कस्टम्स एफटीपी मिला के 7 मार्क्स का। अब दूसरा सवाल, बाकी 70 मार्क्स जो है वो 70 मार्क्स आपके थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल होते हैं, जिसमें क्वेश्चन मिक्स होते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पे पहले जीएसटी के सभी क्वेश्चन, बाद में कस्टम्स के और एफटीपी क्वेश्चंस, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ अगर देखा जाए तो थ्योरी, थ्योरी आपको लगभग जीएसटी में अप्रोक्सीमेटली कम ज़्यादा हो सकता है 15 मार्क की थ्योरी, और Custom में यहाँ पे 7 मार्क्स की थ्योरी। यानी ऐसा समझ लो टोटल Custom कितने मार्क्स का होता है बेटा, टोटल Custom जो है यहाँ 20 मार्क्स का होता है। 20 में से अप्रोक्सीमेटली अगर देखा जाए तो 7 मार्क्स एमसीक्यू हो जाते हैं। यहाँ थोड़ा गलत हो गया, गलत हो गया। यहाँ पे जो थ्योरी की बात है, हाँ 7 मार्क्स एमसीक्यू पे चले जाते हैं। ओके, उसके बाद में 7 मार्क्स जो है बेटा यहाँ पे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस होते हैं, थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं। और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस अगर हम कस्टम्स की बात करें तो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस यहाँ पे 11 मार्क के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं। तो 7 मार्क्स का आपका एमसीक्यू, 7 मार्क्स का आपका कस्टम्स का थ्योरेटिकल क्वेश्चन और 11 मार्क का आपका जो आता है प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ जाता है। अब दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, ये मैंने ऑप्शन पकड़ के लिया है। टोटल क्वेश्चंस आपको पहला तो एमसीक्यू, एमसीक्यू का होता है, एमसीक्यू छोड़ के यानी 30 मार्क का एमसीक्यू छोड़ के आपको टोटल थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल क्वेश्चन 6 क्वेश्चंस आते हैं। टोटल 6 क्वेश्चंस होते हैं एमसीक्यू छोड़ के, यानी पहला तो एमसीक्यू होता है और बाकी 6 क्वेश्चन, और ये 6 क्वेश्चन में से आपको 5 क्वेश्चंस सॉल्व करने पड़ते हैं। और ये 5 क्वेश्चंस जो है ओके, ये 14 मार्क्स ईच होता है। एक क्वेश्चन 40 मार्क, 14 मार्क्स के लिए होता है। तो ए 30 मार्क्स का एमसीक्यू जो क्वेश्चन नंबर 1 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस जो है ओके 6 क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन ऑप्शन मिलता है और 5 क्वेश्चन जो है आपको सॉल्व करना है। एक क्वेश्चन 14 मार्क्स का होता है यहाँ पे। तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी कस्टम्स में 11 मार्क के होते हैं ओके, और थ्योरी लगभग 7 से 8 मार्क का आता है। और जीएसटी में देखें तो जीएसटी में थ्योरी 15 मार्क का होता है और प्रैक्टिकल क्वेश्चन अराउंड जो है ओके यहाँ पे 37 मार्क्स के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपको लिखना है तो लिखो, वैसा कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है।
तो ये जो है प्रैक्टिकल क्वेश्चन 37 मार्क्स के, इसलिए मैं ये कहूँगा कि IDT कंप्लीटली थ्योरेटिकल नहीं है। IDT को जब आपको पढ़ना है बेटा तो IDT को आपको लर्न नहीं करना है, मगअप नहीं करना है कि अरे यार ये थ्योरी वर्ड टू वर्ड लर्न हो जानी चाहिए, वर्ड टू वर्ड लर्न हो जानी चाहिए। थ्योरी जो आपको लिखनी है वो कितने मार्क्स की लिखनी है, वो थ्योरी बेटा अगर मुश्किल से कहो तो जीएसटी में यहाँ पे ओके थ्योरी 15 मार्क की लिखनी है और Custom में 7 मार्क की लिखनी है। थ्योरी आपको मोस्टली जो है प्रैक्टिकल क्वेश्चन, और प्रैक्टिकल क्वेश्चन में नोट्स आपको अच्छे से लिखना है, प्रैक्टिकल और एमसीक्यू क्वेश्चन में ही पेपर कवर हो जाता है। इसलिए आपकी IDT में कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग ज्यादा चाहिए rather than to mugging up the concept. Okay, तो ये बात निकली इसलिए मैंने जस्ट यहाँ आपको एक्सप्लेन कर दिया बेटा। उसके बाद में चलो वापस आ जाते हैं हमारे डिस्कशन पे। हम्म, कस, हम स्टार्ट करने वाला है, हमारा पहला मॉड्यूल है कस्टम्स एक्ट 1962। सब रेडी है? और बेटा मैं फिर से कह रहा हूँ कि मैं अभी May21 का बैच ले रहा हूँ, मैं यूट्यूब पे देख रहा हूँ, प्लीज़ फालतू क्वेश्चंस ना पूछे प्लीज़ बेटा। चलिए चलो फटाफट बताओ, आप सब रेडी हो? आप सब रेडी हो ना? यस, ओके। साइलेंट मत बैठो, मेरे साथ एक्टिवली इन्वॉल्व हो जाओ। सो गए क्या? चलिए ओके, आ जाते हैं कस्टम्स एक्ट 1962। ये हमारे नोट्स का कवर पेज है बेटा, ठीक है। जो May21 के लिए नोट्स आएगी उनका ये कवर पेज है यहाँ। और हम्म, अब मैं हाँ, तो ये फील आना चाहिए बेटा कि हम Custom एक्ट में आ गए, इंडिया सी दिख रहा है आपको, ठीक है। तो चलो अब मैं ये डाउट्स वगैरह पे कोई ध्यान नहीं दूंगा, जब मैं स्पेशल टाइम दूंगा तभी आपने देखना है। अब हमें कंटिन्यूअस जो है ओके यहाँ फोकस करना है हमारे कस्टम्स एक्ट डिस्कशन पे। आर यू रेडी? चलिए ओके स्टार्ट करते हैं। तो बेटा कस्टम्स एक्ट 1962 ये हमारा पहला एक्ट हम डिस्कशन में ले रहे हैं। जनरली कस्टम्स एक्ट 1962 जो है ये अप्लाई होता है इंपोर्टेड गुड्स और एक्सपोर्ट गुड्स पे for payment of customs duty. यानी अगर आप गुड्स इंपोर्ट करते हो या आप गुड्स एक्सपोर्ट करते हो तो आपको कस्टम्स ड्यूटी कैसे देना है, उसके बाद में उससे रिलेटेड क्या प्रोसीजर फॉलो करना है और कौन से प्रोसीजर पे कौन से डॉक्यूमेंटेशन करना है, ये पूरा कस्टम्स एक्ट 1962 में हमें पढ़ना है बेटा। प्रैक्टिकल लाइफ में कस्टम्स, जहाँ तक हम CA, CMA और CS की बात करें तो कस्टम्स के प्रैक्टिस में इतने लोग इन्वॉल्व नहीं हैं। प्रैक्टिकल लाइफ में यहाँ पे मोस्टली हमारा कंसर्न आता है जीएसटी से, लेकिन हाँ कुछ CS या कुछ CMA या CS कस्टम्स में अच्छा खासा प्रैक्टिस है, स्पेशली इन मुंबई, क्योंकि बाकी जो यहाँ पे इससे रिलेटेड प्रोसीजर है वो Custom ब्रोकर या Custom हाउस एजेंट ही हैंडल कर लेते हैं। तो आ, इसलिए हमें ऑफिस में इसके बारे में बहुत जानकारी नहीं मिलती है। दूसरा, कस्टम्स एक्ट की टर्मिनोलॉजी, टर्मिनोलॉजी जो है आपके लिए बिल्कुल नहीं है। लॉ बहुत इजी है, मैं पूरा एनिमेशन में आपको समझाऊंगा और सिर्फ एनिमेशन हम नहीं लेंगे, हम जो है बेटा यहाँ पे बुक्स में हर वर्ड, हर सेक्शन के हर वर्ड को हम यहाँ एनालाइज करेंगे, तोड़ देंगे, फोड़ देंगे, ठीक है। तो एनिमेशन से आप कंसेप्ट समझोगे, विजुअलाइज करोगे, आपका कंसेप्ट दिमाग में बैठेगा और फिर लॉ को इंटरप्रिट कैसे किया जाता है वो भी आपको बताऊंगा। तो कस्टम्स में यहाँ जहां तक देखा जाए तो हमारी मोस्टली प्रैक्टिस नहीं होती, इसलिए आपको जानकारी भी नहीं होती है। और सेकंड इंपॉर्टेंट बात यह कि टर्मिनोलॉजी इतनी नहीं होती है कि थोड़ा याद करने में मुश्किल जाता है, पर डरना मत, मैं हूं। फ्रीक्वेंट रिवीजन, हम इतनी फ्रीक्वेंट रिवीजन करेंगे कि आपकी टर्मिनोलॉजी यूज टू हो जाएगी, यानी डे टू डे लाइफ में भी ओके आप वो टर्मिनोलॉजी यूज करने लगोगे। तो यस, मेरे पे पूरा ट्रस्ट करना, हम वो लर्न कर लेंगे। और मेरे साथ मैं डेली बेसिस पे जितना होमवर्क दूं वो होमवर्क आपको फॉलो, फॉलो करना है, आपको घर पे करना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो देखो इनडायरेक्ट टैक्सेस में आपको मजा कैसे आता है। सो, दूसरी बात बेटा, यहाँ पे चलो एक एग्जाम्पल लेना चाहूंगा, मैं आयुष का एग्जाम्पल लेना चाहूंगा। उसने लिखा है क्या बात है, तो हम आयुष का एग्जाम्पल लेना चाहेंगे। ओके, बात ऐसी है बेटा, आ, ये हमारा इंडिया है, ओके, ये हमारा सी वाटर है और मैं सी में खड़ा हूँ, देख रहा हूँ ना आपको, मैं सी में खड़ा हूँ, ओके, सी पे चल रहा हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे समझ लो आयुष ने कोई गुड्स इंडिया में इंपोर्ट किया, गुड्स इंडिया में इंपोर्ट हुआ, ओके, बाय शिप ये कंटेनर आए और कंटेनर आने के बाद वो कंटेनर जो है बेटा वो यहाँ पे कंटेनर अनलोड हुए। सो आयुष के कंटेनर यहाँ अनलोड हो गए। अब बात है कि आयुष के कंटेनर अनलोड होने के बाद यहाँ आगे क्या हुआ, बड़ा मजेदार किस्सा है। अब अगले 10 मिनट जो है आपने मेरे साथ ये समझना कि इंडिया में कोई ऐसा लॉ नहीं है जो इंपोर्ट ड्यूटी लगाता है या जो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाता है। इन शॉर्ट Custom एक्ट या कोई भी ऐसा एक्ट नहीं है, ठीक है, इंडिया में। अज्यूम तो करो मेरे साथ, प्रॉब्लम क्या जा रहा है, ओके, तो इंडिया में ऐसा कोई लॉ नहीं है जो Custom ड्यूटी लगाता है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे अब ये जो है बेटा गुड्स अनलोड हो गए, अनलोड होने के बाद एक ऑफिसर आया, इमेजिन करना आयुष इधर खड़ा है, तो जब मैं इधर होगा तो आयुष समझना, और जब मैं इधर हूं तो Custom ऑफिसर हूं। तो ये ऑफिसर आयुष को कह रहा है, मिस्टर आयुष। आयुष ने कहा यस बोलिए, आपको आ, आ, क्या चाहिए मेरे से? तो ऑफिसर ने कहा मिस्टर आयुष आपने गुड्स इंडिया में इंपोर्ट किया है? आयुष ने कहा हाँ मैंने इंडिया में इंपोर्ट किया है। और क्या वो गुड्स इंडिया में लैंड हुआ है, आपने फॉरेन कंट्री से लाया है? तो आयुष ने कहा हाँ मैंने फॉरेन कंट्री से लाया है। तो मिस्टर आयुष वो गुड्स पे आपको Custom ड्यूटी देनी पड़ेगी, आप सॉरी Custom एक्ट ही नहीं है, उसके वो गुड्स पे टैक्स देना पड़ेगा क्योंकि आपने बाहर से गुड्स लाया है, तो वो गुड्स पे टैक्स देना पड़ेगा। आयुष ने कहा टैक्स? अब ध्यान से सुनना, आयुष ने कहा टैक्स, विच टैक्स यार? आ, अरे ये जो फॉरेन गुड्स है, अब वो फॉरेन गुड्स इंडिया में बेचा जाएगा, वो इंडिया के रिसोर्सेस यूज करेगा। अगर वो इंडिया के रिसोर्सेस यूज करेगा तो उसने इंडियन गवर्नमेंट को कुछ देना चाहिए, तो हम उसके ऊपर टैक्स मांग रहे हैं। आयुष कह रहा है हु आर यू, आप कौन हो, आप मेरे से टैक्स ले रहे हो, आप हो कौन? तो यहाँ पे ऑफिसर ने कहा भाई मैं गवर्नमेंट ऑफिसर हूं और आप फॉरेन गुड्स इंडिया में आ रहा है, मैं आपसे टैक्स लूंगा। तो यहाँ आयुष ने कहा do you have a constitutional authority to collect tax from me? आप मेरे से टैक्स कलेक्ट करने का कॉन्स्टिट्यूशनल पावर रखते हो? भाई हम पब्लिक है, कोई भी ओके यहाँ पे अलता भलता आ गया, कोई भी आ गया और वो हमारे से टैक्स मांग रहा है, आप हो गए ऑफिसर, क्या आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है कि आप मेरे गुड्स पे टैक्स ले सकते हो? ध्यान से सुनना मेरी बात, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। तो यहाँ पे आ, आ, ऑफिसर ने कहा नो, मेरे पास कॉन्स्टिट्यूशनल पावर तो नहीं है। हमने अज्यूम किया था, क्या अज्यूम किया था कि इंडिया में कोई ऐसा लॉ नहीं है, ध्यान से सुनना, इंडिया में ऐसा कोई लॉ नहीं है जो टैक्स कलेक्ट करता है ऑन इंपोर्ट एक्सपोर्ट। सो बेटा ध्यान से सुनो, यहाँ ना हम ये इतने बेसिक से जाएंगे कि पहले अज्यूम करेंगे कि लॉ नहीं है, फिर हम लॉ बना कैसे, लॉ कहता क्या है, कब टैक्स लगाता है, step by step step by step आगे आगे देखो होता है क्या। तो यहाँ पे तो जहां तक देखा जाए तो ऑफिसर ने कहा no I don't have a constitutional authority. Ayush ने कहा you don't have a constitutional authority. So now officer ने कहा नहीं मेरे पास कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी नहीं है। तो आयुष ने कहा get out, get out from here. Officer ने कहा सर मैं गवर्नमेंट का ऑफिसर हूँ, सेंट्रल गवर्नमेंट का, आप मेरी इंसल्ट कर रहे हो, आप कह रहे हो गेट आउट फ्रॉम here. Ayush ने कहा okay yes get out from here, you are a public servant, आप सर्वेंट हो, सर्वेंट जैसे रहो। है? हाँ आप सर्वेंट हो, सर्वेंट जैसे रहो। तो ऑफिसर ने कहा अरे बट, आयुष ने कहा no but shut, only cut to cut, get out from here. तो ऑफिसर ने कहा बट क्यों, आप टैक्स क्यों नहीं देंगे? तो आयुष ने कहा अगर आपके पास जब तक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी नहीं है मेरे से टैक्स कलेक्ट करने की, हम पब्लिक है पब्लिक, और कोई भी पब्लिक से अगर टैक्स कलेक्ट करना है तो आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी होना जरूरी है। तो यहाँ पे यहाँ ऑफिसर ने कहा नहीं मेरे पास कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी नहीं है। तो आयुष ने कहा गेट आउट। अब बेटा ऑफिसर जो है उसको दिन रात नींद नहीं आ रही है, ओके ना चैन ना रैन। उसकी बहुत इंसल्ट की आयुष ने, ओके आयुष ने बहुत इंसल्ट की और उसको कोई, अब वो दिन रात वही सोच रहा है ना उसको नींद आ रही है और उसको अब बदला लेना है आयुष से। उसने तो कसम की खा ली, कसम की कसम, कसम से आयुष को नहीं छोड़ूँगा दिल से। तो उसने तो बेटा कसम खा ली कि मैं आयुष को तो छोड़ूँगा ही नहीं चाहे कुछ भी हो जाए। अब यहाँ पे करे क्या, उससे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल पावर लेनी है। So let's talk about constitution of India. Power लेंगे, वेट वेट मजा आएगा, और ऐसे पूरे एनिमेशन में हमारा Custom चलेगा, ठीक है। तो दोस्तों अब उसको Custom की पावर लेनी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। तो मैं आपका <clears throat> ध्यान चाहूँगा, what about constitution, what you know about constitution. मैं अब पॉज लेने वाला हूँ एक मिनट का, मैं आपके आंसर की राह देख रहा हूँ। आप कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में क्या जानते हो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, कुछ भी बेटा आप यहाँ पे अपना कमेंट ऐड करो। Be active, don't be dumb. Active चाहिए मुझे, मजा आएगा आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस में। यस कम ऑन। सचिन ने कहा अपेक्स लॉ है, आयुष ने कहा सारे एक्ट का पावर कॉन्स्टिट्यूशन में है। चलो आयुष तो कुछ बोला। उसके बाद में कमल कहता है constitution is the father of all laws.
बस दो तीन लोग, चलो बोलो बोलो। यहाँ पे it's a mother of law. अभी आप फादर और मदर में नहीं पढ़ने का, ओके, फादर, एक तो फादर या mother of all laws, it's okay. उसके बाद में आर्टिकल 265, yes I am coming to that article, क्योंकि कोई भी टैक्स लॉ अगर आपको पढ़ाना है तो आर्टिकल 265 की जानकारी होना जरूरी है। आपने इंटर लेवल पे या कोई अदर सब्जेक्ट में पढ़ा होगा, लेकिन अब मैं पढ़ा रहा हूँ ना, अपन का अलग स्टाइल है और अपन अपन के स्टाइल से जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ, अरे Manish you are looking cool वगैरह ये कमेंट्स बाद में, तो चलो आ जाते हैं। Constitution of India, constitution of India is a supreme law. Okay, ये सुप्रीम लॉ है, correct, it's a father of all law, यानी जितने भी लॉज बनते हैं उसका सोर्स, उसकी ऑथोरिटी कॉन्स्टिट्यूशन में होना जरूरी है। एक वर्ड यूज करता है कि ऑल लॉज एमेनेट्स, मतलब उसके सोर्स जो है वो all laws emanates from constitution of India, it's a supreme law. जब तक कॉन्स्टिट्यूशन आपको पावर नहीं देता है कोई भी लॉ बनाने की, तब तक इंडिया में पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट इंडिया में लॉ नहीं बना सकते। तो भाई हम आज हम एक लॉ पढ़ने जा रहे हैं, कौन सा लॉ पढ़ने जा रहे हैं? Customs act. I repeat, हम ये लॉ पढ़ने जा रहे हैं और वो है Custom एक्ट 1962। तो Custom एक्ट 1962 अगर हमें पढ़ना है तो ये सिचुएशन में इसका सोर्स हमें कॉन्स्टिट्यूशन में ढूंढना बहुत जरूरी है। तो आ जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहता क्या है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया यहां देखिए, तो हम कस्टम्स लॉ का कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड पढ़ते हैं और बाकी तो ठीक है, it's provides rights of every citizen of India, duties of every citizen of India, ये सब ठीक है। लेकिन जहां तक मैं कमर्शियल लॉ और टैक्स लॉ की बात करूं तो वो सिचुएशन में यहाँ पे ओके हमारा कॉन्स्टिट्यूशन टैक्स लॉज के बारे में कहता क्या है, ओके इसकी रिलेटेड जानना बहुत जरूरी है। और आज हमारा बेसिक लेक्चर है, इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, तो इसमें मैं सब बातें आपको बताऊंगा। सो चलो दोस्तों यहाँ आ जाते हैं। यहाँ पे आर्टिकल 265, आर्टिकल 265 कहता क्या है, देखिए अगर आर्टिकल 265 हम देखें तो आर्टिकल 265 दिख रहा है आपको बेटा क्लियरली? चलो मैं यहाँ आ जाता हूँ, तो यहाँ देखिएगा आर्टिकल 265 जो है क्या कहता है। आर्टिकल 265 कहता है no tax shall be levied और collected except under the authority of law. Okay, मतलब क्या? मतलब बहुत सीधा सीधा है। आर्टिकल 265 कहता है इंडिया में कोई भी अथॉरिटी टैक्स लेवी भी नहीं कर सकती या कलेक्ट नहीं कर सकती जब तक लॉ से उसे अथॉरिटी ना मिले। यानी इंडिया में कोई भी लॉ जो है ओके नहीं बना सकता, टैक्स से रिलेटेड कलेक्ट नहीं कर सकता जब तक, सॉरी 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 मेरे वर्ड्स थोड़ा चेंज करता हूँ, कोई भी टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकता या लेवी नहीं कर सकता जब तक उसको कि बाय लॉ अथॉरिटी ना मिले। मतलब पहले लॉ बनाना पड़ेगा और उसके बाद में लेवी और कलेक्शन होगा, लेवी और कलेक्शन होगा। तो यहाँ पे वो जो ऑफिसर जिसकी इंसल्ट हुई और उसने कहा कसम की कसम कसम से मैं टैक्स लूँगा मिस्टर आयुष से, तो जिसकी इंसल्ट हुई बेटा, ओके, वो अब उसने तो ठान ली कि मैं तो लॉ बना के रहूँगा। तो वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के पास गया, वो आर्टिकल 265 के पास गया और उसने आर्टिकल 265 को कहा कि मुझे यहाँ पे टैक्स कलेक्ट करना है आयुष से, उसने मेरी इंसल्ट की है, मुझे लॉ बनाना है, आप बताइए कि लॉ कैसे बनाया जाए। तो आर्टिकल 265 ने कहा आयुष से, इमेजिन आर्टिकल 265 एक कोई पर्सन है, उसने आयुष से कहा कि अच्छा अच्छा तुम्हें लॉ बनाना है और आयुष से टैक्स कलेक्ट करना है, तो मेरी प्रोविजन है पहले यहाँ पे आप कोई भी टैक्स लेवी और कलेक्ट नहीं कर सकते हो जब तक आप लॉ नहीं बनाओगे। तो पहले आप लॉ बनाओ और लॉ बनाने के बाद आप यहाँ पे आयुष से टैक्स कलेक्ट कर सकते हो। अब दूसरी बात आ जाती है, दूसरी बात यहाँ पे ये आ जाती है कि ठीक है, इंडिया में लॉ बनाता कौन है? क्या कोई भी लॉ बना सकता है? ओके, क्या कोई भी लॉ बना सकता है? हाँ, एक बात करूं कि कुछ स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर क्या हमें ये नोट करना है, क्या लिखना है क्या? नहीं नहीं, मैंने नोट्स में दिया है। हाँ, और नीचे अब डिस्क्रिप्शन कॉलम में नोट्स की पीडीएफ कॉपी दी है पहले एक दो चैप्टर की, जिसका मैं लाइव स्ट्रीमिंग लूँगा। अगर नहीं होगी तो जब हमारा लेक्चर कंप्लीट होगा तो बाद में मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है, don't worry for that. Probably दी ही होगी, नहीं होगी तो मैं ऐड कर दूंगा। और आपके नोट्स में दिया हुआ है, और कहाँ आपको नोट करना है तो नोटबुक साथ में लो, मैं आपको टाइम दूंगा नोट करने के लिए। तो ये आपके नोट्स में दिया है। अभी पूरा ना ध्यान दो, पूरा आपका हंड्रेड परसेंट फोकस मेरे तरफ दो, ओके। और देखो क्या होता है, रंग दे मुझे गेरुआ, ठीक है। तो यहाँ पे no tax shall be levied और कलेक्टेड एज पर आर्टिकल 265 जब तक लॉ नहीं बनाते हो। दूसरा मेरा एक सवाल आपसे, और सवाल ये है कि क्या इंडिया में लॉ कोई भी बना सकता है? क्या पिंटू चिंटू किंटू, ओके, ये तीनों, क्या कोई भी लॉ बना सकता है कि कोई स्पेसिफिक अथॉरिटी होगी? बताओ। करेक्ट, निशा कौशिक, सही आंसर दिया आपने। थोड़ा मैं आगे जाता हूँ। यहाँ पे इंडिया में जो लॉ बनाने का पावर है, आर्टिकल 245 क्या कहता है देखिए। आर्टिकल 245 कहता है यहाँ, it empowers the parliament to make the law. ये पार्लियामेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। It empowers the parliament to make the law for whole or any part of the territory of India and legislature of state to make the law for whole or any part of the state. अब इस आर्टिकल को अगर हम ध्यान से पढ़े तो ये आर्टिकल क्या कहता है? ये आर्टिकल एम्पावर करता है बेटा, जस्ट मिनट, हाँ, ये empower करता है parliament to make the law for whole or any part of the territory of India and legislature of state to make the law for states. ठीक है, इंडिया में फेडरल स्ट्रक्चर है। अब ये फेडरल स्ट्रक्चर क्या होता है बेटा? Govern by two types of government, central और स्टेट, और वो उसमें डिवाइडेड फिर लोकल अथॉरिटी वगैरह, लेकिन मेनली सेंट्रल एंड स्टेट। और बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है फेडरल स्ट्रक्चर, यानी कोई भी पावर एक गवर्नमेंट के पास नहीं है, क्योंकि जब कोई भी पावर एक गवर्नमेंट के पास आ जाती है तो वो बड़ा खतरनाक हो जाता है। तो बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है और यहाँ हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी बहुत अच्छे से बनाया गया है। तो इंडिया में बेटा फेडरल स्ट्रक्चर है, govern by two types of government. तो सेंट्रल लेवल पे जितने भी लॉ बनाना है उसकी पावर पार्लियामेंट के पास है, और स्टेट लेवल पे जितने लॉ बनाना है उसकी पावर यहाँ पे, अ, लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट यानी विधानसभा के पास है। सिंपल वे में कहूँ तो लोकसभा एंड विधानसभा ये हमारा लॉ बना सकते हैं। अब यहाँ पे आयुष का क्या क्वेश्चन है? आयुष का ये क्वेश्चन है बेटा, वो आर्टिकल 265 के पास गया, 265 कहता है कि भाई लॉ बनाओ, फिर लॉ कौन बनाएगा? तो आर्टिकल 245 कहता है कि चलो कोई बात नहीं है, यहाँ पे जो है लॉ बनाने का पावर पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर स्टेट के पास है। तो आज का हमारा मैटर है कस्टम्स। आई रिपीट, आज का हमारा मैटर है कस्टम्स। कस्टम्स पे लॉ कौन बनाएगा? क्या सेंट्रल बनाएगा या स्टेट बनाएगा, लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट? तो ये जानने के लिए एक आर्टिकल और दिया है, आर्टिकल 246। आई रिपीट, आर्टिकल 246। ये एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा और पर्टिकुलरली फाइनल लेवल पे तो नहीं पूछा जाएगा। क्या है, आज का हमारा पहला लेक्चर है, लॉ को स्टार्ट करना है, इसलिए हम बेसिक से जा रहे हैं और ये नोट्स में दिया है, don't worry for that. Okay, कहाँ से इंपॉर्टेंट है, कहाँ से लिखना है मैं बताऊंगा। तो नेक्स्ट आर्टिकल 246, आर्टिकल 246 अगर आप देखोगे शेड्यूल 7, इसमें टोटल 3 लिस्ट दी है। पहली list union list, second state list और थर्ड कॉन्करेंट लिस्ट। ऐसी टोटल 3 लिस्ट दी है। क्या पता है आपको ये तीनों लिस्ट के बारे में? Yes, union list, state list और कॉन्करेंट लिस्ट, तीनों लिस्ट के बारे में आपको पता है दोस्तों? यस, आयुष, कमल, क्या? तो यहाँ list 1 called as union list, list 2 called as state list और लिस्ट 3 कॉल्ड एज कॉन्करेंट लिस्ट। ठीक है, तो ये तीन लिस्ट यहाँ पे दिया हुआ है बेटा। यूनियन लिस्ट मतलब लिस्ट 1 में, अ, मैंने सभी एंट्रीज नहीं ली, पर टोटल 97 एंट्रीज है लिस्ट 1 में।
वो 97 सब्जेक्ट्स पे सेंट्रल के पास पावर है लॉ बनाने का। लिस्ट टू में यहाँ पे ओके जो सब्जेक्ट्स दिए उसके ऊपर स्टेट के पास पावर है। और तीसरी लिस्ट है बेटा हमारी कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट पे ओके कुछ ऐसे सब्जेक्ट है जिसमें दोनों गवर्नमेंट, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट लॉ बना सकती है। फॉर एग्जाम्पल कॉन्करेंट लिस्ट में फॉरेस्ट, टेररिज्म, वुमेन वेलफेयर। जैसे टेररिज्म पे सेंट्रल पे भी लॉ है और स्टेट में भी लॉ है, नार्कोटिक सेंट्रल पे भी लॉ है, स्टेट पे भी लॉ है, वुमेन वेलफेयर फॉरेस्ट पे सेंट्रल पे भी लॉ है और स्टेट पे, पर दोनों के अपने अलग अलग लॉज है। आई रिपीट, दोनों के अपने अलग अलग लॉज है, पर central as well as state दोनों भी अपने लॉ यहाँ पे बनाती है ये मैटर पे। तो हमारा जो सब्जेक्ट मैटर है आज जो है टैक्स। आई रिपीट, हमारा सब्जेक्ट मैटर है टैक्स ये, और वो स्पेशली Custom ड्यूटी। तो Custom ड्यूटी ये सब्जेक्ट किस में कवर किया है? अगर ये सब्जेक्ट लिस्ट वन में कवर किया होगा तो यहाँ पे सेंट्रल इस पे पर लॉ बनाएगा और जो भी रेवेन्यू कस्टम्स का आएगा वो सेंट्रल का होगा। अगर लिस्ट टू में दिया होगा तो स्टेट लॉ बनाएगा और जो भी रेवेन्यू आएगा वो स्टेट का होगा। तो यहाँ मैं आपके जानकारी के लिए कह दूं कि यस, यहाँ बेटा आर्टिकल 246 शेड्यूल 7 लिस्ट वन में कुछ यहाँ पे टैक्स रिलेटेड एंट्रीज में रेफरेंस के लिए ले रहा हूं। तो ये टैक्स रिलेटेड एंट्रीज जो है entry number 82, 83, 84 and entry number 97। 82 tax on income, हाँ यहाँ ये सोर्स एंट्री है इनकम टैक्स की, यहाँ से सोर्स मिलता है कि आप इनकम टैक्स लगा सकते हो, इसलिए तो इनकम टैक्स सेंट्रल टैक्स है, आपको पता है। बोलो नालायक हो, यस यस बोलो, और ये यस बोलने की आदत लगा देना मेरे साथ। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि अगर नहीं भी समझा पर आप यस कह रहे हो, ओके हाँ हाँ ये, तो क्या होता है एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है कि ना समझा हुआ भी समझ में आ जाता है, ठीक है। और वैसे मैं कहूँ क्या, शादी के बाद तो मुझे ये आदत लगी गई, ओके मैं यहाँ पे वाइफ के साथ अननेसेसरी झंझट करता ही नहीं हूँ, ओके कुछ भी बोलो यस, और आपको भी शादी के बाद ये आदत हो जाएगी, तो ठीक है, what it में भी चलो। और मैं एक बात कह दूं, क्लास में मैं कितने बार ओके बोलता हूँ बिल्कुल नहीं गिनना, ओके मेरा फेवरेट वर्ड है, मैं यहाँ दस हजार बार बोलूँ पर मैं बोलूंगा, ओके ठीक है। तो entry number 82 tax on income, ये सोर्स एंट्री है फॉर इनकम टैक्स की। उसके बाद में एंट्री नंबर 83, तो एंट्री नंबर 83 जो है ये है सोर्स एंट्री फॉर कस्टम्स। ये एंट्री ऑथराइज करती है लिस्ट वन यानी यूनियन, ये एंट्री ऑथराइज करती है कि आप कस्टम्स ड्यूटी लगा सकते हो import as well as export goods पे। तो अब और एंट्री नंबर 84 एक्साइज, अब एक्साइज तो अब रहा नहीं, जीएसटी कुछ ही गुड्स के लिए रहा और सर्विस टैक्स भी अभी नहीं रहा, तो बाकी एंट्री से हमारा कंसर्न नहीं। सर जीएसटी की एंट्री क्या है? रुक जाओ, जीएसटी के बारे में हम अभी बात नहीं करेंगे। जीएसटी का जब मॉडल स्टार्ट होगा तो मजा आएगा कि कैसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुई है। जीएसटी बाद में, अभी पूरा फो, पूरा फोकस आपका किस पे होना चाहिए, Custom पे। तो मैं थोड़ा एंट्री नंबर 82 पे आता हूं।
तो ये एंट्री नंबर 82, सॉरी एंट्री नंबर 83 क्या कहता है ड्यूटीज ऑफ Custom पे। तो एंट्री नंबर 83 ये रही आपके सामने, ढैन ढैन, ठीक है। तो एंट्री नंबर 83 लिखना नहीं है, मैं आपको बताऊंगा कि कब आपको लिखना है। एंट्री नंबर 83 कहता है duties of customs, I repeat, duties of customs including export duty, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि लिस्ट वन की हम बात कर रहे हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे कस्टम्स ड्यूटी लगा सकती है और Custom ड्यूटी का रेवेन्यू सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा, यूनियन का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा और पूरा लॉ सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। यहाँ वर्ड है duties of customs including export duty, okay, including export duty. सबसे पहले तो मैं आपका ध्यान लाना चाहूंगा ड्यूटीज मतलब कोई एक ड्यूटी नहीं, हो सकता है नंबर ऑफ ड्यूटीज लगाने का पावर यहाँ मिल रहा है, हो सकता है क्या मिल ही रहा है, constitutional power, number of duties लग सकती है। आपके नॉलेज में बता दूं, जैसे basic custom duty, additional custom duty, anti dumping duty, safeguard duty, specific safeguard duty, protective duty, ऐसे हम नंबर ऑफ Custom ड्यूटीज पढ़ेंगे under the customs act and customs tariff act. तो ये customs act as well as custom tariff act में बहुत सारी ड्यूटीज लगाई गई है on importation of goods as well as on export of goods. तो ये सभी ड्यूटीज हम आगे पढ़ेंगे। तो वो क्या कहते हैं, duties of customs including export duty. अब सर यहाँ पे स्पेशली क्यों कहा गया इंक्लूडिंग एक्सपोर्ट ड्यूटी, क्योंकि जब वो बात यहाँ कस्टम्स, ओके, जब वो यहाँ बात कस्टम्स की कर रहे हैं तो Custom जब भी वर्ड यूज होता है तो उसमें import as well as export दोनों भी इंक्लूड हो जाता है। तो वो स्पेशली एक्सपोर्ट ड्यूटी क्यों यहाँ पे स्पेशली यूज कर रहे हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ वो इसलिए यूज कर रहे हैं बेटा यहाँ पे एक्सपोर्ट ड्यूटी, क्योंकि जब भी बात कस्टम्स की आती है तो नॉर्मली आपके दिमाग में यह आता है कि चलो Custom यानी इंपोर्टेशन, इंपोर्टेशन पे टैक्स आएगा, पर ऐसा नहीं है बेटा। Okay, customs import as well as export दोनों पे भी आता है, लेकिन उन्होंने एक्सपोर्ट ड्यूटी यहाँ इसलिए कहा कि कहीं कोई कंफ्यूजन ना हो जाए, क्योंकि जब अगर सिर्फ इतना लिखते ड्यूटीज ऑफ कस्टम्स तो वो सिचुएशन में यहाँ पे ओके कहीं मिस इंटरप्रेट लॉ हो सकता था, और वो ये कि सिर्फ इंपोर्ट पे ही आता है, एक्सपोर्ट पे नहीं आता है। इसलिए स्पेसिफिकली उन्होंने लिखा कि Custom में हम एक्सपोर्ट ड्यूटी भी कवर कर रहे हैं और एक्सपोर्ट ड्यूटी पे भी टैक्स आएगा। तो ये एंट्री नंबर 83 मेरे साथ लर्न करना, हो सकता है एमसीक्यू क्वेश्चन इसके ऊपर आ जाए। तो एंट्री नंबर 83 आपको ये पावर देता है कि वो Custom ड्यूटी लगा सकता है, duties of custom including export duty. ठीक है, हम लिखेंगे entry, don't worry for that. तो यहाँ पे अब एक सवाल जो पूछा गया और मैं एक्सप्लेन करने वाला ही था, और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जो आगे मैं एक्सप्लेन करता हूँ अगर वो सवाल आपके दिमाग में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। सवाल ये कि सर, कौशिक का एक सवाल है, sir what is the difference between duty and tax? Okay, एंट्री नंबर 83 हमने देखी। चलो अब ये सवाल मैं लेने वाला था, देखो पीपीटी उसकी रेडी है, पर अगर ये पूछ लिया आपने तो ये मैं ले लेता हूँ। तो ड्यूटी और टैक्स में क्या डिफरेंस है, तो मैं ले लेता हूँ। ड्यूटी ये जो वर्ड है बेटा <clears throat> बताता हूँ Custom लॉ कैसे डेवलप हुआ। अब बात निकली है तो दूर तक जाएगी, ठीक है बेटा। क्या होता था <clears throat> पहले, ये customs law very old tax, बहुत पुराना टैक्स है। पहले आपको पता होगा सिस्टम ऑफ मोनार्की है, अलग-अलग राजाओं का अलग-अलग अपना किंगडम था, अपना अपना राज्य था। और जब कोई एक किंगडम से दूसरे किंगडम में कोई मर्चेंट है, बिजनेसमैन है, और वो मर्चेंट एक किंगडम से दूसरे किंगडम में बिजनेस करने जाता था, तो अ, जैसे ही वो अपने गुड्स लेके जाता था तो पहले वहाँ के राजा को जो है खुश करना पड़ता था, तो ही वो उसको लाइसेंस देता था, परमिशन देता था कि ठीक है तू मेरे टेरिटरी में आ रहा है, मेरे टेरिटरी में तेरे गुड्स बेच रहा है, तू कमा के जा रहा है, तो पहले मेरा लाइसेंस ले, मेरी परमिशन ले और तू बिजनेस कर। तो बेटा क्या होता था कि ये जो लोग हैं राजा को खुश करने के लिए कुछ गुड्स देते थे कि चलो आ, भाई अपने राजा को खुश करना है तो हमें परमिशन देगा बिजनेस करने के लिए, तो वो उनको क्या है गुड्स देते थे। तो ये जो गुड्स देने की प्रैक्टिस बन गई, ये उनकी ड्यूटी बन गई, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई कि चलो कुछ यहाँ पे उनको जो है यहाँ पे गिफ्ट देते हैं as a token of gratitude, और वो गिफ्ट देने का प्रैक्टिस बन गया ड्यूटी, और फ्यूचर में वो बन गया टैक्स। कस्टम्स क्या है? कस्टम्स का डिक्शनरी मीनिंग लो तो ट्रेडिशन, वो ट्रेडिशन बन गया कि भाई कोई दूसरे के टेरिटरी में जा रहा है तो वो एक ट्रेडिशन था कि वहां के जो गवर्निंग बॉडी है उसको कुछ दिया जाए, और वो बन गया टैक्स। तो ड्यूटी वर्ड वहां से आया। ड्यूटी वर्ड जनरली जो है गुड्स पे यूज किया जाता था, कम ऑन, गुड्स पे यूज किया जाता था। एक था यहाँ पे Custom ड्यूटी और दूसरा था एक्साइज ड्यूटी। अब एक्साइज ड्यूटी के बारे में आपने इंटर या आईपीसी लेवल पे पढ़ा होगा, पर हमको उसका ज्यादा डिटेल में जाना नहीं है, अब तो हमें जीएसटी लॉ पढ़ना है। तो ड्यूटी वर्ड जनरली गुड्स से रिलेटेड यूज किया जाता था। Duty nothing but tax, I repeat, duty nothing but tax, लेकिन गुड्स से रिलेटेड यूज किया जा रहा है। और अदर देन गुड्स के लिए टैक्स यूज होता था, जैसे इनकम टैक्स है, उसके बाद में सेल्स टैक्स। सेल्स टैक्स था गुड्स पे, पर उसका प्राइमरी इवेंट सेल था, सेकेंडरी इवेंट गुड्स था। लेकिन कस्टम्स अगर हम पढ़ेंगे तो कस्टम्स का प्राइमरी इवेंट गुड्स है, सेकेंडरी इंपोर्ट एक्सपोर्ट है। तो what ever it may be, इसकी टेक्निकलिटी में आपको नहीं जाना है, लेकिन हाँ ड्यूटी वर्ड जनरली कमोडिटी से रिलेटेड यूज किया जाता था और टैक्स अदर देन यहाँ पे कमोडिटी। लेकिन जीएसटी आने के बाद ये डिफरेंस को इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा, क्योंकि जीएसटी भी टैक्स गुड्स पे है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स हो गया है। तो अब ये डिफरेंस को इतना इंपॉर्टेंस मत देना, कब ड्यूटी का है कब टैक्स का है। पर इन जनरल सेंस कहीं डिफाइन नहीं हुआ है, पर इन जनरल सेंस जब कोई टैक्स कमोडिटी पे लगाया गया पुराने टाइम पे तो वह ड्यूटी यूज किया गया, क्योंकि हमारे बहुत से वर्ड ब्रिटिश लॉ से आए हैं, तो यहाँ पे इंग्लैंड के जो लॉ थे उसमें ड्यूटी वर्ड यूज किया जाता था और बाकी टैक्स। चलो इसको ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करता हूँ, फटाफट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बेटा हम आते हैं कस्टम्स एक्ट 1962। तो अब एंट्री नंबर 83 लिस्ट 1 आर्टिकल 246, ठीक है, इसमें अथॉरिटी मिल गई। और क्या अथॉरिटी मिल गई? कस्टम्स एक्ट 1962, यहाँ पे ये है, सॉरी बेटा, कस्टम्स एक्ट 1962, ये लॉ बनाने की अथॉरिटी यहाँ पे मिल गई। और एंट्री नंबर 83 के तहत हम ये एक्ट बना रहे हैं और वो एक्ट का नाम है customs act 1962। Done, yes और नो? चलो अब इसमें बेटा आपको ऑब्जेक्ट, स्ट्रक्चर, हिस्ट्री, आपका क्या ऑब्जेक्ट है, क्या स्ट्रक्चर है, मतलब ये Custom एक्ट का क्या ऑब्जेक्ट है, क्या स्ट्रक्चर है, इसकी क्या हिस्ट्री है, इसके बारे में डिस्कशन हम करेंगे। अगर पहली बात हम देखें तो Custom एक्ट का जो ऑब्जेक्ट है to regulate import export procedure, मतलब यहाँ पे हर गुड्स इंडिया में कैसे इंपोर्ट होगा, कैसे एक्सपोर्ट होगा, उसकी कंप्लीट प्रोसीजर कैसी होगी, वो पूरा कंट्रोल करता है कस्टम्स एक्ट। इसमें मैं आपको हर एक बात बताऊंगा कि इंपोर्टेशन करते वक्त क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको फाइल करना है, अपनी कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ फुलफिल करना है, इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे customs act. To regulate import export procedure. Second, to prevent domestic industry from dumping. I repeat, to prevent domestic industry from dumping मतलब क्या? डंपिंग मतलब throwing the product in the market at very low price. I repeat, throwing the product in the market at very low price, तो उसको कहते हैं डंपिंग। तो आज आप देख रहे हो फॉरेन कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, स्पेशली चाइना की हम बात करें तो चाइना से फॉरेन कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, कोरिया से ज़्यादा है। तो यहाँ पे ये अपना प्रोडक्ट इतने कम प्राइस में इंडिया में डंप कर रहे हैं, तो डोमेस्टिक इंडस्ट्री कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो ऐसे सिचुएशन में, और कोविड में आपने देखा कि चाइना ने अपने आप को रिकवर कर लिया, ओके, और वो यहाँ पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली कंपनी पे कंट्रोल कर रहे हैं, अपना प्रोडक्ट जो है डंप कर रहे हैं, मास्क डंप कर रहे हैं, सैनिटाइजर डंप कर रहे हैं, हो सकता है आगे वैक्सीन डंप कर रहे हैं। तो वो इतने लो प्राइस में, इतने कम प्राइस में इंडिया में डंप कर देते हैं कि इंडियन मार्केट ही डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो हमारा इंडियन मार्केट डिस्ट्रॉय नहीं होना चाहिए, तो उसको कंट्रोल करने का पूरा पावर Custom एक्ट को दिया है। तो Custom एक्ट में इस सिचुएशन को कैसे कंट्रोल किया जाता है, तो Custom एक्ट में इसके ऊपर anti dumping duty, safeguard duty, specific safeguard duty, okay, ऐसे अलग अलग टाइप की अलग अलग सिचुएशन में ड्यूटीज लगाई जाती है और इस तरह से ओके हमारे डोमेस्टिक इंडस्ट्री को यहाँ पे प्रिवेंट किया जाता है। तो ये जो है prevent the domestic industry from dumping, इसके बारे में डिफरेंट ड्यूटीज हम पढ़ेंगे। और थर्ड है बेटा टू कलेक्ट रेवेन्यू, मतलब ओके ड्यूटी कलेक्शन भी, यानी गवर्नमेंट कहती है कि चलो भाई रेगुलेट करते करते और प्रिवेंट करते करते कोई पैसा मिल जाए तो पैसा किसको अच्छा नहीं मिल लगता है। और ऐसा है गवर्नमेंट का है कि भाई तुम इंडिया में इंपोर्ट कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, तुमको मिला तो हमको भी चाहिए, ठीक है, कि भाई तुम बिजनेस कर रहे हो, तुमको पैसा मिला तो हमको भी चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे टू कलेक्ट रेवेन्यू, एक बात को ये मेन ऑब्जेक्ट है उनका रेवेन्यू, बाकी तो ठीक है, पर मैंने तीसरा लिखा क्योंकि देखो पैसा देखो स्टार्ट में नहीं लिखना, आखिरी में लिखना, तो, आ, वो पैसे वाला आदमी नहीं लगता है। तो चलो जो what it may be to collect the revenue. तो ये था object, to regulate import export procedure, to prevent domestic industry from dumping and to collect revenue. Next बेटा यहाँ पे हम बात करेंगे स्ट्रक्चर। ओके, स्ट्रक्चर में हम बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। ओके भाई, Custom एक्ट का स्ट्रक्चर क्या है? पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जिसमें एंट्री नंबर 83, तो एंट्री नंबर 83 ये ओके सोर्स एंट्री है, ये एम्पावर करती है for levy of custom duty. फिर हम देखेंगे एक्ट, रूल्स, नोटिफिकेशन, सर्कुलर। पर मैं मोस्टली कहूँ कि आपको हमें एक्ट ही डिटेल में देखना है। रूल्स में सिर्फ वैल्यूएशन रूल्स, बैगेज रूल और ड्यूटी ड्रॉबैक रूल, ये जो मेजर रूल्स हमारे सिलेबस में है। रेगुलेशन और सर्कुलर बहुत कम है, मतलब नहीं के बराबर है। तो यहाँ पे पर सर ये एक्ट क्या होता है, रूल्स क्या होते हैं, सर्कुलर क्या होते हैं, तो इसके बारे में हम आगे थोड़ा डिस्कशन करेंगे regarding to object and structure. तो चलो दोस्तों, आ, थोड़ा ब्रेक चाहिए, यस और नो? ब्रेक चाहिए आपको? बोलो फटाफट, फिर आगे कंटिन्यू करेंगे ब्रेक के बाद। आयुष नो? अरे बाप रे, इतना इंटरेस्ट आ गया आपको कि ब्रेक नहीं चाहिए। सुनैना भी नो कह रही है, लेकिन मुझे ब्रेक चाहिए, मैं कंटिन्यूस डेढ़ घंटे से बोल रहा हूँ। चलो तो हम यहाँ पे आ, दस से पंद्रह मिनट का ब्रेक लेते हैं और फिर कंटिन्यू करते हैं। पर मजा आ रहा है? यस बोलो, मजा आ रहा है? सो तो नहीं रहे हो ना आप? <laughs> चलो चलो, मजा आ रहा है ना? चलो ठीक है, ओके। तो ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आगे आगे देखो होता है क्या, ठीक है। <clears throat> चलिए, आ, आप में से कुछ स्टूडेंट्स ये पूछ सकते हैं कि सर क्या हमें ये लिखना ज़रूरी है, ऑब्जेक्ट क्या है, स्ट्रक्चर क्या है? तो मैं ये कहूँगा कोई ज़रूरत नहीं है लिखने की, सिर्फ समझ लो। आगे स्ट्रक्चर मैंने दिया हुआ है हमारे नोट्स में, हम उसको डिस्कस भी करेंगे। और उसके बाद में हिस्ट्री, तो somewhat history about customs act 1962 short में मैं थोड़ा आपको समझा देता हूँ।
इसकी हिस्ट्री क्या है, चलिए देखते हैं। यहाँ दोस्तों अगर हम हिस्ट्री के बारे में बात करें तो Custom एक्ट में 1962 के पहले तीन अलग-अलग एक्ट थे। जैसे आप देखते हो तो 1962 आपको यहाँ दिख रहा है, पर पहले तीन अलग-अलग एक्ट थे और तीनों एक्ट को मर्ज करके बनाया गया Customs एक्ट 1962। फिर बात हम करेंगे ग्लोबल एंड डब्ल्यूटीओ पॉलिसीज, और तीसरा आ, थोड़ा स्मगलिंग, हवाला माफिया Custom में पहले कैसा होता था और इसको किस तरह से रोका गया, तो इसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करेंगे। ठीक है, सो दोस्तों देखो यहाँ पे अगर मैं डिस्कशन के लिए लूँ, 1962 के पहले इंडिया में तीन एक्ट थे। चलो फटाफट इधर देखो, 1962 के पहले इंडिया में तीन एक्ट थे। एक था इनलैंड बॉन्डेड वेयरहाउस एक्ट, दूसरा सी कस्टम्स एक्ट और तीसरा लैंड Custom स्टेशन एक्ट। अब मैं एक बहुत बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता हूँ, और मेरा बेसिक क्वेश्चन ये है कि बताओ इंडिया में अगर गुड्स इंपोर्ट करना है या एक्सपोर्ट करना है तो कितने मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हो सकते हैं? फटाफट बताओ कितने मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट हो सकते हैं? एक बाय एयर जो आपको यहाँ दिख रहा है, दूसरा बाय सी रूट जो आपको दिख रहा है, और तीसरा, मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूँ फटाफट, और तीसरा बेटा okay by land route. Land route में रेलवे या फिर ओके ट्रक वगैरह से इंडिया में इंपोर्ट होगा। तो ये तीन नॉर्मली मेजर रूट होते हैं जिससे इंडिया में इंपोर्ट होता है। हाँ, और आप पाइपलाइंस भी कह सकते हो, जैसे पाइपलाइन ऑयल वगैरह इंपोर्ट किया जाता है तो पाइपलाइन वगैरह ये भी हो सकता है जो बाय सी रूट लाया जाता है। तो मेजर तीन रूट होते हैं, air, water and land route. ठीक है, तो 1962 के पहले क्या था, 1962 के पहले यहाँ पे जो गुड्स बाय एयर इंपोर्ट हो रहा था उसके लिए separate act inland bonded warehouse, लिखना नहीं है, लिखना नहीं है, सिर्फ जानकारी, इनलैंड बॉन्डेड वेयरहाउस एक्ट। जो गुड्स बाय सी रूट आ रहा है उसके लिए सी Custom स्टेशन एक्ट, ओके, और जो बाय लैंड आ रहा है तो लैंड Custom स्टेशन एक्ट। यानी ऐसे तीन अलग अलग एक्ट थे, तीन अलग अलग ऑफिसेस थे, तीन अलग अलग एडमिनिस्ट्रेशन थे। लेकिन 1962 में ये सोचा गया कि यार ये ऐसे तीन एक्ट रखने की क्या जरूरत है, तीनों भी कस्टम्स को कंट्रोल करते हैं, क्यों ना तीनों को मर्ज कर दिया जाए और तीनों को मर्ज करके एक ही लॉ बनाया जाए जिसका नाम होगा Custom एक्ट 1962। तो 1962 में एक बहुत बड़ी स्टेप ली गई और 62 में ये स्टेप में तीनों एक्ट मर्ज कर दिए। इसका मतलब 62 के पहले Custom ड्यूटी थी, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट का राज था तब भी Custom ड्यूटी थी, लेकिन यहाँ पे ओके 62 में तीनों को मर्ज कर दिया दोस्तों, और तीनों को मर्ज करके एक ही लॉ बनाया ऑन इंपोर्ट एक्सपोर्ट, और वो है Custom एक्ट 1962। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी मैं Custom एक्ट 1962 में कोई भी प्रोसीजर या कोई भी यहाँ पे कंसेप्ट एक्सप्लेन करूंगा तो आपको तीनों कॉन्टेक्स्ट में देखना है। तीनों कॉन्टेक्स्ट में देखना है मतलब क्या? मतलब आपको by air, by sea route और बाय लैंड रूट, ये तीनों कॉन्टेक्स्ट में आपको पढ़ना है। Okay, customs act, is it clear बेटा? कम ऑन, ये बात आई समझ में? चलिए डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं यहाँ पे। तो अब तीनों एक्ट को मर्ज कर दिया और बना customs act 1962। Okay, custom act 1962। अब थोड़ा मैं आपको ये भी बता दूं कि आज मैं जैसे हिस्ट्री बता रहा हूँ, वैसे हो सकता है 25 साल बाद ये हिस्ट्री बताऊंगा कि पहले एक्साइज भी था, फिर वैट भी था, फिर सीएस भी था, फिर सब VAT, CST, excise, service tax merge करके जीएसटी बनाया गया और जीएसटी 2017 लाया गया, एक बहुत अच्छा मॉडल बनाया गया। ये हिस्ट्री में आज के 25 साल बाद आपके जो आर्टिकल हो गए, हो सकता है उन आर्टिकल को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूँ तो आप, आपके आर्टिकल बड़े खुश हो जाएंगे और आ जाएंगे और कहेंगे कि आज ना सर ने बहुत अच्छी हिस्ट्री बताई। तो आप पूछोगे भाई किसके पास क्लास लगाई, तो वो कहेंगे मैंने अपना नाम नहीं लिया, ठीक है, तो what it may be, just kidding. तो यहाँ पे ये था regarding to the first history about customs act कि ये Custom एक्ट 1962 में कैसे बना। दूसरा बेटा मैं थोड़ा ग्लोबल पॉलिसी के बारे में बात करता हूँ, डब्ल्यूटीओ एंड ग्लोबल पॉलिसी। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि इंडिपेंडेंस के पहले यहाँ पे इंपोर्ट ड्यूटी जो रेट थे वो 5% थे। आई रिपीट, इंडिपेंडेंस के पहले कस्ट इंपोर्ट ड्यूटी जो रेट थे वो कितने थे? 5% ब्रिटिश गवर्नमेंट में। लेकिन जैसे इंडिपेंडेंस मिला हमारा Custom ड्यूटी रेट शूट हो गया और वो जो है 300% ऑन गुड्स। यानी जस्ट इमेजिन, यानी इंडिपेंडेंस के पहले 100 रुपए का गुड्स अगर आप लाते हो तो वो 100 रुपए के गुड्स पे सिर्फ 5 रुपया Custom ड्यूटी थी। लेकिन ओके जैसे ही हमको इंडिपेंडेंस मिला हमने Custom ड्यूटी रेट सब्सटेंशियली बढ़ा दिए, ओके तो अनप्रेसिडेंट लेवल पे बना, बढ़ा दिए और 300% कर दिया। मतलब 100 रुपए का गुड्स होगा तो Custom ड्यूटी ही 300 रुपए होगी। हाँ, Custom ड्यूटी 300 रुपए, हाँ 300 रुपए Custom ड्यूटी, यानी ओके 100 प्लस 300 400 रुपए उसकी लैंडिंग प्राइस होगी। सर इतना क्यों बढ़ाया, सडनली इतना शॉर्ट क्यों किया? आपके इसमें सवाल आएगा कि सर वाई, ओके इतना क्यों बढ़ाया गया? तो बेटा यहाँ पे इसको इसलिए इतना बढ़ाया गया क्योंकि इसके पीछे दो रीजन थे। एक, scarcity of foreign exchange reserve, हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज नहीं था, ध्यान से देखना, हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज नहीं था। भाई फॉरेन एक्सचेंज क्यों चाहिए? क्योंकि जब गुड्स इंपोर्ट होता है तो उसके पेमेंट फॉरेन एक्सचेंज में होते थे और इंडियन इंडिया को जस्ट अभी अभी इंडिपेंडेंस मिला था, पैसा कहाँ था हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज में। तो ऐसे सिचुएशन में ओके हम फॉरेन करेंसी में पे ही नहीं कर सकते थे, तो वो केस में हमें इंपोर्ट को कहीं तो भी इनडायरेक्टली रोकना पड़ा। और हमने इनडायरेक्टली कैसे रोका इंपोर्ट को? तो हमने Custom ड्यूटी बहुत बढ़ा दी उसके ऊपर 300%, बहुत सारे गुड्स 300% पे थे।
एज वेल एज हमने लाइसेंस भी रख दिए। मतलब इंडिया में कोई भी ऐसे इंपोर्ट नहीं कर सकता था। अगर इंडिया में इंपोर्ट करना है तो उसके पास लाइसेंस होना जरूरी था। आज ठीक है, आज आप अमेजॉन से कुछ लिमिट तक इंपोर्ट कर सकते हो, एक सर्टन लिमिट तक इंपोर्ट कर सकते हो, पर पहले ऐसा नहीं था। पहले जब भी किसी को कुछ भी इंपोर्ट करना है तो 1992 के पहले लाइसेंस होना जरूरी था। आज भी बहुत से केसेस में लाइसेंस है, लेकिन 90% केसेस फ्री इंपोर्ट में है। थोड़ा मैं बाद में समझाऊंगा आपको। तो लाइसेंस रख दिया, कस्टम्स ड्यूटी बहुत ज्यादा बढ़ा दी, उसके वजह से क्या है, इनडायरेक्टली Custom पे इंपोर्ट पे कंट्रोल कर दिया इंडियन गवर्नमेंट ने, क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज नहीं था। और दूसरा मेन रीजन, मेन रीजन ये था बेटा, क्या मेन रीजन था? To protect domestic industry from foreign competition. अब to protect domestic industry from foreign competition मतलब क्या? क्योंकि देखो अभी अभी इंडिपेंडेंस मिला था, अगर हम हमारे डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट नहीं करते थे, ध्यान से सुनना, डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट नहीं करते थे तो वो सिचुएशन में फॉरेन कंपटीशन डोमेस्टिक इंडस्ट्री को डेवलप कभी नहीं होने देती थी। जैसा दुबई, दुबई की खुद की डोमेस्टिक इंडस्ट्री डेवलप ही नहीं हो पाई, पूरा यूएस का कंट्रोल है वहां पे इंडस्ट्रीज पे। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए, अब ठीक है, अभी अब वो धीरे धीरे डेवलप कर रहे हैं, लेकिन नो डाउट बहुत बड़ा यूएस का इन्फ्लुएंस है दुबई में, हमको उसके डिटेल में नहीं जाना है। तो डोमेस्टिक इंडस्ट्री को अगर बढ़ावा देना है, आगे बढ़ाना है, तो हमें फॉरेन गुड्स को रोकना पड़ेगा, फॉरेन कंपटीशन को रोकना पड़ेगा। ये दो मेन रीजन थे जिसके वजह से Custom ड्यूटी 3% थी और दूसरा कस्टम्स लाइसेंस थे। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट बेटा थोड़ा और इसकी हिस्ट्री में आगे बढ़ते हैं, लेकिन हाँ अब थोड़ा मैं आपको ये, ये समझा देता हूँ। आ, नीचे का स्लाइड शायद आपको नहीं दिख रहा होगा, पर मैं थोड़ा ये, ये स्लाइड को समझा देता हूँ। और वो इस तरह से बेटा कि आ, जैसे पहले इनिशियल स्टेज पे 300% Custom ड्यूटी थी, और फिर 1992 में जब इकोनॉमिक रिफॉर्म हुआ तो रिफॉर्म के बाद Custom ड्यूटी उन्होंने 300% से कम करना चालू कर दिया। आज का पीक Custom ड्यूटी रेट शायद स्लाइड में नहीं दिखेगा, लेकिन मैं बता देता हूँ, आज का पीक Custom ड्यूटी रेट बेटा 10% है, यानी मैक्सिमम Custom ड्यूटी जो लगेगी वो 10% लगेगी। तो सर ऐसा क्या हुआ कि 300% इनिशियल पहले 40-42 साल हमने ओके यहाँ पे 300% जो है Custom ड्यूटी लगाई और उसके बाद Custom ड्यूटी जो हमने 10% पे लेके आ गए। ऐसा क्या रीजन था, इतनी Custom ड्यूटी क्यों हमने कम कर दी? तो उसका बेटा कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस मैं यहाँ डिस्कस करना चाहूंगा। एक तो डब्ल्यूटीओ पॉलिसी, दूसरा फॉरेन कंपटीशन के वजह से हमें कि इंडियन डोमेस्टिक इंडस्ट्री को भी कंपटीशन में लाना पड़ा। और तीसरा जो है कंट्रोल ऑन स्मगलिंग एंड हवाला। अब सबसे पहले बात करते हैं हम डब्ल्यूटीओ पॉलिसी पे। ओके, डब्ल्यूटीओ क्या पता है आपको डब्ल्यूटीओ क्या होता है? बेटा फाइनल लेवल पे हो, नालायकी मत करना। ओके, नालायकी मेरा फेवरेट वर्ड है, मैं प्यार से बोलता हूँ, डन। तो यहाँ पे डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, पहले इसका नाम था GATT, general agreement of tariff and trade. Okay, तो क्या था, एक ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, ओके, जिसमें इंडिया फाउंडर मेंबर था, गैट के गैट और अब बना वो डब्ल्यूटीओ। तो क्या हुआ कि ये ऑर्गेनाइजेशन ये थे कि इंटरनेशनल जितने भी ट्रेड होते हैं और इंटरनेशनल टेरिफ जो होते हैं इसको, ओके, तो ये जो इंटरनेशनल जितने भी ट्रेड होते हैं बेटा, और यहाँ पे टेरिफ जो है ये कॉमन रखे जाए, यानी ऑल ओवर वर्ल्ड, ओके, एक में कंट्री में ट्रेड करने के लिए कॉमन पॉलिसीज रखी जाए, कॉमन रेट रखे जाए, तो उसके लिए गैट ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी और बाद में वो डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बनी। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का कंटिन्यूअस इंडियन गवर्नमेंट पे प्रेशर था 1992 के पहले कि देखो आप फाउंडर मेंबर हो, गैट के हो, और डब्ल्यूटीओ तो 1995 में बना, पर पहले गैट का जो कंटिन्यूअस प्रेशर था और वो ये प्रेशर था कि आप मेंबर हो, आप अपनी पॉलिसी जो है ओके कॉमन टैरिफ पे लाओ, कॉमन पॉलिसीज पे लाओ। जैसे आपके गुड जब हमारे कंट्री में आते हैं तो हम क्या रेट लगाते हैं, दस परसेंट बीस परसेंट, और हमारे गुड जब आपके कंट्री में आते हैं तो आप तीन सौ परसेंट रेट लगाते हो। ये कहाँ की इंसाफ हुआ, ये तो बड़ी नाइंसाफी हुई। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे आप जो रेट जो है इतने मत करो। तो इंडियन गवर्नमेंट मान नहीं रही थी 1992 में, क्योंकि हम क्लोज इकोनॉमी में चल रहे थे, हम बहुत डर से चल रहे थे, तो इंडियन गवर्नमेंट जो है मान नहीं रही थी। तो फिर क्या होता था, बहुत सी foreign government specially Indian goods पे एक्स्ट्रा ड्यूटीज लगा के रखती थी, क्योंकि वो कहती थी इक्वल ट्रीटमेंट नहीं है। जबकि डब्ल्यूटीओ की पॉलिसी या गैट की पॉलिसी थी कि अक्रॉस द कंट्रीज सभी एक में के गुड्स को इक्वल ट्रीटमेंट दे, और यहाँ इक्वल ट्रीटमेंट बिल्कुल नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में हम भी एक्स्ट्रा ड्यूटी लगाए के, तो इसके वजह से क्या हुआ कि हमारे गुड्स की पहचान बाहर इतनी ज़्यादा बनी नहीं, और बाहर इतनी ज़्यादा हेवी ड्यूटी लगा दी कि इंडियन इंडस्ट्री कभी डेवलप हो नहीं पाई, क्योंकि यहाँ से वो एक्सपोर्ट ही नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि बाहर लोगों ने हेवी ड्यूटी लगाया, डब्ल्यूटीओ का प्रेशर कंटिन्यूअस था कि ड्यूटी कम करो। दूसरा मैं बता देता हूँ बेटा, वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक भी कंटिन्यूअस यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट पे यहाँ प्रेशर डाल रही थी कि आप अपनी पॉलिसी ओपन करो, कस्टम्स के लाइसेंस खत्म करो और फ्री ट्रेड होने दो, और उसके बाद में ड्यूटी भी कम करो। तो वर्ल्ड बैंक इसलिए हमारे पे प्रेशर डाल रही थी कि हमने वर्ल्ड बैंक से बहुत ज़्यादा बोरोइंग करके रखी थी और कि ह्यूज लोन था। अरे हमारी तो सिचुएशन 1992 में ऐसी थी कि वर्ल्ड बैंक की इंस्टॉलमेंट देने के लिए बोरो करते थे। तो वर्ल्ड बैंक का बहुत ट्रिमेंडस प्रेशर था, और वर्ल्ड बैंक का नो डाउट अमेरिका का इन्फ्लुएंस था, बहुत से यूरोपियन कंट्रीज का इन्फ्लुएंस था। और क्या हुआ था कि एटीज़ में यूरोपियन कंट्री में यहाँ पे आ, थोड़ा रेस, सीवियर रेसेशन, थोड़ा नहीं सीवियर रेसेशन आ गया था। वहाँ प्रोडक्ट की डिमांड क्रिएट ही नहीं हो रही थी। अब उनको दो मार्केट बड़े लुक्रेटिव लग रहे थे, इंडिया और चाइना। अब इंडिया जो है वो क्लोज में चल रहा है, चाइना भी बहुत दिनों तक क्लोज पॉलिसी में चला। तो यहाँ एक तरह से इंपोर्ट बैन ही था, एक तरह से बैन था, डायरेक्ट बैन नहीं था। कि एक तरह से कैसे बैन था, हेवी Custom ड्यूटी और लाइसेंस रखे हुए थे। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ दोस्तों इंडिया में कैसे वहाँ से गुड्स भेजे जाए, बहुत सी यूरोपियन कंट्रीज ओके यहाँ पे यूएसए वगैरह जो है ये इंडिया में अपने प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहते थे क्योंकि बड़ा लुक्रेटिव मार्केट था और बहुत बड़ा मार्केट था। तो वो लॉन्च ही नहीं कर पा रहे थे, वो इंडिया में गुड्स एक्सपोर्ट ही नहीं कर पा रहे थे। तो वर्ल्ड बैंक के थ्रू यहाँ पे प्रेशर लाया गया, क्योंकि हम हमने बहुत सारा लोन लेके रखा था, तो वर्ल्ड बैंक के थ्रू प्रेशर लाया गया कि नहीं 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 ओके यहाँ पे फोर्स करो इंडियन गवर्नमेंट को। 1992 में तो सिचुएशन उन्होंने ऐसी कर दी थी यहाँ पे दोस्तों कि लोन नहीं देंगे अगर तुमने पॉलिसी ओपन नहीं किया, अगर तुमने Custom ड्यूटी रेट कम नहीं किया, तो अगर तुमने अपनी इकोनॉमी ओपन नहीं की। तो अब हमारी सिचुएशन तो ऐसी थी कि हम इंस्टॉलमेंट देने के लिए लोन निकालते थे। तो सच में उन्होंने बोरोइंग्स बंद कर दी, लोन देना बंद कर दिया, सॉरी लोन देना बंद कर दिया। तो ऐसे एक स्टेज ऐसी आई थी, मुझे याद है मनमोहन, यहाँ पे मनमोहन सिंह जी फाइनेंस मिनिस्टर थे, नरसिंह राव गवर्नमेंट में, नरसिंह राव जी ये जो है प्राइम मिनिस्टर थे, कि आ, यहाँ पे हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व सिर्फ नेक्स्ट 14 डेज का था। आज हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बहुत स्ट्रांग है, पर तब ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि हमने गोल्ड जो है, गोल्ड यहाँ पे मॉर्गेज कर दिया था वर्ल्ड बैंक के पास। उसके बाद 14 डेज का सिर्फ हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था। तो इतना प्रेशर डाला गया कि हमें इकोनॉमी ओपन करनी पड़ी और Custom ड्यूटी जो है बेटा हमें कम करने पड़े। और एक बात आपको ये भी कहूँ कि मनमोहन सिंह बहुत अच्छे फाइनेंस मिनिस्टर थे, बहुत अच्छे इकोनॉमिस्ट है, बहुत अच्छे प्राइम मिनिस्टर थे या नहीं थे मैं उसके बारे में कोई कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन नो डाउट बहुत अच्छे इकोनॉमिस्ट है। तो वो खुद भी चाहते थे कि इंडियन इकोनॉमी ओपन हो, और वो राजीव गांधी गवर्नमेंट से फोर्स कर रहे थे कि इंडियन इकोनॉमी ओपन की जाए। उनके बहुत सारे रीजन थे, उसमें से एक मेन रीजन ये था कि जब तक फॉरेन कंपटीशन इंडियन इंडस्ट्री को नहीं मिलती है और कि इंडियन इंडस्ट्री नहीं सुधरेगी। क्योंकि क्या था कि इंडिया का गुड्स बाहर एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है, और क्या एक्सपोर्ट हो रहा है, जूट या कुछ गिने चुने गुड्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं जिसमें हमारा नाम भी नहीं हो रहा है, और इंडियन गुड्स को एज अ पुअर क्वालिटी के साइन वर्ल्ड में माना जा रहा है। तो वो ये देख रहे थे कि यहाँ पे इंडियन इंडस्ट्री बिल्कुल केयरलेस है, निग्लिजेंट है, वो फॉरेन मार्केट देख ही नहीं रही है, और फॉरेन में भी हमारे गुड्स पे बहुत सारा हेवी ड्यूटी लगाने की वजह से वो एक्सपोर्ट भी नहीं कर पा रहे हैं। तो वो ये देख रहे थे कि इंडियन इंडस्ट्री सिर्फ इंडिया में मार्केट चला रही है, मोनोपोली कर रही है, और कुछ गिने चुने इंडस्ट्रियलिस्ट ओके टाटा बिरला वगैरह ये इंडिया में बिजनेस कर रहे हैं, क्वालिटी पे ध्यान नहीं है, प्रोडक्शन कैपेसिटी पे ध्यान नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में इंडियन इंडस्ट्री, फिर वो गुड्स में हो या सर्विसेज में हो, इनको मार्केट कॉम्पिटिशन आनी ही चाहिए।
ओके, इनको मार्केट कंपटीशन आनी चाहिए, ओके, इकोनॉमिक ग्लोबल होनी चाहिए, ओके, और सही कहा यहाँ पे कमल ने, ग्लोबल और लिबरल भी होनी चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में 1992 में या ओके नरसिंह राव गवर्नमेंट में मनमोहन सिंह, इन्होंने बहुत बड़े डिसीजन लिए। और आपको सो क्या <coughs> सॉरी, आपको सही कहूँ क्या, कंपटीशन चाहिए बेटा तो ही आदमी सुधरता है। ओके, बिना कंपटीशन तो मोनोपोली करता है, पर कंपटीशन रही तो ही वो अपने आप को इंप्रूव कर सकता है। तो ये, ये आपको एक बात बता दूं, मैंने ये देखा है और इंडियन इंडस्ट्री कैसे डेवलप हुई, ओके, थोड़ा एक एग्जांपल से बताना चाहूँगा। 1997 की बात है, 1997 की बात है, बैंक में लोन इजीली नहीं मिलते थे और नेशनलाइज बैंक थी, गवर्नमेंट बैंक्स थी, ओके, फिर एसबीआई को या महाराष्ट्र में बैंक ऑफ महाराष्ट्र को, तो ये नेशनलाइज बैंक में अगर आपको छोटा सा पच्चीस हज़ार का भी लोन लेना रहा ना, तो वहाँ मैनेजर अपने आप को किंग समझता था, और मैनेजर तो छोड़ो, वहाँ प्यून भी अपने आप को किंग समझता था। मुझे याद है मैं अपने पापा के साथ जब होम लोन निकालने गया था, पचास हज़ार का होम लोन था, और होम लोन निकालने पापा के साथ ऐसे ही गया था, मैं कुछ सेवन एट में होगा, ऐसे ही गया था, तो वहाँ का प्यून भी अपने आप को किंग समझता था और कि लाइन में खड़े रहो, मोनोपोली चल रही है, तो उनकी ह्यूमिलेटिंग ट्रीटमेंट हमको होती थी। और फिर मैनेजर से पचास हज़ार का लोन लेना है तो उसको घर पे खाना खाने बुलाओ और दो यहाँ उनके पीछे लगो। लेकिन आज देखो जब कंपटीशन आई, ओके, फॉरेन बैंक्स इंडिया में आई या फिर इंडियन बैंक्स प्राइवेटाइज हुई, तो ऐसे सिचुएशन में बहुत सी private bank like H D F C, I C I C I, ये बैंक जब ओके आई और कंपटीशन मिला नेशनलाइज बैंक को, तो आज का सिनारियो देखो, जब आप बैंक में जाते हो ओके, तो एक रिसेप्शनिस्ट आती है, कहती है मे आई हेल्प यू, ऐसा लगता है अरे बाप रे कुछ तो हो गया। तो इन सिंपल वर्ड मैं आपको इतना कहना चाहूँगा कि यस, कंपटीशन से आदमी सुधरता है। और आज देखो एस बी आई की प्रोडक्ट्स देख लो, ठीक है कितना भी क्या तो गवर्नमेंट बैंक है, नेशनलाइज बैंक है, पर इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा है। बहुत से यहाँ पे बैंक्स में उन्होंने अपने आप को बहुत इंप्रूव किया है। दूसरा मैं बताता हूँ, टेलीकॉम सेक्टर रिवॉल्यूशन हो गया, रिवॉल्यूशन। पहले बीएसएनएल और एमटीएनएल के कनेक्शन दो-दो साल नहीं मिलते थे और जिसके आप फ़ोन है उसको रिच पर्सन माना जाता था, ओके। और मुझे याद है कि हमारे बाजू में जो ओके थोड़ी रिच फैमिली थी, उनके यहाँ फ़ोन था और तो हम उनसे संबंध जो है बहुत अच्छे बना के रखते थे कनेक्शन। क्यों? क्योंकि हमारे कॉल वहाँ आते थे। और फ़ोन को ऐसा पहली बार जब मेरे यहाँ फ़ोन आया तो मैं उसको दस बार उठा के देखा कि चलो मेरे यहाँ फ़ोन है। तो पहले यहाँ पे क्या था कि मोनोपोली थी, कस्टमर बेस्ड सर्विसेज नहीं थे। आज देखो, आज रिवॉल्यूशन हो गया है। या आज आपके पास ओके दो दो मोबाइल है और हर मोबाइल में दो दो सिम कार्ड है, एक इसके लिए एक उसके लिए, सर उसके लिए, अब वो आप समझ लो। तो अब इन सिंपल वर्ड बेटा मैं आपको इतना कहना चाहूँगा कि बहुत रिवॉल्यूशन हो गया, और ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने इकोनॉमी ओपन की, हम लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन ये पॉलिसी पे हमने वर्क किया 1992 के बाद।
और यस सही कहा, ओके कमल, आज तो पकड़ पकड़ के लोन देते हैं, प्री अप्रूव्ड लोन जो है, ओके आपको पहले ही प्री अप्रूव्ड लोन हो जाते हैं, तो व्हाट एवर इट में भी। तो ये था रिगार्डिंग टू बेटा, जहाँ तक देखा जाए यहाँ पे कंपटीशन होना जरूरी था। और मेन दूसरा एक रीज़न कि हमने Custom ड्यूटी रेट और इंपोर्ट लिबरल क्यों किया, स्मगलिंग एंड हवाला। सिक्सटीज़ में, फिफ्टीज़, सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ में इतना स्मगलिंग हुआ, और स्मगलिंग क्यों नहीं होगा, तीन सौ परसेंट कस्टम्स ड्यूटी, ओके तो लोग स्मगलिंग ही करेंगे। ओके आपको याद होगा कि पहले आ, यहाँ पे दाऊद के पहले जो है स्मगलिंग जो था, फिर दाऊद आया स्मगलिंग में एंड एक्सेट्रा। सेवेंटीज़ एटीज़ में तो बहुत ज़्यादा हुआ। अगर आपको याद होगा तो पहले मूवीज़ भी ऐसी बनती थी, विलन कौन था, स्मगलर, मोना ये लो सोना, कुछ याद है आपको? तो विलन फिक्स था स्मगलर। और यहाँ पे लास्ट मूवी स्मगलिंग की मैंने जो देखी नाइनटीन नाइंटी में, मोगैम्बो खुश हुआ, तो विलन फिक्स था स्मगलर। और यहाँ पे एक्ट्रेस और एक्टर जो है वो लड़ रहे हैं, कहीं तो भी यहाँ सक्सेसफुल हो रहे हैं और आखिरी में पिक्चर खत्म हो रही है। लेकिन फिर क्या हुआ, नाइनटीन नाइंटी टू के बाद रेट कम होने लगे, स्मगलिंग का बिजनेस ही खत्म कर दिया गया। क्यों? क्योंकि रेट इतने कम कर दिए कि स्मगलिंग कौन करेगा। ओके तीन सौ परसेंट Custom ड्यूटी में स्मगलिंग में मजा भी आता था, लेकिन अब क्या, अब कोई स्मगलिंग का मतलब ही नहीं। अब तो बहुत से गुड पाँच परसेंट में भी है, ओके दस परसेंट ये मैक्सिमम गुड्स है, पर बहुत से गुड्स पाँच परसेंट में भी है, एग्जम्पशन में भी है, कोई लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है। तो बेटा बहुत कम कर दिया। इसलिए आजकल कैसा है कि मूवीज जो है अब स्मगलिंग में ज़्यादा नहीं होती है, वो स्मगलिंग होगा तो उनका थीम ही अलग होता है, कोई स्मगलर डॉन वगैरह नहीं होता है। हाँ, इसलिए मूवी का पैटर्न भी बदलने लगा। आ, आज की मूवीज़ तो बहुत अलग अलग आती है, क्या कहो, और उसमें नेटफ्लिक्स ने तो ज़माना ही बदल दिया है। ओके तो <laughs> क्या कहे, व्हाट एवर इट may be. तो स्मगलिंग इतना ज़्यादा होता था, अनप्रेसिडेंट लेवल पे होता था, तो उस पर कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे जो है ओके ये Custom ड्यूटी रेट कम किए गए। तो हमें बहुत फ़ायदा हुआ और इकोनॉमी लिबरल और ओपन करने का और Custom ड्यूटी कम करने का। तो आ रहा है दोस्तों समझ में? हाँ बोलो, कोई सोया तो नहीं है? <laughs> हाँ, मज़ा आ रहा है डिस्कशन में? ओके यस, आपको मेरे साथ इन्वॉल्व होना है, सब यस बोलेंगे। जस्ट मिनट बेटा।
चलिए, तो ये हमने <clears throat> यहाँ पे हिस्ट्री देखी कस्टम्स एक्ट की। अब आ जाते हैं हमारे मॉड्यूल पे। अरे सभी यस बोलो, यहाँ पे बस तीन चार लोग क्या कर रहे हो, सभी यस बोलो। ठीक है, तो अब हमारे डिस्कशन पे आ जाते हैं कस्टम्स एक्ट 1962। ठीक है, ये आपका कवर पेज है, थोड़ा इंडेक्स पे हम बात करने की कोशिश करते हैं। सो दोस्तों, कस्टम्स एक्ट 1962 में हमें यहाँ टोटल 13 चैप्टर्स पढ़ना है। ये मैंने 13 चैप्टर्स किए हैं, हो सकता है इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में इसको 7-8 चैप्टर्स में कवर कर लिया हो, पर अपुन का अलग स्टाइल है। ठीक है, तो यहाँ हमें 13 चैप्टर्स पढ़ना है। पहले चैप्टर में थोड़ा मैं ओवरलुक कर देता हूँ और फिर हम डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। पहले चैप्टर में हमने जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन देखी वो मैंने दिया हुआ है, आर्टिकल 265, 245, 246, शेड्यूल 1। ओके, शेड्यूल 1। उसके बाद में बेटा levy of custom duty, levy of custom duty पे हम बात करेंगे कि कस्टम्स ड्यूटी जो है कब लगती है, तो उस पर हम बात करेंगे। मैं 2 मिनट के लिए लेक्चर रोकता हूँ। एक कमल ने क्वेश्चन पूछा है, सर ग्लोबली Custom प्रोसीजर एक जैसी होती है क्या? इसके बारे में हम बात करेंगे बेटा। यस, मैं आपका आंसर तो दे देता हूँ यस, कि ग्लोबली पूरी Custom प्रोसीजर एक जैसी होती है, पर इसके बारे में थोड़ा रुक जाओ, पेशेंस रखो, आगे हम बात करेंगे। तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन और लेवी ऑफ कस्टम्स ड्यूटी, तो कस्टम्स ड्यूटी कब लगती है, यहाँ पे हम आयुष की बात करेंगे कि आयुष ने ऐसा क्या कर दिया कि वो ऑफिसर Custom ड्यूटी डिमांड कर रहा है, तो आयुष को हम पिक्चर में वापस लाएंगे। उसके बाद में बेटा हम देखेंगे इंपोर्ट एक्सपोर्ट प्रोसीजर। तो जैसे आपको याद होगा तो Custom का एक ऑब्जेक्ट है रेगुलेट इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट। तो जब गुड्स इंपोर्ट होता है तो क्या प्रोसीजर है। ओके, यहाँ पे जो कैप्टन है शिप का, उसको क्या प्रोसीजर कंप्लीट करनी है, पर गुड्स लैंड होने के बाद इंपोर्टर को क्या प्रोसीजर कंप्लीट करनी है, कौन से डॉक्यूमेंट्स देने हैं, सेम फॉर एक्सपोर्ट। इसका डिटेल डिस्कशन हम इस चैप्टर में करेंगे। One of the most important chapter है, थ्योरेटिकल। ओके, एग्जाम में एक आधा क्वेश्चन आता है कभी कभी, लेकिन ये चैप्टर समझे तो ही आगे का समझ पाओगे। ये चैप्टर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आगे का समझना है बहुत अच्छे से, तो इसकी प्रोसीजर, इसके डॉक्यूमेंटेशंस और इसके टर्मिनोलॉजी आपको अच्छे से जानना जरूरी है। इसलिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट प्रोसीजर, ट्रांजिट, and transshipment of goods. Next, date for determination of rate and tariff value. जब Custom ड्यूटी हमें लगती है तो किस दिन का रेट हमने लेना चाहिए, असेसमेंट कैसा करना चाहिए, वो तीसरे चैप्टर में पढ़ेंगे। Again a very very important chapter जो हमारा तीसरा चैप्टर है। फिर Custom टैरिफ एक्ट, हाँ तो Custom में अभी थोड़ा मैं आगे लूँगा, तो Custom टैरिफ एक्ट में अलग अलग ड्यूटीज लगाई गई है। अलग अलग ड्यूटीज़ मतलब यहाँ पे जो जहाँ तक देखा जाए तो anti dumping duty, safeguard duty, specific safeguard duty to prevent domestic industry from dumping, तो ये जो अलग अलग ड्यूटीज़ है वो हम फोर्थ चैप्टर में देखेंगे। नेक्स्ट चैप्टर जो वैल्यूएशन, जहाँ प्रैक्टिकल क्वेश्चन आते हैं और आउट ऑफ ट्वेंटी मार्क्स, ओके, इसके ऊपर पाँच से छः मार्क्स का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है, यानी one of the most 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 important chapter. Okay, ये करना ही पड़ेगा अगर आपको पाँच छः मार्क्स लेना है। तो मैं आपको कह दूं Custom ट्वेंटी मार्क्स का होता है, उसमें अगर आपने ध्यान से सुनना एमसीक्यू हैंडल कर लिए और ये हैंडल कर लिया तो वैसे ही थर्टीन फोर्टीन मार्क्स का आपका हो जाएगा। ओके, और एक आधा कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो थियरी में आपको मगअप करने की ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, तो ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। कंसेशन अंडर कस्टम्स, जैसे इंपोर्ट करते करते हमारा गुड्स डिस्ट्रॉय हो गया, चोरी गया, ओके, यानी क्लियर करने के पहले ही डिस्ट्रॉय हो गया, चोरी गया, तो हमें क्या कंसेशन मिलेंगे क्या? आपको याद होगा तो आपने सीए इंटर या आईपीसी लेवल पे पिल्फरेज गुड्स, डिस्ट्रॉयड गुड्स ऐसे वर्ड पढ़े होंगे। तो वो सिचुएशन में हमने करना क्या चाहिए, Custom में कैसे कंसेशन मिलेंगे, तो उसका डिटेल डिस्कशन हम यहाँ देखेंगे। अब जब इंपोर्ट होता है तो इंपोर्ट बेटा सिर्फ कार्गो नहीं होते हैं, ओके, कुरियर भी होते हैं, स्टोर्स भी होते हैं। ओके, तो स्टोर्स आता है तो क्या प्रोसीजर लगती है, कुरियर या पोस्ट से गुड्स आता है तो क्या प्रोसीजर लगती है, उसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। ड्रॉबैक यानी Custom में हमें रिफंड मिलता है, यानी अगर आप ओके यहाँ पे रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट के लिए यूज कर रहे हो तो यहाँ पे ड्रॉबैक मिलता है, रिफंड मिलता है। Drawback scheme one of the interesting chapter, really आपको मजा आएगा। तो बेटा ये ड्रॉबैक स्कीम भी हम आगे देखेंगे। बैगेज, बैगेज ये चैप्टर में क्या, जैसे बहुत सी बार जब मैं Custom का नाम लेता हूँ तो Custom में आपको लगता है कि मैंने कंटेनर में लाया, कार्गो में लाया, और कंटेनर कार्गो में आया है तो उस पर भी Custom ड्यूटी लगती है। ऐसा नहीं है। अगर आप बैग्स में ला रहे हो, ट्रंक्स में ला रहे हो, तो वो बैग्स में लाया हो, छोटा सा गुड्स क्यों ना हो, उस पर भी Custom ड्यूटी लगती है। लेकिन हाँ, बैगेज में कुछ कंसेशन है, कुछ अमाउंट तक आगे कंसेशन दिए है, तो डिटेल डिस्कशन हम, हम बैगेज में करेंगे। Custom टैरिफ एक्ट, अब ध्यान से सुनो, यहाँ मैंने Custom tariff act chapter number four भी लिया है और Custom tariff act chapter number मैंने इलेवन भी लिया है। तो एक ही चैप्टर दो पार्ट में डिवाइड किया है। यहाँ पे सिर्फ हम जो है एडिशनल Custom ड्यूटी, आपको याद होगा सीवीडी कहते हैं, एडिशनल Custom ड्यूटीज होती है, okay, to control the effect of excise, now GST and etcetera. तो एडिशनल Custom ड्यूटी के बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। ओके, यहाँ पे चैप्टर नंबर फोर में जो बहुत जरूरी है वैल्यूएशन चैप्टर को समझने को, और बाकी सब ड्यूटीज जैसे safeguard duty, anti dumping duty and etcetera, ये एरिया में अमेंडमेंट भी है बाय फाइनेंस एक्ट 2020। तो हम Custom टैरिफ एक्ट में बाकी सब ड्यूटीज चैप्टर नंबर 11 में पढ़ेंगे।
और कस्टम्स ऑडिट एक पेज का चैप्टर है और Custom रिफंड ये भी एक पेज का चैप्टर है, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे दोस्तों। तो ये था regarding to index of our customs act. मैंने सेक्शन वाइज लिस्ट भी दी है, अगर आपको सेक्शन वाइज कौन सा पेज पे क्या डिस्कशन किया है तो मैंने बेटा कंप्लीट लिस्ट दी है। तो Custom एक्ट की, उसके बाद में यहाँ रूल्स हो गए, तो rules, custom tariff act and etcetera. चलो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन फटाफट मैं यहाँ पे जो भी हमने डिस्कस किया यहाँ बता देता हूँ। हमने डिस्कस किया आर्टिकल 265, अगर आपको याद होगा तो चलो देखो आर्टिकल 265 क्या कहता है, no tax shall be levied और collected except under the authority of law. मतलब टैक्स लगाना है तो लॉ, उससे रिलेटेड लॉ होना जरूरी है। लॉ बनाने की पावर आर्टिकल 245 में दी है पार्लियामेंट को और लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट को, पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट को ये पावर दिया गया है। उसके बाद में आर्टिकल 246 में यहाँ पे एंट्री नंबर 83 ये पावर देता है ओके Custom ड्यूटी लगाने का, और ये इंपॉर्टेंट एंट्री नंबर 83 ये याद रखना। आर्टिकल 246 शेड्यूल 7 लिस्ट 1 में एंट्री नंबर 83 आपको ये पावर देता है कि हम Custom ड्यूटी लगा सकते हैं इंक्लूडिंग एक्सपोर्ट ड्यूटी। चलिए टैक्स हिरार्की, टैक्स हिरार्की। अब बेटा ये जो है ये आपने लिख लेना। जीएसटी का पहले लेक्चर में आपको बहुत डिटेल में पढ़ा होगा कि रूल्स क्यों बनाया जाता है, रेगुलेशंस क्यों बनाए जाते हैं। मेरे स्टार्टिंग के लेक्चर में मैंने बहुत डिटेल में कवर किया है, तो यहाँ सिर्फ लिख लेना। वैसे आपको अदर फैकल्टीज ने पढ़ाया होगा, लेकिन जीएसटी कॉन्टेक्स्ट में मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, तो आप ये लिख लो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लिखो फर्स्ट पॉइंट, या आपके नोटबुक में लिख लो अगर आपके आपने नोट्स डाउनलोड नहीं किया होगा तो यहाँ नोटबुक में। सर आ, आप क्या ये मार्क्स नोट दोगे? तो मैं कल बता दूंगा आपको कहाँ क्या क्या अंडरलाइन करना है। आपने प्रिंट निकाल के फटाफट आपने अंडरलाइन करना, और फिजिकल नोट्स आपको जब आ जाएगी तो उस पर से बाद में आपने करेक्शन कर लेना, ठीक है। तो फिजिकल नोट्स का डिस्पैच हमारा कल से स्टार्ट हो जाएगा, तो मोस्ट प्रोबेबली कल से ही स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको आ जाएगी। तब तक प्रिंट आउट में मैं आपको बता दूंगा कि क्या क्या लिखना है। अभी आप मेरे साथ जो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख लो, और क्योंकि पूरी लॉ की हिरार्की क्या होती है। नहीं नहीं कौश आ, कौशाली, ओके, आपका सवाल है कि कल Custom एक्ट मोस्टली थ्योरी है क्या? थ्योरी है, पर एनिमेटेड में बड़ा इंटरेस्ट आता है, और दो तीन चैप्टर जैसे वैल्यूएशन हो गया, ड्रॉबैक हो गया, बैगेज, इसमें प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी हम सॉल्व करेंगे, so don't worry for that, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ठीक है, इसमें लिखो it is a supreme law, आपकी नोटबुक में लिखते जाओ।
Supreme law, all acts or law emanates from Constitution of India, Constitution of India, ठीक है। एक्ट, अच्छा मुझे बताओ एक्ट कौन पास करता है? वैसे मैं जीएसटी के फर्स्ट लेक्चर में इसको बहुत डिटेल में कवर करूंगा, ठीक है, पर आप बेसिक जानकारी दो कि कौन एक्ट पास करता है। सेंट्रल लेवल पे पार्लियामेंट और स्टेट लेवल पे लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट, ठीक है। तो हम सेंट्रल लेवल की बात कर रहे हैं Custom में, तो लिखो first point, it is pass by the parliament, by the parliament. और सेकंड एक पॉइंट आपको पूछना चाहूंगा, मुझे बताओ अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन और एक्ट में यहाँ कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन और एक्ट में कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए तो क्या प्रिवेल होगा? एक्ट प्रिवेल होगा या constitution of India? Obviously constitution of India, ठीक है, वो सुप्रीम लॉ है हमारा। तो ये पॉइंट लिखना है तो आप यहाँ लिख सकते हो, लिखो provision of constitution of India India will prevail over act, ठीक है। नेक्स्ट, रूल्स कौन बनाता है? देखो एक्ट पार्लियामेंट में पास होता है और वो एक्ट जो पार्लियामेंट में पास हुआ वो प्रॉपरली इंप्लीमेंट होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन में। तो for proper implementation of act rules बनाए जाते हैं और रूल्स बनाए जाते हैं बाय गवर्नमेंट। अभी तो यहाँ पे बीजेपी गवर्नमेंट है, तो government time to time act के तहत रूल्स इशू करती है, ठीक है। तो यहाँ लिखो first point, it is issued by central government, it is issued by central government. Second, ये गवर्नमेंट बनाती है rules. Second, it is issued for proper implementation of act, for proper implementation of act. यानी जो एक्ट पार्लियामेंट में पास हुआ, एडमिनिस्ट्रेशन में उसका इम्प्लीमेंटेशन सही तरह से होना चाहिए, इसके लिए गवर्नमेंट रूल्स बनाती है। ठीक है, उसके बाद में रेगुलेशन। रेगुलेशन ये प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एक्ट, मतलब बहुत सी बार फॉर्म जो होते हैं उसकी कितनी कॉपीज होनी चाहिए, वो फॉर्म किसके पास जाएगा, कौन से ज्यूरिडिक्शनल कमिश्नर के पास जाएगा, आप रिफंड कहाँ क्लेम करोगे, उसका कंटेंट क्या होना चाहिए, ये पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसीजर जो है, कौन से ऑफिसर की क्या पावर होगी, ये सब डिसाइड होता है थ्रू रेगुलेशंस। और रेगुलेशन इशू करता है CBIC, central board of indirect taxes and customs. ठीक है बेटा, तो लिखो regulation, it is issued by CBIC। CBIC का लॉन्ग फॉर्म लिखना है तो लिख सकते हो, central board of indirect taxes and customs. Second, it is issued for proper administration of act, for proper administration of act, for proper administration of act. ठीक है, What is the difference between rules and regulation? ये proper implementation of act and ये proper administration of act. मतलब क्या, एक्ट में ब्रॉड पॉलिसी बन जाती है कि हमारी ब्रॉड पॉलिसी क्या रहेगी, फिर ब्रॉड पॉलिसी के अंडर सब पॉलिसीज गवर्नमेंट बनाता है, क्योंकि वो ब्रॉड पॉलिसी प्रॉपरली इंप्लीमेंट होने के लिए सब पॉलिसी गवर्नमेंट बनाता है, और वो सब पॉलिसीज होती है रूल्स। और ये एक्ट और रूल्स, आई रिपीट, एक्ट और रूल्स यहाँ ये प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन में आनी चाहिए। इससे रिलेटेड कितने फॉर्म्स हो गए, कौन सा फॉर्म कहाँ देना है, आपको अगर कुछ ट्रांसफर करना है तो कौन सा फॉर्म बनाना पड़ेगा, उसका कंटेंट क्या होना चाहिए, कौन से ऑफिसर के पास आपने देना चाहिए, तो उसके लिए होता है रेगुलेशन। एक बेसिक सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर एक्ट और उससे रिलेटेड रूल्स पढ़ते वक्त कॉन्ट्रडिक्शन आ जाए, यानी एक्ट की प्रोविजन और रूल्स की प्रोविजन, इन दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन आ जाए, तो क्या प्रिवेल होगा दोस्तों? बताइए क्या प्रिवेल होगा? मुझे आंसर चाहिए आपसे। एक्ट प्रिवेल होगा कि रूल्स?
एक्ट प्रिवेल होगा कि रूल्स? ये हिरार्की मैं पढ़ा रहा हूँ। Very good Nisha, act prevail होगा। सुनैना, आपने भी सही आंसर दिया। आयुष, ओके, यहाँ पे एक्ट प्रिवेल होगा। तो और सेम रूल्स और रेगुलेशन में अगर कॉन्ट्रडिक्शन आए तो रूल्स प्रिवेल हो गए। तो मैंने जो दिए है वो पूरा हिरार्की प्रॉपर वे में आपको दी है। यस, वेरी गुड, सभी इन्वॉल्व हो रहे हैं और सबने सही आंसर दिया है। उसके बाद में बेटा नोटिफिकेशंस। अब ये नोटिफिकेशंस क्या होते हैं? जनरली जब कोई Custom से एग्जम्पशन देना है, Custom ड्यूटी से, may be for socio economic objective, कि समझ लो uh, यहाँ पे कोविड में कोविड में फॉरेन गवर्नमेंट से कोई हेल्प आ रही है, मेडिसिन्स आ रही है, वैक्सीन्स आ रही है और उसके ऊपर Custom ड्यूटी नहीं लगनी चाहिए, तो to promote socio economic objective उसकी Custom ड्यूटी एग्जाम की जा रही है, कम की जा रही है, तो ये डिसाइड होता है बाय नोटिफिकेशन। तो बाय नोटिफिकेशन बहुत सारे एग्जम्पशन नोटिफिकेशंस आते हैं, एज वेल एज बहुत सी प्रोसीजर प्रिस्क्राइब होती है थ्रू नोटिफिकेशंस। तो नोटिफिकेशन कौन इशू करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट, सीबीआईसी नहीं, कौन इशू करता है? Central government. तो पहला पॉइंट लिखो, it is issued by by central government to exempt duties, to exempt duties and sorry and नहीं, to prescribe procedure under Customs Act, to prescribe procedure under Customs Act. ठीक है, तो यहाँ पे हाँ हाँ सही है सही है, अब बुक में मेरे नोट्स में अभी भी जेटली जी की पिक्चर है। बेटा कहाँ कहाँ अमेंडमेंट करना, जीएसटी तीन साल से परेशान कर रहा है। ओके, हर हर इसमें अमेंडमेंट हो जाती है। तो एक अच्छा मनीष ने नोट किया और मैं बिल्कुल करे करूँगा कि सर जेटली जी की पिक्चर निकाल के यहाँ पे निर्मला सीतारामन इनकी पिक्चर लगा दो। तो सही सही बोला आपने। आ, और ये जो नोटिफिकेशन इश्यू होते हैं ये जनरली ऑफिशियल गैजेट में इश्यू होते हैं। और सर्कुलर, ओके सर्कुलर क्या होता है बेटा मैं आपको बता दूं। तो सर्कुलर यहाँ पे बहुत सी बार लॉ या लॉ में एक्ट या रूल्स ये क्लियर यहाँ क्लियर प्रोविजन उनकी नहीं होती है, बहुत सी बार एम्बिग्यूटीज होती है। एम्बिग्यूटी मतलब उसके दो तीन इंटरप्रिटेशन निकलते हैं। जैसे मैं जीएसटी में बताऊंगा और आगे कस्टम्स में भी बताऊंगा कि, आ, यहाँ पे प्रोविजन सेम, वर्डिंग सेम, अलग-अलग इंटरप्रिटेशन। तो कभी-कभी क्या होता है, कुछ हमारे Custom डिपार्टमेंट या फिर जीएसटी डिपार्टमेंट अलग व्यू ले रहे हैं और नेक्स्ट जैसे एमपी में, यूपी में अलग व्यू लिया जा रहा है, महाराष्ट्र में अलग व्यू लिया जा रहा है, क्योंकि लॉ क्लियर नहीं है, एम्बिग्यूअस है। तो ये सभी जो कंट्रोल करता है वो एक बोर्ड में आता है और वो है CBIC, Central Board of Indirect Taxes and Customs. तो हर कमिश्नरेट ऑफिस सीबीआईसी के कंट्रोल में आता है। तो यहाँ पे अगर कमिश्नरेट ऑफिस उसका अलग-अलग व्यू ले रहे हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सेंट्रल लॉ है, यूनानिमस व्यू यहाँ पे आना जरूरी है। तो यहाँ जहाँ लॉ क्लियर नहीं है, एम्बिक्यूअस नहीं है, वहाँ सीबीआईसी उसको क्लैरिफाई करती है कि भाई देखो अभी इसका इंटरप्रिटेशन ऐसा लिया जाएगा और ऑल ओवर इंडिया ये इंटरप्रिटेशन फॉलो किया जाएगा। तो ये क्लैरिफिकेशन, ये डायरेक्शन सीबीआईसी से आता है और वो डिपार्टमेंट को, यानी Custom डिपार्टमेंट या जीएसटी डिपार्टमेंट को यहाँ फॉलो करना ही पड़ता है, वो कंपलसरी होता है। पर ये असेसी पे बाइंडिंग नहीं होता है। असेसी ये क्लैरिफिकेशन के अगेंस्ट में केस चैलेंज कर सकता है, यानी यहाँ कोर्ट में जा सकता है, क्योंकि ये सीबीआईसी का इंटरप्रिटेशन है जहां लॉ एम्बिग्यूअस है, जहां रूल्स एम्बिग्यूअस है। हाँ, सीबीआईसी के सर्कुलर चैलेंज हो सकते हैं, उसके अगेंस्ट में असेसी या टैक्स पेयर कोर्ट में जा सकता है, लेकिन ये डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग हो सकता है। तो लिखो यहाँ पे circulars, it is an direction, लिखो it is a direction, it is a direction और clarification, clarification issued by CBIC, direction और clarification issued by CBIC, CBIC to bring uniformity in uniformity in applicability of law, law where, where it is ambiguous. बेटा वो वहां लिखते नहीं आ रहा है। ओके, where it is ambiguous आप लिख दो, where it is ambiguous, ठीक है।
सेकंड, सेकंड आप लिखो, it is binding on, it is binding on department. Department मतलब ये कमिश्नरेट ऑफिस, यहाँ पे जितने भी, अ, excise, excise, GST department, custom department है, उन पर बाइंडिंग होता है। It is binding on department, it is binding on department but not on, but not on tax payer. Binding on department but not on tax payer. ठीक है, ये डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होगा पर टैक्स पेयर पे बाइंडिंग नहीं होगा बेटा। ठीक है, तो चलो हमने ये हिरार्की देखी। पहला कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, दूसरा एक्ट, ये हिरार्की हमने यहाँ देखा, तीसरा rules, next regulations, next notification and last circulars, instructions या क्लैरिफिकेशंस। एक बार फिर से मेरे साथ हो जाए। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बेटा कौन पास करता है? ये कोई पास नहीं करता है, ये ऑलरेडी पास हो चुका था 26 जनवरी 1950 को। ये हमारा बेसिक डॉक्यूमेंट है, ये हमारा सुप्रीम लॉ है। दूसरा एक्ट पास करता है पार्लियामेंट। दूसरा रूल्स, रूल्स कौन इशू करता है? Central government for proper implementation of act. उसके बाद में रेगुलेशंस, रेगुलेशंस इशू करता है CBIC for proper administration of act. और उसके बाद में notification, notification central government issue करता है। जनरली ये एग्जम्पशन से रिलेटेड होते हैं या प्रोसीजर से रिलेटेड होते हैं। और नेक्स्ट बेटा यहाँ पे सीबीआईसी सर्कुलर, तो सीबीआईसी सर्कुलर जो है ये क्लैरिफिकेशंस या डायरेक्शंस होते हैं। और ये जो है, अ, जहाँ लॉ अलग-अलग इंटरप्रिटेशन रखता है तो उसको, उसमें यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए ये इशू किए जाते हैं। और जनरली ये डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होते हैं बेटा। तो यहाँ हमने ये हिरार्की कंप्लीट की। चलो अब आगे के डिस्कशन पे आते हैं। यहाँ पहला <clears throat> customs act 1962, table of content. तो ये पहले चैप्टर में, ये हमारा पहला चैप्टर है और पहले चैप्टर में मैं यहाँ मोस्टली डेफिनेशंस और एक इंपॉर्टेंट सेक्शन वह है चार्जिंग सेक्शन में लेना चाहूँगा। यानी ये चैप्टर में हम एक ही सेक्शन पढ़ने वाले हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है और उसमें आने वाले बहुत सारे वर्ड्स जो है तो उसकी डेफिनेशंस भी हमने, हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। ठीक है, अब बेटा यहाँ पे ये मैं डायग्राम पे आता हूँ, levy of customs duty, yes come on. ठीक है, चलो हमारे आयुष को पिक्चर में लाते हैं। भाई आयुष है ना, ठीक है, तो आयुष को पिक्चर में लाते हैं। आ, सोए, सोए तो नहीं बेटा, स्टूडियो रिकॉर्डिंग है, कोशिश कर रहा हूँ कि आपके साथ जितना ज़्यादा हो उतना इन्वॉल्व हो जाओ। आ, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो आयुष सोया तो नहीं बेटा, यस बोलो। ठीक है। लेवी ऑफ Custom ड्यूटी, कोई भी लॉ जो टैक्स से रिलेटेड है वो थ्री स्टेजेस में कैरी आउट होता है, levy, assessment and collection. I repeat, levy, assessment and क्या बेटा, कलेक्शन। ये तीन स्टेजेस में ये लॉ फॉलो किया जाता है। Levy means creation of charge, ध्यान से सुनो, levy means creation of charge, assessment means quantification of charge, and जो भी टैक्स आपने असेस किया उसका कलेक्शन किया जाता है। ये तीन मेजर स्टेप होती है। जैसे एक एग्जांपल लेता हूँ इनकम टैक्स। इनकम टैक्स में पहले चार्ज क्रिएट होता है, yes, first create the charge, liability create होती है, उसके बाद में उसका असेसमेंट होता है और बाद में पेमेंट होता है। मुझे बताओ इनकम टैक्स में लायबिलिटी किसके ऊपर है? किसके ऊपर है इनकम टैक्स में liability? Income earn, income earn. मैं आपको एक बात बता देता हूँ, कोई भी टैक्स लायबिलिटी पर्सन पे नहीं रखी है, ह्यूमन पे नहीं रखी है, कुछ इवेंट्स पे रखी है। जैसे कोई पर्सन उस इवेंट को टच करता है लायबिलिटी अराइज हो जाती है, जैसे ही वो टच करता है लायबिलिटी अराइज हो जाती है। यहाँ पे जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको कहूँ तो इनकम टैक्स में इनकम अर्न है, एक्साइज में प्रोडक्शन मैन्युफैक्चर था, वैट में सेल ऑफ गुड्स था, ये इवेंट्स पे लायबिलिटी रखी है। और एक ही पर्सन जितने इवेंट टच करेगा उतनी लायबिलिटी यहाँ पे वो अराइज होगी और उसको पे करना पड़ेगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ कि इवेंट बेस्ड लायबिलिटी कैसे फिक्स होती है कि आपने रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया तो आपने इंपोर्ट को टच किया, Custom ड्यूटी है। वो रॉ मटेरियल से फिनिश गुड्स मैन्युफैक्चर किया तो पहले मैन्युफैक्चर होते ही एक्साइज आती थी, फिर वो मैन्युफैक्चर गुड्स आपने सेल किया, सेल इवेंट को टच किया तो वैट और सेल्स टैक्स आ जाता था पहले, अब जीएसटी आता है। फिर आपने जो है उससे इनकम अर्न किया, इनकम अर्न किया, इनकम टैक्स, यानी पर्सन एक ही और टैक्सेस अनेक, क्योंकि ये जो अनेक टैक्सेस है ये इवेंट्स पे रखे गए और जैसे ही वो इवेंट्स को टच किया ओके लायबिलिटी अराइज हो जाएगी। ठीक है, तो Custom में ऐसे क्या इवेंट्स है कि जहां लायबिलिटी अराइज होती है वो हमें आइडेंटिफाई करना है और इस चैप्टर में हम वो आइडेंटिफाई करेंगे। फिर लायबिलिटी अराइज हुई तो उसको क्वांटिफाई करेंगे। इनकम टैक्स में आपने ऐसा ही किया, इनकम टैक्स में आपने क्या किया कि पहले income, salary, house property five eight समझा, फिर उसको क्वांटिफाई किया, उस कंप्यूटेशन ऑफ इनकम किया और बाद में आपने गवर्नमेंट को उसको पे किया दोस्तों। हाँ, बाद में गवर्नमेंट को आपने पे किया।
तो पहले आपको लायबिलिटी अराइज हुई, क्वांटिफाई कलेक्शन हुआ, तो Custom में यह जानना है कि मैंने ऐसा क्या कर दिया कि मेरी लायबिलिटी अराइज हो रही है, यह जानना बहुत जरूरी है। आप समझ रहे हो इस बात को? तो यहां पे समझ लो आयुष इधर है और यहां पे ऑफिसर। अब ऑफिसर पूरी तैयारी करके आया है, वो article 246 schedule 7 list 1 entry number 83 duties of custom including export duty constitutional power लेके आया है और वो Custom एक्ट पास कर चुका है। इमेजिन करो एंट्री नंबर 83 का पावर लेके यहां Custom एक्ट पास हो चुका है और ऑफिसर कंप्लीट पावर लेके आया है, ठीक है। तो अब ऑफिसर कह रहा है मिस्टर आयुष बाहर आओ, मुझे ओके टैक्स लेना है आपसे। आयुष ने कहा फिर से आ गया, अरे तुझे लास्ट टाइम यहां से निकाला था ना, फिर से आ गया ना। ऑफिसर, इसका आवाज देखो ऑफिसर का, मिस्टर आयुष पे टैक्स, आपको टैक्स देना पड़ेगा। आयुष ने कहा do you have a constitutional authority? तो यहां पे ऑफिसर ने कहा yes, article 246 schedule 7 list 1 entry number 83 I got the constitutional authority और हमने एक्ट पास कर दिया है Custom एक्ट 1962 और इसके तहत आपको Custom ड्यूटी देना पड़ेगा। आयुष ने कहा अरे बाप रे, ये तो पूरा तैयारी करके आया है। ऑफिसर ने कहा तूने मेरी इंसल्ट की थी, कसम खाई थी मैंने और तेरे से टैक्स लेके रहूंगा। तो यहाँ पे आयुष ने कहा सर आइए बैठिए, ओके बैठिए बैठिए, अब इतनी सारी पावर लेके आए तो अब बिठाना पड़ेगा, पहले से ऐसा थोड़ी हम कह सकते कि गेट आउट फ्रॉम here, तो आइए सर बैठिए। आयुष ने कहा, सॉरी ऑफिसर ने कहा नहीं, तुम्हारे यहाँ का पानी भी नहीं पीऊंगा, पानी भी पीना पाप है, तूने मेरी बहुत इंसल्ट की, गेट आउट कहा मुझे, पे टैक्स नाउ, अभी के अभी तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा, दैट्स ऑल। आयुष ने कहा कि सर मुझे ये बताओ कि मैंने ऐसा क्या कर दिया, रोना मत रोना मत। तो आयुष ने ये कहा कि सर ये बताओ कि मैंने ऐसा क्या कर दिया कि आप Custom ड्यूटी लगा रहे हो, मैंने ऐसा कौन से इवेंट को टच कर दिया कि आप Custom ड्यूटी लगा रहे हो, मेरे से टैक्स ले रहे हो। तो अब ये जानना बहुत जरूरी है कि कौन से इवेंट्स पे लेवी रखी हुई है, और जो इवेंट पे लेवी रखी हुई है बेटा, क्या आयुष ने वो इवेंट को टच किया है, क्या लायबिलिटी अराइज हुई है? तो ये जानना हमें बहुत जरूरी है। तो चलिए यहाँ देखते हैं यह लायबिलिटी कब अराइज होती है। आगे बढ़ने के पहले एक बात और आपके साथ मैं डिस्कशन करना चाहूँगा।
हम्म, ये कुछ डेफिनेशन है, कन्वेंस, व्हीकल और ड्यूटेबल गुड्स। ये एक्ट में पढ़ते वक्त अगर कभी भी वर्ड कन्वेंस आए, ओके, कभी भी वर्ड कन्वेंस आए तो कन्वेंस में तीन कन्वेंस कवर होते हैं। कौन से तीनों? वेसल मतलब शिप, Custom में जब भी वर्ड वेसल होगा मतलब शिप, एयरक्राफ्ट और व्हीकल। तो यहाँ पे व्हीकल, वेसल और एयरक्राफ्ट, मैंने आपको पहले ही कह दिया कि तीनों के लिए हमें एक ही लॉ फॉलो करना है और वो है Custom एक्ट, वो है Custom एक्ट। तो बेटा यहाँ पे, अ, वेसल, एयरक्राफ्ट एंड व्हीकल, ये कन्वेंस, तो बहुत से सेक्शन में ये वर्ड आएगा कन्वेंस, तो जो भी सेक्शन में कन्वेंस वर्ड आएगा समझ जाना वो प्रोविजन तीनों को अप्लीकेबल है, वेसल को भी अप्लीकेबल है, एयरक्राफ्ट को भी अप्लीकेबल है और व्हीकल को। व्हीकल का मीनिंग इन्होंने सेक्शन 242 में डिफाइन किया है। कुछ डे-, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन लेना चाहूँगा, अब मैं आपको ये बता देता हूँ। अब आप अगर देखोगे Custom एक्ट को तो पहले सेक्शन 2 की डेफिनेशन है और बहुत सारी डेफिनेशन है, लेकिन मैं डेफिनेशन सब एक साथ नहीं पढ़ाऊँगा। मैं यहाँ पे डेफिनेशन जो जो चैप्टर में जितनी डेफिनेशन रिलेवेंट है वो डेफिनेशन वहाँ वो उस चैप्टर में कवर करूँगा बेटा। ओके, और मैं डायरेक्टली पहले सेक्शन 12 पे जंप करने वाला हूँ। देखो आगे आता हूँ, पर जहाँ तक डेफिनेशन की बात है तो मैं चैप्टर वाइज डेफिनेशन यहाँ पे कवर करने वाला हूँ बेटा, ठीक है। उसके बाद में व्हीकल, व्हीकल का मीनिंग Custom एक्ट में कहाँ माना जाएगा, क्या माना जाएगा, क्योंकि जहाँ जहाँ वर्ड व्हीकल आएगा वहाँ व्हीकल का मीनिंग क्या लिया जाएगा। व्हीकल मतलब कोई भी कन्वेंस जो लैंड रूट पे इंक्लूड हो रहा है और रेलवे व्हीकल, यानी व्हीकल जब भी वर्ड यूज होगा तो वो रेलवे को भी प्रोविजन अप्लीकेबल होगी, या कोई भी कन्वेंस जो लैंड पे यूज किया जा रहा है उसे व्हीकल माना जाएगा। उसके बाद में ड्यूटीएबल, ड्यूटीएबल का मतलब liable to duty, liable to duty, उसको हम कहते हैं ड्यूटीएबल गुड्स, ठीक है। तो ड्यूटीएबल गुड्स क्या होता है? Means any goods which are chargeable to duty, underline this word chargeable to duty, and on which duty has not been paid. मतलब हर वो गुड्स जिसके ऊपर ड्यूटी लगी है पर आपने पे नहीं किया है। क्या है कि जब गुड्स इंडिया में आ जाता है, आई, ध्यान से सुनना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। जब गुड्स इंडिया में आ जाता है तो आने के बाद, अ, जैसे ही इंपोर्ट होता है, टेरिटोरियल वाटर क्रॉस कर देता है, लायबिलिटी अराइज हो जाती है। पर उसका पेमेंट कब होता है? जब इंपोर्टर उसको क्लियर करता है। तो जब वो कस्टम्स एरिया में पड़ा होता है या वेयरहाउस में होता है, Custom कंट्रोल वेयरहाउस में होता है, तब वो गुड्स का आइडेंटिटी ड्यूटीएबल होता है, मतलब ड्यूटी लायबिलिटी आ चुकी है पर अभी तक पे नहीं हुआ है। तो जब आपका गुड्स कस्टम्स एरिया में है या Custom बॉन्डेड वेयरहाउस में है तो उसका स्टेटस होता है ड्यूटीएबल गुड्स। मेरी बात समझ में आया आपको? तो वो कहा जाता है ड्यूटेबल, मतलब liable to duty but duty not paid. एक बार आपने ड्यूटी पे कर दी तो अब वो ड्यूटेबल गुड्स नहीं रहे। इसका रिलेवेंस क्या है मैं आगे पढ़ाऊंगा। तो ये तीन इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। नाउ नेक्स्ट बेटा, यहाँ पे अगर आप नोटबुक में लिख सकते हो तो लिख लो। Custom में यहाँ पे आपको दो एक्ट पढ़ने हैं, customs act 1962 and custom tariff act 1975। हमें ये दो एक्ट पढ़ने हैं। सर ये 1962 और 1975 इन Custom टैरिफ एक्ट, इसमें क्या डिफरेंस है? कस्टम्स एक्ट 1962 जो है ये हमें प्रोसीजर बताता है, Custom ड्यूटी कैलकुलेशन बताता है, वैल्यूएशन बताता है। तो ये पूरा कस्टम्स एक्ट में पढ़ना है जो हमारा मेन एक्ट रहेगा। उसके बाद में custom tariff act, rate act नहीं, टैरिफ एक्ट। क्या हुआ बेटा यहाँ पे, अब मैं आंसर देना चाहूँगा, बीच में किसी एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर मैं अभी देना चाहूँगा। बेटा देखो यहाँ पे आ, हम्म, Custom टैरिफ एक्ट, तो हुआ ऐसा था कि जैसे हम गैट के फाउंडर मेंबर है, इंडियन इंडिया ऑफ गैट का फाउंडर मेंबर है, general agreement of tariff and trade, मतलब सभी कंट्रीज जो गैट की मेंबर थी ये कॉमन जनरल एग्रीमेंट पे आए कि जो टैरिफ रेट एक जैसे रखे। जैसे आपकी गुड्स को मेरे कंट्री में 10% रेट है तो आप भी मेरे गुड्स को 10% रेट रखिएगा। तो इस पे जनरल एग्रीमेंट पर आए और ट्रेड जो है एक जैसा करे। तो ऐसे केस में जीएसटी काउंसिल बनाया गया, एक परिषद बनाई गई, ओके, वर्ल्ड लेवल पे जीएसटी काउंसिल बनाया गया, जो ये कहता था, जो गैट का ही पार्ट था, और वो कहता था कि सभी कंट्रीज के लॉ एक जैसे हो, एक जैसी प्रोसीजर हो, जहां तक ट्रेड की प्रोसीजर एक जैसी हो, एज वेल एज रेट भी एक जैसे हो across the countries, so that कि हर कंट्री को एक में का लॉ इजीली समझ सके। जैसा अगर हमारा लॉ अलग है, चाइना का अलग है, यूएस का अलग है, तो ये बहुत दिक्कत जाएगी ट्रेड करने में। इंपोर्ट एक्सपोर्ट, इंपोर्टर या एक्सपोर्टर एक में के लॉ समझ नहीं पाएंगे। अगर वो एक में के लॉ समझ नहीं पाएंगे तो ऐसे केस में जो रिस्क इन्वॉल्व होगी, क्योंकि हमने गुड्स तो यहाँ एक्सपोर्ट कर दिया पर वहाँ हेवी Custom ड्यूटी लग सकती है क्योंकि उनका लॉ हमें समझ समझ में ही नहीं आता है। इसलिए फिर या ये सबको समझाया गया जो गैट के मेंबर थे कि भाई कस्टम्स लॉ जो है एक जैसा बनाओ, ओके, पूरा एग्जैक्टली सेम नहीं लेकिन मोस्टली प्रोविजन एक जैसी रहो, रखो, इंटरनेशनल पॉलिसी पे रखो। तो इसलिए कस्टम्स लॉ जो बना वो इंटरनेशनल पॉलिसी पे एक जैसा बना।
और टैरिफ भी एक जैसे बनाया जाए, यानी जो टैरिफ शेड्यूल है, टैरिफ कोड है, जैसे हर कमोडिटी को प्रोडक्ट कोड दिया गया है, अब मैं Custom टैरिफ में आपको समझाऊंगा, तो हर कमोडिटी को प्रोडक्ट कोड दिया गया है, टैरिफ कोड दिया बेटा है, तो वो टैरिफ कोड जो है आप एक जैसे बनाओ। तो एक जैसे टैरिफ कोड अगर होगे तो एक में कंट्री में टैरिफ समझना आसान होगा। तो ऐसे केस में 1975 में हमने इंटरनेशनल टैरिफ कोड यूज़ किए, ओके, गैट के टैरिफ कोड यूज़ किए, और हमारा जो टैरिफ स्ट्रक्चर है यानी पूरी लगभग 1000 गुड्स अलग अलग कैटेगरी के, और उसमें टैरिफ कोड जो है वो हमारा टैरिफ स्ट्रक्चर हमने इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे लाया, और वो 1975 में उसका सेपरेट एक्ट पास किया जिसका नाम दिया गया custom tariff act, custom rate act नहीं, Custom टैरिफ एक्ट 1975। तो Custom एक्ट 1962 या Custom टैरिफ एक्ट 1975, ये दो एक्ट है। तो इस एक्ट में हमें पूरा लॉ तो पढ़ना ही है, पर Custom टैरिफ एक्ट में थोड़ा टैरिफ स्ट्रक्चर भी हमें समझ लेना है। प्लस Custom टैरिफ एक्ट में हम बहुत सी एक्स्ट्रा ड्यूटीज पढ़ेंगे, जैसे safeguard duty, protective duty, anti dumping duties, ये जो एडिशनल Custom ड्यूटीज, ये जो ड्यूटीज लगाई जाती है वो Custom टैरिफ एक्ट में लगाई जाती है बेटा। तो ये एडिशनल ड्यूटीज के बारे में भी हम Custom टैरिफ एक्ट में पढ़ेंगे। तो हमें ये दो मेजर एक्ट पढ़ने हैं, जिसमें 90% डिस्कशन तो कस्टम्स एक्ट में ही है और कुछ 9 सेक्शंस Custom टैरिफ एक्ट में है जो हमें पढ़ने हैं। Is it clear, yes और नो? तो चलिए यहाँ पे यस करेक्ट सचिन, आपने सही कहा, एचएसएन कोड वगैरह जो है Custom टैरिफ एक्ट में हमें पढ़ना है, एचएसएन कोड वगैरह बिल्कुल सही कहा आपने। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे चलिए आते हैं हमारा पहला सेक्शन, सेक्शन 12, चार्जिंग सेक्शन। ठीक है, पहले सेक्शन पे आने के, ये सेक्शन 12 जो मैं ये चैप्टर में कवर करने वाला हूँ, लेकिन यहाँ सेक्शन 12 में आने के पहले थोड़ा मैं आपको सेक्शन Custom एक्ट 1962 की लिस्ट समझा देता हूँ। यहाँ पे बेटा सेक्शन 2 की बहुत सारी डेफिनेशंस जो है अलग अलग जगह मैंने यूज़ की है। उसके बाद में सेक्शन 7 हमारे सिलेबस से हटा दिया गया है, 8 सेक्शन 9 भी सिलेबस से हटा दिया गया है, सेक्शन 8 जो है और 10 जो है चैप्टर नंबर 2 में कवर करेंगे, 11 सेक्शन सिलेबस से हटा दिया गया है, सेक्शन 12 और उसके आगे के सेक्शंस हम आगे पढ़ेंगे। अभी इस चैप्टर में सेक्शन 12 जो है चार्जिंग सेक्शन हमें पढ़ना है। मैंने पूरी लिस्ट दी है और कहाँ कहाँ मैंने क्या डिस्कस किया उसके पेज नंबर भी आपको दी है। तो मैं सबसे पहले अटैक कर रहा हूँ सेक्शन 12 पे। आपका बहुत बेसिक सवाल आता है कि सर आपने सेक्शन 12 पहले क्यों कंसिडर किया, स्टार्ट ही सेक्शन 12 से क्यों किया? क्योंकि सेक्शन 12 है चार्जिंग सेक्शन, ये लेवी क्रिएट करता है। ध्यान से सुनना, ये लेवी क्रिएट करता है। ये कहता है कि जैसा अभी आयुष ने एक सवाल पूछा कि मैंने ऐसा क्या कर दिया कि आप मुझके मेरे ऊपर जो है कि यहाँ Custom ड्यूटी लगा रहे हो, तो मैंने ऐसा क्या कर दिया। तो ये बताता है कि कब लायबिलिटी क्रिएट हो गई। अगर आपको ये समझ गया ना कि कस्टम्स की लायबिलिटी कब आती है, तो आगे सब प्रोविजन समझना बहुत आसान है। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे section 12 charging section, creation of charge, liability, levy. Are you ready? Yes और नो? जोर से बोलो। ठीक है, तो यहाँ पे सेक्शन 12 जो है चार्जिंग सेक्शन क्या कहता है, सबसेक्शन 1। सर आपका सवाल आएगा सेक्शन याद रखने हैं क्या? आ गया ना आपका सवाल कि सर मैंने पता ही था सेक्शन नंबर लर्न करने हैं क्या। तो देखो बेटा, जीएसटी में पहले 50 सेक्शन लर्न करने में बताऊंगा आपको, और कुछ उसके आगे लिमिटेड सेक्शंस में आपसे लर्न करवा के लूँगा। Custom में मैं जितने सेक्शन की लिस्ट दूंगा उतने ही सेक्शन आपको लर्न करना है, जिसमें सेक्शन 12 जो है आपको लर्न करना है सचिन। तो यस, तो मैं एक लिस्ट बना के दूंगा आपको ग्रेजुअली, वो सेक्शन आपको चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए Custom में लर्न करना है। ठीक है, चलिए, तो सेक्शन 12 उसमें से एक सेक्शन है। Subsection 1, except as provided in this act. आप मेरे साथ पढ़ोगे स्क्रीन पे, चलो फटाफट, हम्म, आप भी पढ़ोगे, I need your attention. Except as otherwise provided in this act or any other law for time being in force, duties of customs shall be levied at such rate as may be prescribed under Custom Tariff Act 1975 or any other law for time being in force on goods imported into or exported from India. Second, the provision of subsection 1 shall apply in respect of all goods belonging to government as they apply in respect of goods not belonging to government. चलिए आप पढ़ो, क्या समझ में आता है। मैं स्क्रीन बड़ा कर देता हूँ, देखता हूँ आपके क्या दिमाग में घुस रहा है। पढ़ो पढ़ो पढ़ो, देखता हूँ, और कुछ तो रिस्पॉन्स देना भाई, समझ में आया कि नहीं आया। कुणाल को समझ में आया है, आंसर दिया है।
देवेश थैंक्स, तुम तो सो गए थे, अब तुम्हें समझ में आ गया है। चलिए कोई बात नहीं, मैं आता हूँ डिस्कशन पे। यहाँ पे वो क्या कहते हैं, एक्सेप्ट अदरवाइज, इसको तोड़ते हैं थोड़ा ये सेक्शन को। वो कहते हैं except otherwise as provided in this act, पहली लाइन इसको अलग करेंगे, और any other law for time in force दूसरी लाइन इसको अलग करेंगे। Duties of custom shall be levied at the rate as specified in Custom Tariff Act, Custom Tariff Act उसको अलग करेंगे, और any other law for timing in force on goods imported into India और exported from India. और subsection 2, provision of subsection 1 shall apply in respect of all goods belonging to government as they apply in respect of goods not belonging to government. चलिए मैं थोड़ा एक एक स्टेटमेंट को ब्रेक करता हूँ, आप वहां ध्यान दीजिए और मैं आता हूँ डिस्कशन पे। चलो सेक्शन 12 चार्जिंग सेक्शन, आयुष ने ऐसा क्या कर दिया कि Custom ड्यूटी लायबिलिटी आ रही है। तो सेक्शन 12 पैराग्राफ फॉर्म में पढ़ोगे तो ऐसा दिखेगा। ऐसा पैराग्राफ में कुछ समझ में आता है क्या नालायक को? ऐसे पैराग्राफ में ऐसा कुछ भी समझ में नहीं आता है, ठीक है। इसको थोड़ा हम ब्रेक ब्रेक करके पढ़ते हैं और ये मैकेनिज्म मैं पढ़ूँगा आपका कि हर चीज को कैसे ब्रेक करना, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पे देखो, हर स्टेटमेंट को मैं ब्रेक कर रहा हूँ स्क्रीन पे। Except as otherwise provided in this act or any other law for time being in force, duties of custom shall be levied at such rate as may be specified under Custom Tariff Act or any other law for time being in force on goods which are imported into India or exported from India. Chart हम ड्रॉ करेंगे, वेट फॉर दैट, ठीक है। एक एक लाइन ये कहना क्या चाहता है ध्यान से देखो। सेक्शन 12 जो स्टार्ट हुआ वो ये वर्ड से स्टार्ट हुआ कि except as otherwise provided in this act. Okay, except as otherwise provided in this act मतलब ये क्लॉज सब्जेक्टिव क्लॉज है, नॉट विस्टैंडिंग टू क्लॉज नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरे इसी एक्ट में, समझ लो मैं सेक्शन 12 हूँ और मैं आपसे साथ बात कर रहा हूँ और थोड़ा बहुत पिया हुआ हूँ, इमेजिन करना, नहीं नहीं गिरूँगा नहीं, ओके थोड़ा बहुत पिया हुआ हूँ और मैं कह रहा हूँ देखो भाई मैं कुछ कहना चाहता हूँ। आयुष ने बोला अरे बोल बोल क्या बोल रहा है बोल। हाँ, तो यहाँ सेक्शन 12 कहता है मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं ना तेरे पे लायबिलिटी क्रिएट करूँगा।
ठीक है, पर except otherwise provided in this act, भाई मैं जो कहूँगा और इस एक्ट में कोई अदर सेक्शन ने कुछ अदरवाइज कहा होगा तो फिर मेरी मत मानना, उनकी मानना, यानी that provision will prevail over section 12, यानी उनकी प्रोविजन जो प्रिवेल होगी, क्योंकि मैं तो पिया हुआ हूँ पर लायबिलिटी मैं क्रिएट करने वाला हूँ, पर पिया हुआ हूँ, और अदर प्रोविजंस प्रिवेल होगी। यानी चार्जिंग सेक्शन ये जो है सब्जेक्ट टू क्लॉज रख रहा है। नॉर्मली क्या होता है, charging section notwithstanding to clause रखता है, और व्हाट एवर इट में भी सब्जेक्ट टू क्लॉज रख रहा है, मतलब, मतलब अगर किसी अदर सेक्शन ने कुछ डिफरेंट प्रोविजन बोली होगी और हो सकता है Custom ड्यूटी माफ कर दी होगी या Custom ड्यूटी अलग तरह से लगाई होगी, तो वो सेक्शन प्रिवेल हो गए, सेक्शन 12 प्रिवेल नहीं होगा क्योंकि वो तो पिया हुआ है। समझ लो आप। तो except otherwise provided in this act मतलब other provision of this act will prevail और any other law for time in force. मतलब बेटा ओके, मैं अगर मेरी घरवाली कुछ बोल रही है, सुनो, मेरी घरवाली कुछ बोल रही है, मतलब मेरी एक्ट की घरवाली कुछ बोल रही है, तो उसकी मानना, मेरी मत मानना, ठीक है, मैं तो पिया हुआ हूँ। और सिर्फ मेरी घरवाली नहीं, यहाँ पे अगर मेरे आजू बाजू वाले लोग कुछ बोल रहे हैं, नालायक को बाहर वाली नहीं बोल रहा हूँ, ओके, यहाँ पे तो यहाँ आजू बाजू वाले जो है कुछ लोग बोल रहे हैं ना, अदर एक्ट की कुछ प्रोविजंस डिफरेंट व्यू रखती है, तो वो एक्ट प्रिवेल हो गए, मतलब फेमा, ओके, उसके बाद में यहाँ पे फॉरेन ट्रेड पॉलिसीज या Custom टेरिफ एक्ट, उन्होंने कुछ डिफरेंट प्रोविजन रखी जो मेरे साथ कॉन्ट्राडिक्ट हो रही है, तो वो प्रोविजन प्रिवेल होगी और मेरी प्रोविजन प्रिवेल नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी। ओके, तो यानी ये सबको ओवरराइडिंग इफेक्ट दे देता है। तो except otherwise provided in this act और any other law for timing in force. ऐसे ही बेटा हर सेक्शन को तोड़ तोड़ के पढ़ना है हमें। ओके, ये तो Custom है, ये तो लिमिटेड स्कोप में हमें पढ़ना है, 20 मार्क के लिए सिलेबस ज़्यादा होगा तो भी हमें लिमिटेड एक्सटेंट में पढ़ना है। जीएसटी देखो बहुत मज़ा आएगा आपको, ऐसे एक एक लाइन तोड़ तोड़ के फोड़ फोड़ के पढ़ा होगा, ठीक है। तो आपने कभी इतना इंटरप्रिटेशन नहीं किया होगा, उतना इंटरप्रिटेशन हम करेंगे, ठीक है। कस्टम्स तो क्या है, मुझे रोकना पड़ता है क्योंकि 20 मार्क्स है, ओके, तो बहुत ज़्यादा हम डीप में नहीं जा सकते हैं, लेकिन नो डाउट जो चीज़ें हमको पढ़नी है एग्जाम के हिसाब से वो तो बहुत डीप में जाएंगे। तो except as otherwise provided in this act और any other law for time in force, यहाँ पे duties of customs, duties of custom shall be levied. अब जाने दो हमारे एक्ट का और अदर एक्ट का, हम Custom ड्यूटी पे आते हैं। तो duties of custom shall be levied at such rate. तो ये सेक्शन 12 क्या कहता है, रेट आप लाओगे Custom टेरिफ एक्ट से, यानी ओके लेवी मैं कर देता हूं, लायबिलिटी कब आएगी मैं बता दूंगा। ओके, यहाँ आयुष ने ऐसा क्या किया कि हम लायबिलिटी क्रिएट कर रहे हैं, मैं बता दूंगा। मैं कोई डांस नहीं कर रहा हूं और हंसना नहीं मुझे देख के, बेटा मैं ऐसा ही पढ़ाता हूँ डांस करते करते, और मैं आपको कहता हूँ ये तो बेस्ट टेक्निक है कि जब आप यहाँ पे पढ़ते हो ना तो रूम में बंद कर लेना। मैं भी रूम में बंद करता था और ऐसे ही पढ़ाता था और ऐसे ही मैं ओके यहाँ पे एक्शन करता था। तो what ever it may be. तो यहाँ आ जाइए हमारे डिस्कशन पे। तो on goods Okay, it shall be levied on goods which are imported into India or which are exported from India. तो रेट के लिए सेपरेट एक्ट 1975 में पास किया। एक किसी स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था कि सर Custom एक्ट 1962 है और Custom टैरिफ एक्ट 1975 है, ठीक है, तो और हम रेट Custom टैरिफ से लेते हैं, बिल्कुल सही। तो सर 62 से 75 रेट ही नहीं था, अगर रेट नहीं था तो फिर Custom ड्यूटी लगती नहीं थी। दूंगा दो खींच के नालायक, कोई भी इंटरप्रिटेशन नहीं लेना। क्या था कि 1962 से लेके 1975 तक जो कस्टम्स ड्यूटी के रेट थे वो रेट इटसेल्फ जो है, यहाँ पे सुनना ध्यान से, वो रेट जो है इटसेल्फ टैरिफ Custom एक्ट में ही पहले कवर्ड थे, Custom एक्ट में ही पहले रेट दिए हुए थे, लेकिन 75 में Custom एक्ट से रेट निकाल के Custom टैरिफ एक्ट बनाया गया, ठीक है, तो Custom टैरिफ एक्ट बनाया गया। तो ऐसे सिचुएशन में बेटा मैं जस्ट आपको ये कहना चाहता हूँ कि रेट जो है Custom टैरिफ एक्ट 1975 से आएंगे और any other law for time in force, ठीक है, कोई फिलहाल दूसरा लॉ तो नहीं है, अभी तो Custom टैरिफ एक्ट ही है जिससे रेट आएंगे। अब जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट पे आ जाता हूँ, ओके, कस्टम्स ड्यूटी की जो लेवी है बेटा, तो लेवी जो होगी वो ऑन गुड्स होगी, और goods which are imported into India और एक्सपोर्टेड फ्रॉम इंडिया, मतलब बेसिक कंडीशन जो है गुड्स है, यानी लेवी होने के लिए प्राइमरी कंडीशन जो है वो गुड्स होना जरूरी है, और गुड्स वो इंडिया में इंपोर्ट हुआ और गुड्स वो इंडिया से एक्सपोर्ट हो रहा है, इंडिया से एक्सपोर्ट हो रहा है, तो आपके ऊपर लायबिलिटी क्रिएट होगी। तो अब एक सवाल है आपका, और वो क्या, जैसे आयुष, ठीक है, आयुष सेक्शन 12 के पास गया, आयुष समझ लो सेक्शन 12 के पास गया, उसने कहा मिस्टर सेक्शन 12, वो आपका ऑफिसर मुझे Custom ड्यूटी मा-, मांग रहा है। तो सेक्शन 12 ने कहा except as provided in this act or any other law for time in force duties of custom shall be levied at such rate as specified in custom tariff act or any other law for time in force on goods which are imported into India or exported from India. कुछ समझा आपको, समझ में आया ना? ठीक है, चार्ट ड्रॉ करेंगे, वेट वेट फॉर दैट। तो अब ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे आयुष ने कहा कि सर ये बताओ मैंने ऐसा क्या कर दिया कि मुझ पर Custom ड्यूटी लगाई जा रही है, लेवी क्रिएट की जा रही है, आपका ऑफिसर मुझ पर Custom ड्यूटी मांग रहा है, मैं क्यों दूं उसे Custom ड्यूटी, क्या मुझे लायबिलिटी क्रिएट होती है? नहीं होती है क्या लायबिलिटी क्रिएट? तो अब सेक्शन 12 ने कहा हमारी लेवी गुड्स पे है, क्या आपने गुड्स लाया है? तो आयुष ने कहा सर Custom में गुड्स का डेफिनेशन क्या है? भाई मैंने, मैं फॉरेन कंट्री में गया, वहां की मिट्टी अच्छी लगी, मिट्टी उठा के लाया, मिट्टी उठा के लाया, मिट्टी, क्या वो गुड्स है?
तो सर Custom एक्ट के हिसाब से क्या हमें बता सकते हो कि गुड्स की क्या डेफिनेशन है? तो यहाँ ओके सेक्शन 12 ने कहा ओ you want to know the definition of goods. Okay Ayush ने कहा यस, मैं जानना चाहता हूं कि वो जो मिट्टी है वो क्या गुड्स के डेफिनेशन में आएगी क्या? तो बेटा गुड्स यानी क्या, अंडर कस्टम्स एक्ट, जीएसटी की बात नहीं कर रहे हैं, ये देखेंगे हम कल के सेशन में। आज का सेशन यहीं रोकते हैं, वेट कीजिएगा, कल इसी टाइम इसी वक्त 6 बजे हमारा सेशन होगा, यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीमिंग होगा। मजा आया आपको? सर गुड्स की डेफिनेशन बता देना। अरे रुक भाई, देखो आगे आगे होता है क्या। तो हम कल देखेंगे गुड्स, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट की डेफिनेशन। सो आई होप आपने लेक्चर एंजॉय किया होगा, मज़ा आया होगा। लेकिन बेटा आपको मेरा क्लास लगाना है नहीं लगाना है वो डिसीजन आपने लेना है। ओके, यहाँ मोर देन 1,20,000 स्टूडेंट्स मैंने 15 साल में पढ़ाए हैं। uh, आपने थोड़ा बहुत नाम तो सुना होगा, तो आप डिसीजन लीजिएगा, पर आज के लेक्चर के बेस पे नहीं, 2-3 लेक्चर देखो, मेरा teaching अच्छे से देखो और बाद में डिसीजन लो कि आपको करना क्या है। ओके दोस्तों, नहीं नहीं नहीं, चार्ट का फोटो मत लो, मैं आपको चार्ट ड्रॉ करके दूंगा। आपके कुछ क्वेश्चंस डाउट हो गए तो मैं बता देता हूँ। नोट्स बेटा कल से डिस्पैच होगी, 3-4 दिन में मिल जाएगी। अभी मैं लेक्चर रिकॉर्ड होने के बाद यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डालूंगा, वो लिंक पे पीडीएफ कॉपी पहले 2 चैप्टर्स के आपको मिल जाएगी। नहीं, Custom सिर्फ गुड्स पे आता है, सर्विस पे नहीं आता है, हम आगे बात करेंगे। निश्चल सर नाइस डांस। <laughs> बेटा मैं पढ़ाता ही ऐसा हूँ, तो डांस के साथ एंटरटेनमेंट भी आपका हो जाता है। और ठीक है, चलिए दोस्तों कल मिलते हैं शार्प 6 o'clock। सभी बंधनों को तोड़ के आपको आना है और ये आपको लेक्चर अटेंड करना है। पहले 2-3 लेक्चर्स आप देखो, फिर आपको अगर अच्छा लगा तो जरूर आप, आप ऑनलाइन बाय कर सकते हो। बात की तो स्टूडियो रिकॉर्डिंग है, ठीक है, ठीक है बेटा, चलिए, thank you, thank you to all of you. आपके सभी सवाल थोड़ा डिस्कशन को आगे बढ़ने दो, फिर बाद में मैं कवर करूंगा।